ए बी स्टार में क्या हाल चाल, कैसा न सारे लोग? एकदम जबरदस्त झकास चकाचक। एक बार चैट बॉक्स में जल्दी से आग लगा दो, फटाफट बता दो। Can you see and hear me? दिख रहा है सब कुछ? मैं दिख रहा हूँ, आवाज आ रही है, सब भालो भाषा ना? एकदम चकाचक स्टार्ट कर सकते हैं सेशन को। आग लगा दो एक बार चैट बॉक्स यार, फटाफट फटाफट। आज दोस्त मार लेकर के आया p block class 11th का p block है ये। क्लास 11th के p block की कुछ बड़ी अच्छी बातें मैं स्टार्टिंग में तुमको बता दूं। पहले तो ये जो मिथ होता है ना कि रिएक्शंस होते हैं काफ़ी p block में, ये गलत बात है। बहुत ही लिमिटेड अमाउंट ऑफ रिएक्शंस है और उनको समझ समझ करके रिलेट कर करके तुम ध्यान में रख सकते हो, दिल में रख सकते हो। तो इस बात पर फोकस करना कि इस पूरे सेशन में मैं कहाँ कहाँ पर कौन कौन से पॉइंट को मार्क करता हूँ, कौन कौन से रिएक्शन को कैसे कैसे लिंक करता हूँ। भले ही तुमने स्कूल में अलग तरीके से पढ़ा होगा, कहीं और भी तुमने किसी और तरीके से पढ़ा होगा, this will be a different session. इस सेशन को करने के बाद तुम बहुत प्यार से p block के रिएक्शंस और उनके जो प्रोडक्ट वगैरह है वो तुम लिंक कर पाओगे। तो जोश अपना फाइव एक्स कर लो जल्दी से, स्टार्ट करने वाले हैं। एंड यस, फटाफट जितने लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ये पाप धो डालो फटाफट। कर लिया, मिस तो नहीं किया किसी ने अभी तक? चलिए शुरू करते हैं p block को। करें शुरू फटाफट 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 फटाफट। विनय, तुम्हारे डाउट्स मैं सेशन के एंड में लूंगा, तो कोशिश करना कि सेशन को पहले देखो और p block को अच्छा करो। साथ में आज शायद तुम पहली बार p block का डिस्कशन कर रहे होगे, क्लास 11th वाले हो तो, तो आज तुम्हारी जो है वो कहानी जो चेंज होने वाली p block की, तुम्हारा परसेप्शन, तुम्हारे सोचने का तरीका, तुम्हारे सॉल्व करने का तरीका सब चेंज होने वाला है। बहुत मजा आने वाला है। मैं शुरू करता हूँ, सेशन के एंड में तुम्हारे डाउट्स ले लूंगा जो भी तुम पूछना चाहते हो। बाकी मैं स्टार्ट करूंगा कहाँ से, इस रंग बिरंगे पीरियोडिक टेबल से। पीरियोडिक टेबल को रंग बिरंग का बना है बस इसलिए क्योंकि थोड़ा सा मजा आ जाए। सेम टाइप के वो ब्लैक एंड वाइट देखते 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 मैं ही बोर हो गया था। मैंने सोचा कि चलो यार आज कलरफुल केमिस्ट्री खेलते हैं और थोड़ा डिफरेंट पीरियोडिक टेबल लेकर के आते हैं। तो इस पीरियोडिक टेबल में हम p block वाला सेशन सेक्शन जो पढ़ने वाले हैं, पता है आपको कि p block यहाँ पर है, एस ब्लॉक और p block तो बड़े अच्छे से पहचानते हैं लोग, डी ब्लॉक भी पहचानते हैं। हाँ, एफ ब्लॉक में एलिमेंट्स के नाम हो गए या फिर जो सीरीज है और उसकी जो बेसिक प्रॉपर्टीज है वो सब बड़े कच्चे होते हैं क्लास 11th में। तो डी एंड एफ ब्लॉक वैसे भी क्लास 12 की चीज़ है, क्यों टेंशन लेनी, राइट। तो p block का जो ये सेक्शन है हम करने वाले हैं क्लास 11th में boron family and carbon family, ये दोनों पार्ट हम करने वाले हैं। इनकी इंपॉर्टेंट चीज़ें, और याद रखो कि मोर देन इनफ चीज़ें एनसीईआरटी में दी हुई हैं। इतनी सारी चीज़ें जो कि कवर अप नहीं हो सकती हैं, और जितने भी क्वेश्चन तुम्हारे JEE मेन और एडवांस के पूछे जाते हैं वो इन्हीं से रिलेटेबल रहते हैं, इन्हीं से पूछे जाते हैं। तो अच्छी बात क्या है इनऑर्गेनिक के किसी भी सेशन की, सबसे अच्छी बात यह है कि तुम जो भी प्रिपरेशन करते हो वो सिर्फ JEE मेन के लिए नहीं होती, वो JEE एडवांस के लिए भी होती है। हाँ, तुम्हें जब सॉल्विंग करनी होती है JEE एडवांस के क्वेश्चन की तो वो ज़्यादा एनालिटिकल होते हैं, उसमें ज़्यादा स्टेप्स होते हैं, तो तुम्हें ज़्यादा एफर्ट डालने होते हैं, ज़्यादा स्टेप्स की सॉल्विंग करनी होती है, इतना ही होता है।
ठीक है, मैं स्टार्ट करूंगा इन कुछ पॉइंट से कि p ब्लॉक में आप जब कभी भी p ब्लॉक का डिस्कशन करते हैं या किसी एलिमेंट को आप p ब्लॉक में रखते हैं तो उसके पीछे एक बेसिक सा फंड है। आप कैसे पहचानते हैं कि कौन सा एलिमेंट जो है वो p ब्लॉक को बिलोंग करता है? कॉन्फ़िगरेशन से, है ना। कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू हम ये पहचानते हैं कि कोई भी एलिमेंट किस ब्लॉक को रिप्रेजेंट कर रहा है, किस ब्लॉक में पाया जाता है। तो अगर आपने बोरॉन का कॉन्फ़िगरेशन लिखा one s two two s two two p one, तो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन तुम्हें पी सबशेल में एंटर करते हुए दिखाई दे रहा है, ये इस बात का सबूत है कि ये एलिमेंट p ब्लॉक को बिलोंग करता है, है ना। ये हमारे पास बेसिक सा फंडा होता है किसी भी एलिमेंट के ब्लॉक को पहचानने का। लास्ट इलेक्ट्रॉन देखो कहाँ गया, कौन से सबशेल में गया है। कार्बन की बात करें तो वो one s two two s two two p two configuration रखता है, तो लास्ट इलेक्ट्रॉन वहां भी पी में जाता है। और इनफैक्ट टू पी सिक्स तक यानी कि नियॉन तक जो एटीन्थ ग्रुप तक है वो लास्ट इलेक्ट्रॉन फिर कहाँ जाएगा, पी सबशेल में जाएगा। तो सारे के सारे p ब्लॉक को ही बिलोंग करते हैं, राइट। तो ब्लॉक पहचानना तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर जनरल कॉन्फ़िगरेशन की बातचीत की जाए तो जनरल कॉन्फ़िगरेशन हमेशा आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन को बोलते हैं। वो आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन आपको दिखाई दे रहा है ये वाला पार्ट। तो एन एस टू वाला पार्ट तो फिक्स्ड रहेगा, लेकिन ये जो एन पी वाला पार्ट है वो वेरिएबल है वन से सिक्स, राइट। तो एन पी, ज्यादा आवाज हो रही क्या खड़खड़, ओके। तो ये जो पार्ट है ना, भाई ने आकर के माइक नीचे करवा दिया, ज्यादा थोड़ा सा शायद ब्लरी हो रहा था, राइट। ध्यान रखते हो बहुत भाई तुम्हारे सेशन का। तो भैया एक बार लव you भाई हो जाए एक बार तो भाई के लिए तो बनता है इतना भाई, तुम्हारे लिए इतना केयरफुल रहते हैं भाई। तो ये कॉन्फ़िगरेशन हमारा जनरल कॉन्फ़िगरेशन, इसमें पी वाला पार्ट वेरिएबल रहता है। बढ़ते हैं आगे, ग्रुप थर्टीन से स्टार्ट करते हैं। ये आ गया हमारा चार्ट, ये टेबल। इस टेबल से JEE मेन में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो तुम्हारा भी काम है कि तुम अपने JEE मेन को बचाने के लिए, अपने कॉन्सेप्ट्स को पकड़ने के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ों को कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे कैच करते हैं, इन्हें मार्क करते हुए चलो। तो यहाँ पर इस टेबल में कौन कौन से डेटाज हैं जिनको पकड़ना है और उन डेटा में भी कोई पैटर्न है या नहीं है, इन सब बातों को डिस्कस करते हैं। आज के समय पर JEE मेन 2023 का अगर रेफरेंस लें, 22 और 23 दोनों का, इनफैक्ट इनफैक्ट आप तीन साल का रेफरेंस ले सकते हैं लास्ट के, 21, 22 और 23 का। तो इन तीनों सालों में एक चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन हुई और समय के साथ इंक्रीज करती गई है, टेबल में जो भी डेटास दिए हुए हैं उनका यूज, उन पर बेस्ड क्वेश्चन। कौन कौन से डेटा हैं जिनके के क्वेश्चन आपको दिखाई देते हैं। बोरॉन के ग्रुप में एटॉमिक रेडियस वाला एक पॉइंट है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैंने स्टार मार्क किया है। रिपीटेडली पूछा गया एटॉमिक रेडियस वाला JEE मेन और एडवांस दोनों में, तो that is एक स्टार नहीं, हम इसे दो स्टार दे रहे हैं। और <clears throat> जिस पार्ट पर ज़्यादा चीज़ें पूछी गई हैं, अभी आगे मैं क्वेश्चन के रूप में भी मैंने इसको अरेंज किया हुआ, पॉइंट के रूप में भी अरेंज किया हुआ, बट एनसीईआरटी का चार्ट दिखाना जरूरी है। इससे क्या होता है कि तुमको, तुम फील कर रहे होते हो कि यार ये एनसीईआरटी से ही मैं पढ़ रहा हूँ, जो डिटेलिंग है, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो डेप्थ है, वो तो मैं देने का काम कर रहा हूँ, लेकिन आप एक्चुअली एनसीईआरटी की ही पढ़ाई कर रहे हो।
इसके बाद आयोनाइजेशन एनर्जी वाला पार्ट, क्योंकि एटॉमिक रेडियस और आयोनाइजेशन एनर्जी दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। एटॉमिक रेडियस में जब जब आपको कमी दिखाई देगी या कुछ अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर दिखाई देगा तो उसका सीधा सीधा असर किस पर पड़ता है? आयोनाइजेशन एंथैल्पी पर पड़ता है, राइट। तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी में भी फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी, ये केयर करना, हमें सेकंड थर्ड पर जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ती, सारी बातें हमसे फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी से ही रिलेटेड की जाती हैं। अगर कुछ भी सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी से रिलेट करके कुछ भी पूछा गया तो वो पक्का कॉन्फ़िगरेशन बेस्ड होता है, जिस चीज की पढ़ाई हम ऑलरेडी पीरियोडिक टेबल में कर चुके हैं। इसके बाद कहानी आती है डेंसिटी की, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट की और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की। तो हर जगह दो तीन बातों का ध्यान रखना, मैक्सिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू, ये बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। कोई पार्टिकुलर ट्रेंड है वो इंपॉर्टेंट होगा, बस इससे ज्यादा नहीं करना है, इससे कम नहीं करना है। मतलब ज्यादा तो करना नहीं है लेकिन कम भी नहीं करना है, इतना तो करके ही रखना है, क्योंकि इन्हीं से क्वेश्चन डायरेक्टली दिख रहे होते हैं। तो पहले हम चेक करते हैं एटॉमिक रेडियस में हमारे एक पैटर्न को ब्रेक करने का काम किया है एल्यूमिनियम और गैलियम के बीच में जो कंपैरिजन दिखाया गया, जो वैल्यू दिखाई गई है, उससे यह पता चल रहा है कि डाउन द ग्रुप जाने पर जो साइज में जो इंक्रीमेंट होता है वो इंक्रीमेंट फॉल्सिफाई हो गया है, वो इनवैलिड हो गया है, गलत हो गया है। आप देख रहे हो कि डाउन द ग्रुप जाने पर बोरोन से एल्यूमिनियम में साइज में अच्छा खासा इंक्रीमेंट है, लेकिन जैसे एल्यूमिनियम से गैलियम में गए तो वैल्यू डिक्रीज कर गई है। इसके पीछे डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स की पुअर शील्डिंग है। हम अगले पेज पर इसको नोट करने वाले हैं, बट यहाँ पर मैं अभी ओरली बता दे रहा हूँ और अगले पेज पर मैं इसको लिखने वाला हूँ प्यार से। तो दो तरह की पुअर शील्डिंग हमें पढ़नी होती है, डी ऑर्बिटल और एफ ऑर्बिटल की। अच्छी बात क्या है कि डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग का बस यही एक लेजेंडरी एग्जाम्पल है। जो एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग है उसके एग्जाम्पल्स जो है वो एफ ब्लॉक में भरे पड़े हुए हैं। डी ब्लॉक के डी ऑर्बिटल की जो पुअर शील्डिंग की वजह से जो साइज में कॉन्ट्रैक्शन होता है वो कॉन्ट्रैक्शन का लेजेंडरी एग्जाम्पल सिर्फ और सिर्फ यही है। तो अगर हमने इसे ध्यान में रख लिया कि अच्छा एल्यूमिनियम से गैलियम में जाने पर साइज में इंक्रीमेंट नहीं, उल्टा डिक्रीमेंट होता है। अच्छा, कई बार ऐसा भी होता है कि जब कॉन्ट्रैक्शन होता है साइज का डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग या एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग की वजह से, तो ये जो कॉन्ट्रैक्शन है ना, इस कॉन्ट्रैक्शन में एक बात का ध्यान रखना कि जरूरी नहीं है कि साइज जो है वो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ज्यादा आएगा और वो कम हो जाएगा ना, आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बढ़ेगा बट उतना नहीं बढ़ा जितना कि उसको बढ़ते हुए दिखाई देना चाहिए था। जैसे कि आपने यहां पर देखा सेकंड से थर्ड पीरियड में गया, साइज में अच्छा खासा चेंज है, यहां भी अच्छा खासा चेंज है, लेकिन यहां पर बहुत कम का चेंज है। तो आप जब आगे बढ़ रहे थे तो एक सिग्निफिकेंट चेंज दिखाई देना चाहिए था। तो जब जब सिग्निफिकेंट चेंज ना दिखाई दे तब तब समझ जाना है कि अच्छा यहां पर कहानी गड़बड़ाई है, यहां पर पुअर शील्डिंग आई है, यहां पर कहानी गड़बड़ाई है, यहां पर पुअर शील्डिंग आई है, फॉर श्योर, एकदम पक्का। तो एक काम करते हैं, अगले पेज पर, अगला पेज खाली तो नहीं दिखाई दिया है तो हम अपनी तरफ से एक पेज ऐड करेंगे सो that कि आपको ये पॉइंट्स रिकॉल करने में आसानी हो जाए। तो मैं यहाँ पर इन पॉइंट्स को ऐड कर दे रहा हूँ, लिख दे रहा हूँ।
पुअर शील्डिंग वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान से देखना, कैसे कैसे पुअर शील्डिंग को कैच करना है। भाई पुअर शील्डिंग दो रीजन से आने वाली है, एक डी ऑर्बिटल की वजह से poor shielding and contraction in size. तो अगर मैं पुअर शील्डिंग की बात करूं तो ये दो वजह से आने वाली है, एक डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग, राइट, और एक एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग, राइट। ये एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग जिसमें कि फोर एफ और फाइव एफ दोनों आएगा। तो मैं यहां पर एक माइंड मैप टाइप का बना दे रहा हूं सो that कि तुम्हारे लिए एनी टाइम पुअर शील्डिंग के लिए तुम्हें कुछ और देखने की जरूरत ना पड़े, बस तुम पुअर शील्डिंग में इसी सेक्शन को देखो और यहां पर तुम्हारा जो पुअर शील्डिंग से रिलेटेड जो भी डिस्कशन होते हैं, जो भी क्वेश्चन होते हैं, वो इसी को देख करके सॉल्व हो जाए। तो डी ऑर्बिटल, इसका सिर्फ एक ही लेजेंडरी एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है, एनसीईआरटी ने दिया है, वो है एल्यूमिनियम और गैलियम का, जो अभी हम पढ़ रहे हैं एक्चुअली। तो सिर्फ एक लेजेंडरी एग्जाम्पल है एल्यूमिनियम एंड गैलियम का। अगर ये ध्यान में है तो बस फिर तो मजे ही मजे, ठीक है। अच्छा, डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग और एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग। पुअर शील्डिंग का मतलब क्या है भाई? इनर शेल के इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, बाहर के शेल के इलेक्ट्रॉन्स पे जो अट्रैक्टिव फोर्स होता है न्यूक्लियस का उसको कम कर देते हैं। जिसके लिए पीरियोडिक टेबल में याद करो आपने कुछ ऐसा डायग्राम भी बनाया था, याद आ रहा है? न्यूक्लियस बनाया और जो आउटर शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको आपने दिखाया कि इनर शेल के इलेक्ट्रॉन्स उनके ऊपर लग रहे अट्रैक्टिव फोर्सेस को शील्ड कर रहे होते हैं, इस तरह से कुछ। तो इनर शेल के इलेक्ट्रॉन्स को इस तरह से दिखा दे रहे हैं। ये जो इनका जो वेव मोशन है इन इलेक्ट्रॉन्स का और दूसरे जो इलेक्ट्रॉन्स है अलग अलग ऑर्बिटल्स में, इनकी वजह से बाहर जो भी इलेक्ट्रॉन रखे हुए आउटर मोस्ट शेल में, उन पर जो भी अट्रैक्टिव फोर्सेस है वो अट्रैक्टिव फोर्सेस शील्ड हो जा रही है। यहां जो अंदर में जो इलेक्ट्रॉन्स रखे हुए वो बाहर के इलेक्ट्रॉन्स पर जो भी अट्रैक्टिव फोर्सेस न्यूक्लियस का लग सकता है उसको कम कर रहे हैं। तो जितने इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के जितने ज्यादा क्लोज होंगे वो उतनी ज्यादा शील्डिंग कर रहे होते हैं। बाहर के इलेक्ट्रॉन पर जो अट्रैक्टिव फोर्सेस है उसको, उसको उतना ही कम करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो ये जो शील्डिंग है वो एक्चुअली बाहर के इलेक्ट्रॉन्स पर अट्रैक्टिव फोर्सेस कम करेगी। जब अट्रैक्टिव फोर्सेस कम होंगे तो ये दूर भागेंगे और इवेंचुअली ये क्या करेंगे, फिर साइज को बढ़ा देंगे। तो इन अट्रैक्ट, इस अट्रैक्टिव फोर्स की वैल्यू जितनी कम, that means जो शील्डिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन की वो उतनी ज्यादा, ज्यादा शील्डिंग, अट्रैक्टिव फोर्सेस कम, इलेक्ट्रॉन दूर भागेंगे, साइज बड़ा हो जाएगा एटम का। रिवर्स गियर में चले, अगर हमने ऐसे सोचा कि ये इलेक्ट्रॉन्स अपना काम ढंग से नहीं कर रहे, यानी कि पुअर शील्डिंग कर रहे हैं, अच्छी शील्डिंग नहीं कर रहे, तो एक्सपेक्टेशन से ज्यादा अट्रैक्टिव फोर्सेस लगेंगे बाहर के इलेक्ट्रॉन्स पर।
अगर एक्सपेक्टेशन से ज्यादा अट्रैक्टिव फोर्सेस लगेंगे बाहर के इलेक्ट्रॉन्स पर, क्या मतलब होगा उसका? अट्रैक्टिव फोर्सेस बढ़ गया है एक्सपेक्टेशन से ज्यादा, तो ये अंदर की तरफ खींचेंगे, साइज छोटा हो जाएगा। सो दैट इज वाई कि पुअर शील्डिंग जब जब ज्यादा होगी ना, पुअर शील्डिंग जब जब ज्यादा, साइज तब तब कम होगा। तो ये दोनों चीजें एक दूसरे के क्या है, इनवर्स है। तो पुअर शील्डिंग जब जब ज्यादा, मैं जब भी एरो ऐसा मारता हूं उसका मतलब मैं लिखने से बच रहा हूं और तुमको इशारा कर रहा हूं कि पुअर शील्डिंग मैग्नीट्यूड में ज्यादा हो रही है, पुअर शील्डिंग ज्यादा दिख रही है, तो अट्रैक्टिव फोर्स से ज्यादा और साइज कम हो जाएगा, राइट। हाँ, ध्यान रखना कि एफ ऑर्बिटल ये काम ज्यादा करता है। जो पुअर शील्डिंग है उसके लिए हम किसे अवार्ड देंगे, एफ ऑर्बिटल को। और एफ ऑर्बिटल में भी दो तरह के हैं, एक फोर एफ है और फाइव एफ है, और फाइव एफ को अवार्ड ज्यादा मिलता है इस बात के लिए, फाइव एफ जो है वो ज्यादा गंदी शील्डिंग दिखाता है। तो अगर मैं डी ऑर्बिटल एफ ऑर्बिटल में अगर मैं कहूं कि सबसे गंदी शील्डिंग कौन दिखाता है, फाइव एफ, तो सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन किसके केस में दिखाई देगा, साइज का, फाइव एफ, क्योंकि पुअर शील्डिंग ज्यादा तो साइज कम, तो सबसे गंदी शील्डिंग फाइव एफ की। एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन फाइव एफ की वजह से, पता ना फाइव एफ सीरीज को हम क्या बोलते हैं, एक्टिनॉइड्स बोलते हैं। तो ये एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, एक्टिनॉइड अपनी पुअर शील्डिंग की वजह से एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन देता है, और फोर एफ वाले लैंथेनाइड्स कहलाते हैं, और ये लैंथेनाइड्स लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन देते हैं। अब ये जो लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है ये मैग्नीट्यूड में कम होता है as compare to actinoid contraction के। तो फाइव एफ वाले केस में आपको कॉन्ट्रैक्शन साइज का ज्यादा दिखाई देता है, ठीक है। और बात रही डी ऑर्बिटल्स की, तो डी ऑर्बिटल्स इतनी गंदी शील्डिंग नहीं दिखाते, क्योंकि कुछ भी हो जाए तो डी ऑर्बिटल रिलेटिवली ज्यादा क्लोज है न्यूक्लियस के। जहां पर एस और पी ऑर्बिटल के पुअर शील्डिंग की तो हम बात भी नहीं करते, वो इतने ज्यादा क्लोज है न्यूक्लियस के कि ये बात ही नहीं होती। जो ज्यादा दूर के ऑर्बिटल्स होते हैं उन पर ही अट्रैक्टिव फोर्सेस कम होने की बातचीत डिस्कस की जाएगी, क्योंकि वो दूर है, तो वो डी से जो दूरी है वो एक्चुअली वहां से डिफाइन हो रही होती है। जब तक डी ऑर्बिटल नहीं आया तब तक न्यूक्लियस से दूरी की बात डिस्कस नहीं होती है। पुअर शील्डिंग की बातचीत स्टार्ट कहां से होती है, डी ऑर्बिटल से। अच्छी बात क्या है, डी ऑर्बिटल के केस में बस एक ही कॉन्ट्रैक्शन पढ़ना है, एल्यूमिनियम और गैलियम वाला, बस, राइट। तो ये पुअर शील्डिंग की समरी है एक तरह से, सारी इंपॉर्टेंट चीजें यहां पर डिस्कस्ड हैं। अब तुम एक बार वापस चलो, यहां पर मैं फिर से बता दूं, डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग की वजह से साइज में कमी दिखाई दे रही है, यहां पर किसकी वजह से दिखाई दे रही होगी, तो अब तो डी ऑर्बिटल नहीं है, अब आप पहुंच गए कहां पर, जब आप सिक्स्थ पीरियड सेवंथ पीरियड में पहुंच गए तो फिर आपको फोर एफ और फाइव एफ मिलने वाले हैं, तो लैंथेनाइड और एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन मिलने वाला है। तो जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जा रहे हैं, आपको अगर सिक्स्थ पीरियड और सेवंथ पीरियड में साइज की कमी दिखाई दे रही है एक्सपेक्टेशन से, तो वो एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग है, राइट।
अब एक और बड़ा जबरदस्त पॉइंट जिसको कि मैं केएफसी बना करके लिख रहा हूं, पता है आपको केएफसी मतलब कूल एंड फोड़ू कॉन्सेप्ट क्या है कि साइज की जो कमी होती है ना कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, लैंथेनाइड एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन या पुअर शील्डिंग की वजह से जो साइज में कमी होती है, उससे कहीं ज्यादा आपको आयनाइजेशन एनर्जी में कमी दिखाई दे सकती है या आयनाइजेशन एनर्जी में एक्सपेक्टेशन से ज्यादा वैल्यू दिखाई दे सकती है। तो पुअर शील्डिंग का इफेक्ट, पुअर शील्डिंग का इफेक्ट जितना साइज पर होता है उससे कहीं ज्यादा, उससे कहीं ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी पर, आयोनाइजेशन एनर्जी पर इफेक्ट दिखता है। समझ गए? हम्म। तो पुअर शील्डिंग का इफेक्ट जितना आपको साइज पर होता हुआ दिखाई देता है उससे कहीं ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी पर दिखाई देगा। ये केयर करना, ये ध्यान रखना है, राइट। तो हमने सारी चीजें समराइज कर दी यहां पर अच्छे से प्यार से। अब आप जरा आयोनाइजेशन एनर्जी वाले पार्ट को अच्छे से ऑब्जर्व करना, जरा देखना। बोरॉन के केस में आयोनाइजेशन एनर्जी आपको ना सबसे ज्यादा दिखाई दे रही है, तो सबसे ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी बोरॉन के केस में पूछा जाए कि क्यों, रीजन बीइंग सेकंड पीरियड का आइटम है, साइज छोटा है और आयोनाइजेशन एनर्जी छोटे साइज की वजह से हमेशा ज्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन निकालना उतना ही मुश्किल होता है। तो ये लॉजिक कंफर्म हो गया इसका, समझ में आ गया। जब हम डाउन द ग्रुप जा रहे हैं तो आयोनाइजेशन एनर्जी लगातार कम होना चाहिए था, बट यहां पर ज्यादा होते हुए दिखाई दिया, तो वो रिलेट हो गया किससे, डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग से और कॉन्ट्रैक्शन इन साइज से। डन, लॉजिक कंप्लीटेड। नाउ आप जब डाउन द ग्रुप गए तो सबसे ज्यादा वैल्यू बोरोन के बाद जो आपको दिखाई दी वो थैलियम के केस में दिखाई दी। ऐसा क्यों है कि थैलियम के केस में वैल्यू बोरोन के बाद सबसे ज्यादा है? रीजन बीइंग के साइज की जो कमी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा जो आपको वैल्यू जो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो आपको साइज में कमी होते हुए दिखाई दे रही है, उसका इफेक्ट जैसा कि अभी हमने केएफसी में लिखा था कि साइज पर तो इफेक्ट पड़ता ही है, लेकिन कई बार साइज से ज्यादा आयोनाइजेशन एनर्जी पर इफेक्ट पड़ते हुए हमें दिखाई देता है। किसकी वजह से? लैंथेनाइड और एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से या डी ऑर्बिटल के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। अब डी ऑर्बिटल का कॉन्ट्रैक्शन तो आपको एक ही केस पढ़ना है, तो कहानी बार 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 घूम करके किस पर आती है, कॉन्ट्रैक्शन की बातचीत किस पर आती है, लैंथेनाइड एंड एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन पर, राइट। तो इसीलिए आपको ये वैल्यू दिखाई दे रही है थैलियम की सबसे ज्यादा। तो याद रखना है बोरोन के बाद कोई और आइटम नहीं, थैलियम आएगा। एंड अगर थैलियम के बाद बोले तो गैलियम है, गैलियम के बाद एल्यूमिनियम है, सबसे लास्ट में इंडियम है। बोरोन के बाद थैलियम, उसके बाद गैलियम। ये शुरू के तीन तो ध्यान में जरूर रखना। और जैसे ही गैलियम आया वैसे ही तुम अपने आप समझ जाओगे कि गैलियम के बाद एल्यूमिनियम रखना है, क्योंकि साइज में एल्यूमिनियम बड़ा था किससे, गैलियम से।
तो बोरोन के बाद थैलियम है, थैलियम के बाद गैलियम है, अपने आप उसके बाद तुम एल्यूमिनियम रखोगे, जो बच गया वो इंडियम है सबसे लास्ट में, ठीक है। तो देखो ये दोनों सबसे खतरनाक चीजें जो रिपीटेडली पूछी गई हैं उनको हमने रिवाइज कर दिया, हमने ओके कर लिया, अच्छा कर लिया। डेंसिटी वाले पार्ट पर आते हैं, देखेंगे डेंसिटी बोरोन और कार्बन के ग्रुप में ना डाउन द ग्रुप जाने पर डेंसिटी बढ़ती है। जैसे हमें पता है कि कार्बन के ग्रुप में लेड बहुत डेंसिटी रखता है। जब भी हम मरकरी की डेंसिटी डिस्कस करते हैं तो मरकरी की डेंसिटी के आसपास किसकी डेंसिटी का डिस्कशन होता है, लेड का। तो जैसे कार्बन के ग्रुप में लेड है डाउन द ग्रुप जाने पर लास्ट में, और उसकी डेंसिटी हाई है, वैसे ही आपको दिख रहा होगा थैलियम की भी डेंसिटी हाई है। क्या हम डाउन द ग्रुप जाने पर रेगुलर इंक्रीज पा रहे हैं? हाँ। ट्रेंड में कोई ब्रेक दिखाई दे रहा है? ना, कुछ नहीं, सारे की सारी वैल्यू लगातार आपको इंक्रीज करते हुए दिखाई दे रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, मेल्टिंग पॉइंट। अगर मेल्टिंग पॉइंट का डिस्कशन करें तो अपने इस नेचर की वजह से, छोटे साइज की वजह से, स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग वाले नेचर की वजह से, कोवेलेंट बॉन्डिंग वाले नेचर की वजह से मेल्टिंग पॉइंट आपको सबसे ज्यादा बोरोन के केस में दिखाई दे रहा है। डाउन द ग्रुप जा रहे हैं, सॉफ्टनेस बढ़ रही है, मेल्टिंग पॉइंट कम हो रही है, बट थोड़ा फ्लक्चुएशन भी है। आप देख रहे होगे जैसे गैलियम अपने मेल्टिंग पॉइंट के लिए बहुत फेमस है कि ये रूम टेम्परेचर पर ही मेल्ट कर जाता है। अगर उन मेटल्स की बातचीत करें जो कि मॉल्टन फॉर्म में पाए जाते हैं, तो गैलियम एक ऐसा स्पेशीज है जो कि मेटल होते हुए भी आपको आपके हाथ पर ही मेल्ट कर जाता है। और ये एक ऐसा मेटल है जो मॉल्टन फॉर्म में मेरे अपने स्टडी टेबल पर हमेशा पड़ा रहता है। तो आपको पता है दोस्त आपका वैसे ही पागल ही है केमिस्ट्री के लिए, <laughs> तो गैलियम हमेशा पड़ा रहता है। बट हाँ, मेरा जो गैलियम है वो यार इम्प्योर हो गया है, बॉक्स में बंद रहे रहे। कभी इंट्रोड्यूस कराते हैं आपको उसे। बॉइलिंग पॉइंट की बातचीत करें तो वैसे ही बोरोन के साथ साथ, बोरोन के मेल्टिंग पॉइंट के साथ साथ बोरोन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी आपको ज्यादा दिखाई देगा। बट मजेदार बात यह है कि गैलियम इतनी इंटरेस्टिंग चीज है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट तो सबसे कम था अपने ग्रुप में, लेकिन अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो अकेला ऐसा स्पेसीज है जिसके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में ना ह्यूज डिफरेंस है। और ये बात पूछी भी जाती है कि कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिसके बारे में आप ये बोल सकते हो कि मेल्टिंग पॉइंट तो बहुत लो होता है लेकिन बॉइलिंग पॉइंट बहुत स्टैंडर्ड होता है। आप जरा देख सकते हैं थर्ड नंबर पर है अपने ग्रुप में, मेल्टिंग पॉइंट में सबसे लीस्ट था, लेकिन अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो ये थर्ड नंबर पर है। तो ऐसी इंटरेस्टिंग चीजें अगर आप ध्यान में रखें तो मोटी मोटी सारी चीजें आपकी बन जाती हैं, क्वेश्चंस बन जाते हैं। हाँ, नो डाउट कि इसमें अगर आप ऑर्डर्स वगैरह का भी ध्यान रखें तो और भी आसानी होती है, बट मैं ये चाहता हूं कि पहले आप मोटे मोटे काम कर लो, <laughs> इंपॉर्टेंट स्टेप्स ले लो, आप पहले पढ़ना शुरू करो। जब आप पढ़ना शुरू करोगे और चीज़ों को ऐसे रिलेट करोगे तो चीज़ें आसान लगने लगेंगी, और उसके बाद जो फाइनल स्टेप होता है कि ऑर्डर्स वगैरह का ध्यान रखना, वो सब भी हो जाएगा समय के साथ। लेकिन पहले चीज़ों को आसान बनाओ और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो दिमाग में हम सेट कर सकते हैं, रख सकते हैं, चिपका सकते हैं, पहले उनको चिपकाओ, उसके बाद फिर आगे बातें करो।
ठीक है, हमेशा छोटे छोटे स्टेप्स लेने हैं और वही छोटे छोटे स्टेप्स से आपको फिर मंजिल अपनी ऊपर की तय करती रहनी है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात करें तो जो इंपॉर्टेंट चीज यहां से पूछी जाती है और जो लॉजिक से इंटरप्रेट भी होती है, रिलेट भी होती है, वो है ये पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। पता है आपको पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या बताता है? किसी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस की पहचान होती है। तो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो यहां दिखाई दे रहा है वो क्या बताता है? वो बताता है कि इस प्रोसेस का, कौन से प्रोसेस का, जो प्रोसेस यहां पर लिखा गया है कि प्लस थ्री स्टेट से ये स्पीशीज अपने आप को कन्वर्ट कर लेगा जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो प्लस थ्री से जीरो में, that means कि अपने आप को रिड्यूस कर लेगा, अपने आप को इलेक्ट्रॉन देगा, दूसरों को ऑक्सीडाइज करेगा, तभी तो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तभी तो वो प्लस थ्री से जीरो में जाएगा। तो प्लस थ्री से जीरो में जाएगा और इसके लिए स्पॉन्टेनिटी बहुत हाई है। ऐसा क्यों है? ये इतना इलेक्ट्रॉन गेन करने में इंटरेस्टेड क्यों है? पक्का ये अनस्टेबल होगा। तो आखिर ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट बाकियों का क्यों स्टेबल नहीं है, इसी का क्यों स्टेबल है? इसके पीछे रीजन आता है इनर्ट पेयर इफेक्ट का, वो भी मैं डिस्कस कर दे रहा हूं आपके साथ। आप जिस तरह से भी हमने डिस्कस किया ये वाला पार्ट पुअर शील्डिंग वाला, वैसे हम इनर्ट पेयर इफेक्ट को भी डिस्कस कर रहे हैं। देखिएगा ध्यान से, इनर्ट पेयर इफेक्ट हमें बड़ी आसानी से कॉन्फ़िगरेशन से समझ में आ जाएगा और वो पुअर शील्डिंग से ही आप रिलेट कर सकते हैं। तो चेक करते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट को, क्या होता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। आप जानते हैं तो चैट बॉक्स में कुछ कुछ लिखने की कोशिश करो। आप इसलिए लिखने की कोशिश करो क्योंकि इससे वाइब्स बनी रहती हैं और आपका कनेक्शन भी बना रहेगा और साथ साथ मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप कुछ ना कुछ अपनी तरफ से बताने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। तो वो जो कोशिश आप करेंगे ना, वो मुझे बहुत पसंद है। चेक करते हैं क्या है इनर्ट पेयर इफेक्ट। ये वर्ड तो ये बता रहा है कि कोई इनर्ट पेयर की बातचीत हो रही है, तो आखिर कौन से पेयर की बातचीत हम करेंगे भाई, केमिस्ट्री है तो ऑब्वियसली हम फोकस रहते हैं किस पर, इलेक्ट्रॉन के पेयर्स पर। तो ये जो इनर्ट पेयर है ना, ये एक्चुअली इलेक्ट्रॉन के पेयर है जो कहां पाए जाते हैं। ये इशारा किसकी तरफ है, electron pairs in outermost energy level, specially outermost energy level में कौन सा, तो भाई वो NS2, ना कि NP वाला। आपको पता है कि अगर आप P block की बातचीत कर रहे हैं तो ये जनरल आउटरमोस्ट कॉन्फ़िगरेशन है, बट हम जिस इलेक्ट्रॉन पेयर की बातचीत कर रहे हैं ना, जिसको हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन पेयर इनर्ट के रूप में बिहेव करेगा, that will be NS2। ये NS2 वाला इलेक्ट्रॉन पेयर है जो कि इनर्ट पेयर के रूप में बिहेव करेगा, यानी कि रिएक्टिविटी इसकी कम होती जाएगी और ये इनर्ट नेचर एक्वायर कर लेगा डाउन द ग्रुप।
अब ये हो क्यों रहा है, इसके लिए हम एक बार कॉन्फ़िगरेशन को बोरोन से लिखना शुरू करते हैं। अगर बोरोन के केस में लिखे कॉन्फ़िगरेशन तो that is one S two two S two two P one. और वैसे ही अगर आप डाउन द ग्रुप चले, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, तो हमें पता ही है second group, third, fourth, fifth, sixth. तो जब आप थैलियम में पहुंचेंगे तो ये जो आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन है वो सिक्स्थ ग्रुप के हिसाब से क्या बन जाएगा, six S two six P one. और आपको पता है कि बोरॉन अभी के केस में जब अपने ग्राउंड स्टेट में रहेगा तो सिर्फ और सिर्फ एक अनपेयर्ड स्पीशीज, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है। इस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से सिर्फ और सिर्फ एक ही बॉन्ड बनाने लायक है बोरॉन। लेकिन अगर बोरॉन को तीन बॉन्ड्स बनाने तो उसे अपने इन दोनों इलेक्ट्रॉन को अनपेयर करके यहां भेजना पड़ेगा। तो जो भी कॉन्फ़िगरेशन बोरॉन का एक्साइटेड स्टेट में बनने वाला है वो कुछ ऐसा बनेगा। इन सब की जरूरत है नहीं क्योंकि हम फोकस अभी किस पे करने वाले हैं, थैलियम पर, और हमें पता है कि हम डाउन द ग्रुप का डिस्कशन कर रहे हैं, राइट। तो जब अपना इसका एक्साइटेड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे बोरॉन का, वो ऐसा लिखाएगा टू एस वन, यानी कि टू एस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन एंड टू पी में दो इलेक्ट्रॉन। ये दिखाई दिया, चेक कीजिए, ढाडा डाडा ढाडा डाडा ढाडा डाडा। अब कितने अनपेयर्ड है, तीन। तीन अनपेयर्ड होने की वजह से अब ये तीन बॉन्ड्स बना सकता है, three bonds, three unpaired electrons, जिनकी वजह से ये तीन बॉन्ड बना सकता है। तो वैसे ही इसे भी बनाना चाहिए ना, लेकिन हमें तो पता है कि जब हम डाउन द ग्रुप जाएंगे तो पुअर शील्डिंग की वजह से अट्रैक्टिव फोर्सेस बढ़ रहे हैं। मैंने लिखा ऐसे, attractive forces on outermost shell, attractive forces on outermost shell increase कर रहा है, ठीक है। तो attractive forces on outermost shell increase करेगा तो अट्रैक्टिव फोर्सेस बढ़ रहे हैं, और सिक्स एस पर ज्यादा अट्रैक्टिव फोर्सेस होंगे as compare to six P. क्यों? ऑब्वियसली भाई एस ऑर्बिटल है तो एस ऑर्बिटल के ऊपर ज्यादा अट्रैक्टिव फोर्सेस होंगे। अगर ज्यादा अट्रैक्टिव फोर्सेस होंगे तब यहां से इलेक्ट्रॉन को निकाल पाना और यहां अनपेयर करके भेजना मुश्किल हो गया। तो इसीलिए हम क्या लिखेंगे कि सिक्स एस के इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर करना मुश्किल हो गया, अनपेयर करना मुश्किल हो गया, ज्यादा एनर्जी बैरियर आ गई, मुश्किल है because of increased attractive force जो डाउन द ग्रुप जाने पर हुआ, जो पुअर शील्डिंग की वजह से हुआ है। तो सिक्स एस के इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड करना मुश्किल है, जिस वजह से जिस वजह से आप अगर इसको अनपेयर्ड कर भी देंगे तो यह अनस्टेबल हो जाएगा। अगर आपने अनपेयर नहीं किया तो यह ज्यादा स्टेबल है अपने एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के कंडीशन के साथ, यानी कि थैलियम प्लस वन करना ज्यादा पसंद करेगा as compare to plus three. क्यों? क्योंकि प्लस थ्री तो तब होगा ना जब आपके पास तीन अनपेयर्ड होंगे और इन तीन अनपेयर्ड को ये किसी दूसरे इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम को देगा तो प्लस थ्री आएगा। हैलोजन हो, ऑक्सीजन हो, दूसरा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम हो, तो जब तक इसके पास एक ही अनपेयर्ड है ये प्लस वन वाले स्टेट को ही पसंद करेगा। प्लस थ्री कर सकता था तब ये प्लस थ्री में चला जाता, लेकिन नहीं जाएगा, है ना। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि इसे अनपेयर करना पसंद नहीं है। सिक्स एस के दोनों इलेक्ट्रॉन को उठा करके भेजना सिक्स पी में, अब ये चीज नहीं होने वाली। सो that is why कि इसके लिए इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन बनाना ये पसंद नहीं करता। अगर आपने कर दिया धक्के से तो वो अनस्टेबल होगा और इस धक्के को वो पसंद नहीं करेगा। तो ये वापस किस स्टेट में आना चाहेगा? अपने प्लस वन वाले स्टेट में। एंड that is why हम क्या लिखेंगे कि भैया अगर स्टेबिलिटी की बातचीत करें तो T L plus one is more stable. Stability, हमने ये स्टेबिलिटी का ही बॉक्स बनाया है, हमने ये स्टेबिलिटी का ही बॉक्स बनाया है, ठीक है। हमने ये स्टेबिलिटी का ही बॉक्स बनाया है कि प्लस वन वाला स्टेट जो है वो प्लस थ्री से ज्यादा स्टेबल है। और उसके पीछे रीजन क्या है? यही जो एक्सप्लेन किया कि भाई अट्रैक्टिव फोर्सेस लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। ओके, तो इनर्ट पेयर इफेक्ट का यही फंडा सेम हम दूसरे जगह भी लगाएंगे, सेम इसी तरह से हम कार्बन के ग्रुप में भी जाएंगे और कार्बन के ग्रुप में भी, कार्बन के ग्रुप में भी हम डाउन द ग्रुप जाएंगे तो पीबी वाला केस आएगा, जहां पर इसी तरह से आपको एफ ऑर्बिटल के पुअर शील्डिंग की वजह से जो साइज में कॉन्ट्रैक्शन है, जो अट्रैक्टिव फोर्सेज बढ़ते हुए दिखाई देंगे। सिक्स एस ऑर्बिटल पर जो अट्रैक्टिव फोर्सेज है वो इतना ज्यादा होगा कि वहां पर ये, अ, थर्टींथ ग्रुप है, तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन वाला, वो चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन वाला है, वहां पर प्लस फोर स्टेट पीबी का अनस्टेबल होता है और वो अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अब टीएल प्लस थ्री अनस्टेबल होने की वजह से, टीएल प्लस थ्री इज अनस्टेबल तो ज्यादा रिएक्टिव होगा and is a good oxidising agent. क्यों अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है? क्योंकि ये दूसरों से इलेक्ट्रॉन ले लेगा और खुद को प्लस वन में कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा। भाई कोई भी स्पीशीज अगर अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो क्या मीनिंग होता है उसका? वो इलेक्ट्रॉन लेना पसंद करता है, दूसरों से इलेक्ट्रॉन ले रहा है, दूसरों को ऑक्सीडाइज कर रहा है, खुद को रिड्यूस कर रहा है।
तो अगर ये पूछा जाए कि टीएल प्लस थ्री अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्यों है, रीजन बीइंग कि वहां पर इनर्ट पेयर इफेक्ट है and plus three state higher oxidation state unstable है। ठीक वैसे ही जैसे कि पीबी प्लस फोर एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और उसका भी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट अनस्टेबल है इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से। ये पार्ट है जो कि इनर्ट पेयर का काम कर रहा है, यही है हमारा फेवरेट इनर्ट पेयर, ये इनर्ट पेयर के रूप में बिहेव कर रहा है। ओके, सो ये कहानी थी अपने इनर्ट पेयर इफेक्ट की। मैंने इसलिए डिस्कस किया क्योंकि शायद इस चीज का डिस्कशन आपने अच्छे से नहीं देखा होगा, तो एक बार के लिए अच्छे से करा दिया जाए सो that कि एकदम प्यार प्यार से प्यार प्यार से आप इसको सीख जाए। अब जब ये चीज़ हो गई तो हमारा, अ, जो भी ऑब्जर्वेशन था मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट का वो तो हमने ले लिया था कि बोरोन के केस में दोनों वैल्यू ज़्यादा हैं। गैलियम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बिहेवियर दिखा रहा है, कम melting point but high boiling point. दोनों ही केसेस में अगर आप मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट की बातचीत करें तो हाईएस्ट वैल्यू जो है वो बोरोन के पास है। मेल्टिंग पॉइंट में लोएस्ट वैल्यू किसके पास थी तो गैलियम के पास। लेकिन अगर वही बॉइलिंग पॉइंट की बातचीत करें तो सबसे लोएस्ट वैल्यू किसके पास है, थैलियम के पास है। फिर हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बातचीत कर ली कि यहाँ पर वैल्यू पॉजिटिव क्यों दिखाई दे रही है, इसीलिए दिखाई दे रही है because के थैलियम के केस में जो इनर्ट पेयर इफेक्ट है वो सबसे ज़्यादा दिखाई देगा। ठीक है, तो ये कहानी खत्म हुई टेबल से रिलेटेड। और बाकी ये बेसिक नॉलेज आपके पास है। बोरोन वाला पार्ट जो है वो नॉन मेटल है, बाकी आप मेटालिक कैरेक्टर बढ़ते हुए देख रहे हैं। बिहेवियर उसी तरह से आपको चेंज होते हुए दिखाई देगा मेटालिक से, सॉरी नॉन मेटालिक से मेटालिक की तरफ। ऑर्डर ऑफ रेडियाई हमने टेबल से निकाल लिया और ये जो रेडियस में जो भी डिफरेंसेस हैं उसका ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। और जो ग्राफ में जो आपको डिप दिखाई दे रहा है वो किस केस में दिखाई दे रहा है, वो आपको दिखाई दे रहा है गैलियम वाले केस में, राइट। तो ग्राफ आप खुद से मैनिपुलेट कर सकते हैं, खुद से आप प्लॉट कर सकते हैं अगर बेसिक आपके माइंड में वो ऑर्डर है, वो आपको पता है कि पुअर शील्डिंग की वजह से एक डिप आएगा एल्यूमिनियम के जस्ट बाद गैलियम के केस में। आयनाइजेशन एनर्जी की बातचीत करें तो जो पॉइंट केएफसी बना करके हमने लिखा था कि भाई देखो जो भी साइज का इफेक्ट पड़ता है, जो भी, अ, लैंथेनाइड एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन या डी ऑर्बिटल के कॉन्ट्रैक्शन, डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग की वजह से जो कॉन्ट्रैक्शन पर जो इफेक्ट पड़ता है उससे कहीं ज्यादा जो आयनाइजेशन एनर्जी पर इफेक्ट तुम्हें दिखाई देगा और उसका जीता जागता सबूत है ये बोरोन के बाद थैलियम का केस आ जाता है। बोरोन के आयनाइजेशन एनर्जी के बाद थैलियम की पोजीशन आती है। थैलियम के केस में जो एफ ऑर्बिटल का जो कॉन्ट्रैक्शन एफ ऑर्बिटल की जो पुअर शील्डिंग है वो थैलियम के साइज को अनएक्सपेक्टेडली कम कर रही है और उस अनएक्सपेक्टेड कमी की वजह से अनएक्सपेक्टेडली आयनाइजेशन एनर्जी में चेंजेस आ रहे हैं। तो आप रटने के बजाय ज्यादा चीजों को लिंक करने पर ध्यान देंगे तो मजा आएगा इनऑर्गेनिक में, और नहीं तो मिथ तो आपको पता ही है, हर इंसान की जबान से लेकर के कोटा फैक्ट्री तक मिथ पे मिथ है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जरूरत ही नहीं बताने की, इतना, इतनी पॉपुलर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो ओके, उसी वैल्यू को जो टेबल में वैल्यू थी उसको यहाँ पर उठा करके लगा दिया है। हम अब बढ़ रहे हैं रिएक्शन की तरफ। यहाँ पर एक छोटी सी मजेदार चीज है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाला पार्ट जो अभी तक JEE मेन में टच नहीं हुआ है, तो मुझे उम्मीद है कि 2024 तक हो सकता है कि आपको दिखाई दे जाए, या आपका ही नंबर लगे और ये पहली बार आ जाए, या अभी हम सेकंड अटेम्प्ट देखने वाले हैं JEE मेन का, तो शायद वहां पर भी देखने को मिले। अभी तक टच नहीं किया इस पॉइंट को। इस पॉइंट में आप देख रहे हो छोटे साइज की वजह से बोरोन का सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी दिखाई दे रहा है, लेकिन उसके बाद थैलियम है और वो भी रिलेटेबल है। क्यों? क्योंकि थैलियम के केस में हमें अनएक्सपेक्टेड साइज में कमी दिखाई दी थी। तो जैसे आप आयनाइजेशन एनर्जी को जानते हैं कि वो अनएक्सपेक्टेडली वो चेंज किया, वैसे ही आपको थैलियम सेकंड पोजीशन पे दिखाई दे रहा है। साइज की ही कमी की वजह से इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में भी सेकंड पोजीशन पर थैलियम आएगा। ऑक्सीडेशन स्टेट कॉमन है प्लस थ्री, लेकिन डाउन द ग्रुप जैसे जैसे बढ़ेंगे प्लस वन प्लस थ्री दोनों आने लगेगा, और थैलियम के केस में हमें पता है कि plus one will be more stable, right. तो इसे हम लिख दें, फिर से एक बार रिकॉल करा दें, इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से plus one is more stable. Okay, अब सामने क्वेश्चन है, आप ट्राई करो। हमने काफी बातें सीखी समझी, तो जरा चेक करते हैं कि आपने कितने ध्यान से सुना, कितने ध्यान से सीखा। The relative stability of plus one oxidation state of group 13 elements follows the order. Plus one की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसके केस में दिखाई देगी? दो ऑप्शन सबसे पहले आप फटाफट फटाफट सेपरेट कर ले, जहां पर कि थैलियम आपको ज्यादा दिखाई दे रहा है वही आपका आंसर होने वाला है। लेकिन इसके बाद आपको ये चेक करना है कि गैलियम को लास्ट में रखना है या फिर एल्यूमिनियम को लास्ट में रखना है। तो आप पोजीशन की वजह से उठा करके गैलियम और एल्यूमिनियम को सेपरेट कर सकते हैं। अगर एल्यूमिनियम की बातचीत करें तो प्लस वन की बातचीत है, आप जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जाते हैं तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल होता है। इसको मैं अरेंज ऐसे कर दे रहा हूं कि तुम्हें समझ में आ जाए कि बड़ी आसानी से। पहले तो तुम इन दोनों ऑप्शन को सेपरेट कर लेते हैं फिफ्टी फिफ्टी, पता है ना इसे हम क्या बोलते हैं, फिफ्टी फिफ्टी ओपी। ये दोनों तो हो ही नहीं सकते, ये दोनों आंसर होंगे क्योंकि थैलियम का प्लस वन ज्यादा स्टेबल होगा। Down the group lower oxidation state, lower oxidation state becomes more stable. Okay, so ये TL plus one इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। एंड सबसे ऊपर कौन आ रहा है? अगर यहां पर बोरोन वगैरह नहीं दिए हुए हैं तो एल्यूमिनियम है जो सबसे ऊपर आ रहा है, तो ऑब्वियसली फिर यार एल्यूमिनियम के लिए जो प्लस वन की स्टेबिलिटी है वो सबसे नीचे आ जाएगी। So that is why aluminium सबसे नीचे आ जाएगा। ठीक है, जो जितना ऊपर है उसके लिए हायर ऑक्सीडेशन स्टेट उतना स्टेबल, और जो जितना नीचे है उसके लिए लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट उतना स्टेबल। फिजिकल प्रॉपर्टी की बातचीत करें तो बोरॉन एक non metallic extremely hard black colour solid है। अभी पीछे हमने देखा था मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट दोनों में विजेता वही होता है। Due to very strong crystalline lattice boron has unusually high melting point.
इस तरह से आपको टेबल में दिखाने के बाद फिर से लिखने का पर्पस यही है कि रिवीजन अच्छा हो जाए, कम समय में चीजें रिवाइज ऐसे ज्यादा अच्छे से होती हैं। Rest of member are soft metals with low melting point. Value हमने देखी थी काफी छोटी वैल्यू हो जाती है, ढाई हजार से गिर करके 300 के आसपास पहुंच जाती है वैल्यू मेल्टिंग पॉइंट में, तो काफी लो मेल्टिंग हो जाता है और गैलियम इस मामले में बड़ा सॉफ्ट है। बट हाँ, साथ ही साथ इनके अंदर जो है वो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी आपको दिखाई देती है high. Gallium has low melting point but high boiling point, और ये इसकी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है जिसके लिए बहुत फेमस है। फिजिकल प्रॉपर्टीज में मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट वाले इस टेबल को सेपरेटली दिखा दिया है, पीछे ऑब्जर्वेशन ले चुके हैं, बट सेपरेटली दिखाने का पर्पस यही है कि आप रिवाइज एक बार और कर लेंगे अपनी तरफ से, हाईएस्ट और लोवेस्ट वैल्यू को मार्क कर लेंगे। जो हाईएस्ट वैल्यू है उसको हमेशा ऐसे रेड से मार्क कर लिया करें, जो लोवेस्ट वैल्यू है उसको ग्रीन से मार्क कर लिया करें। और ऐसे ग्रीन से मार्क करने से आपको क्या समझ में आया कि सेम ही स्पेशीज के लिए लोवेस्ट वैल्यू नहीं थी दोनों में, हाईएस्ट वैल्यू सेम थी लेकिन लोवेस्ट वैल्यू सेम नहीं थी। इससे माइंड को एक इंफॉर्मेशन गई। ऐसे जो कलरिंग करते हैं हम लोग, इससे क्या होता है कि हम खुद को रिटेन करवा पाते हैं अच्छे से। डेंसिटी, डेंसिटी वाले पार्ट में हम देख रहे हैं लगातार वैल्यू इंक्रीज की है। एग्जांपल पहले भी आपको रिलेट करवाया था, कार्बन वाले ग्रुप में भी आपको यही चीज दिखाई देगी। अब थोड़ा थोड़ा हम चल रहे हैं रिएक्शन की तरफ, तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें ध्यान में रखना इस पूरे सेक्शन में। बोरोन और कार्बन यानी कि क्लास इलेवेंथ वाले जो p block है उसमें हमेशा ध्यान रखना कि बोरोन के जो रिएक्शन है बड़े इंपॉर्टेंट है। इस बात को लिख दें, क्लास इलेवेंथ p block में चाहे JEE मेन हो, एडवांस हो, एनसीईआरटी हो, बोरोन के रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। बोरोन के रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट तो है, साथ ही साथ रिलेटेबल भी है, ऐसा नहीं कि मुश्किल है, इजी भी है, इजी टू रिलेट है। कुछ की पॉइंट्स का ध्यान रखना है। अब वो कौन से की पॉइंट्स हैं उनकी तरफ मैं धीमे धीमे लेकर के चलूंगा, तो आप फोकस्ड रहना। कुछ जगह पर हम स्ट्रक्चर की बातचीत करेंगे, कुछ जगह पर हम प्रॉपर्टीज की बातचीत करेंगे। अब जैसे बोरोन के लिए जब भी हम बोरोन को ऑक्सीडाइज करेंगे तो बोरोन अपना बहुत ही stable compound B two O three बनाता है। वैसे तो अगर देखें तो बोरोन के ग्रुप में plus three oxidation state common है, प्लस वन भी है, लेकिन डाउन द ग्रुप प्लस वन की स्टेबिलिटी बढ़ती है, है ना, जो इनर्ट पेयर इफेक्ट वाला पार्ट हम देख रहे थे। तो कॉमनली जो ऑक्साइड्स बनाएंगे बोरोन के ग्रुप वाले एलिमेंट्स, वो कैसा बनाएंगे, किस फॉर्मूले का, बी टू ओ थ्री टाइप का कंपाउंड बनाएंगे। और अगर नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन हो रहा है, ऊपर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन है, अगर नाइट्रोजन के साथ होगा तो बोरोन नाइट्राइड टाइप का फॉर्मूला बनकर के तैयार होगा, जिसको आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ई टू ओ थ्री टाइप का फॉर्मूला बताया गया जनरल फॉर्मूला, और अगर नाइट्रोजन के साथ है तो ई एन टाइप का जनरल फॉर्मूला, क्योंकि दोनों की वैलेंसी क्या है, प्लस थ्री माइनस थ्री, दोनों की वैलेंसी थ्री है। ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो एक प्लस थ्री और एक माइनस थ्री होगा, तो इसीलिए जो स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो है वो वन इज टू वन दिखाई दे रहा है।
अब यहां पर बॉक्स में कुछ इंपॉर्टेंट बातें लिख दी गई हैं जो पार्टिकुलरली उस स्पेशीज के लिए फेमस है, पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो अगर मैं एलिमेंट की बात करूं, बोरोन की बातचीत करूं तो बोरोन स्पेशली इसी रिएक्शन में बी टू ओ थ्री बनाएगा। याद रखना है कि B two O three without moisture without water boron का सबसे स्टेबल कंपाउंड में से एक है। आंख बंद करके जब कभी भी आपको लगे कि वाटर नहीं प्रेजेंट है, मॉइस्चर नहीं प्रेजेंट है, तो आप प्लस थ्री स्टेट में बी टू ओ थ्री बना लिया कीजिए। अगर आप बात करेंगे रिएक्शन विद नाइट्रोजन की तो बोरोन नाइट्राइड बनेगा, जिसको कि हम इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट बोलते हैं। एल्यूमिनियम की बातचीत करें तो एल्यूमिनियम नाइट्राइड बनेगा नाइट्रोजन के साथ, और एल टू ओ थ्री जो बहुत ही फेमस है अपने एम्फोटेरिक नेचर की वजह से, बहुत ही फेमस है अपनी दूसरी प्रॉपर्टीज की वजह से, डिहाइड्रेशन की प्रॉपर्टी की वजह से भी फेमस है। तो इन पॉइंट्स को मैं इसलिए बोल दे रहा हूं बिकॉज ये पूछे जाते हैं या कहीं ना कहीं लिंक हो रहे होते हैं, आपको जरूरत होती है इन पॉइंट्स की। वैसे ही गैलियम भी अपना G A two O three amphoteric oxide बनाता है। एल्यूमिनियम और गैलियम दोनों ही एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाते हैं। कार्बन के ग्रुप में जाएंगे तो वहां पर चार एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, यहां पर दो एम्फोटेरिक ऑक्साइड आप जान रहे हैं। Indium, thallium, down the group हम जा रहे हैं, मेटालिक कैरेक्टर बढ़ रहा है तो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक बढ़ते चली जा रही है, तो यहां पर बेसिक कैरेक्टरिस्टिक दिखाई दे रही है। इधर आप चलें तो नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन सबके लिए आसान नहीं है। आप देख रहे हो कि बड़े स्ट्रॉन्ग लैटिस जहां पर बन रहे हैं वहां पर तो हमने कंपाउंड बनते हुए देखा, लैटिस एनर्जी रिलीज हुई, लैटिस एनर्जी अच्छी खासी है, कंपाउंड बनते हुए दिखाई दे रहा है। डाउन द ग्रुप जो रिएक्शन जो है वो नहीं हो रहा है, बोरोन नाइट्राइड, एल्यूमिनियम नाइट्राइड यही बन रहे होते हैं, तो अपना काम आसान हो गया भाई। अगर कंपाउंड बन रहे होते तो उनके और भी कुछ प्रॉपर्टी ध्यान में रखनी पड़ती, काम आसान। ओके, आते हैं बोरोन नाइट्राइड को देखते हैं। बहुत ही फेमस है ग्रेफाइट के साथ इसका स्ट्रक्चर, तो दैट इज वाई के फेमस है भाई अपने इनऑर्गेनिक ग्रेफाइट के नाम से। और इसी का जो बोरोन और नाइट्रोजन का एक और कंपाउंड है B three N three H six, जो इनऑर्गेनिक बेंजीन के नाम से फेमस है। तो एक है <laughs> ये अपने ग्रेफाइट के साथ जो इसकी मिलती जुलती प्रॉपर्टी है और जो B three N three H six है वो इनऑर्गेनिक बेंजीन के नाम से फेमस है, क्योंकि वो बेंजीन के साथ उसका स्ट्रक्चर मैच करता है। अगर हम बोरिक एसिड बनाना चाहते हैं तो एक रिएक्शन जो एनसीईआरटी में इतना फोकस नहीं किया गया है, बोरॉन को हम नाइट्रिक एसिड से ऑक्सीडाइज करके बोरिक एसिड बना सकते हैं। ये ध्यान रखना कि बोरॉन के लिए दो कंपाउंड बड़े इंपॉर्टेंट हैं। बोरॉन अगर रिएक्शन में जा रहा है और मॉइस्चर वगैरह प्रेजेंट नहीं है तो दैट मींस इंपॉर्टेंट कंपाउंड के रूप में आपको बी टू ओ थ्री अक्सर मिलने वाला है। अगर मॉइस्चर प्रेजेंट है तो आपको जिस कंपाउंड को अक्वा सॉल्यूशन में और वाटर के प्रेजेंस में बनाना चाहिए। जो दिखेगा अक्सर रिएक्शन वो H three B O three है। अभी आपको पता है कि यहाँ पर आपने H N O three aqueous लिया है और आप ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, तो बोरॉन के ऑक्सीडेशन से बाय डिफॉल्ट आपको क्या बनाना चाहिए, बी टू ओ थ्री। लेकिन अभी साथ साथ वाटर प्रेजेंट है तो final answer should be H three B O three. मैं ऐसे रिलेट इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि ऐसे रिलेट करने से ही चीजें आपको ज्यादा आसानी से ध्यान में रहेंगी, ना कि रटने से। तो रटने पे बिल्कुल मत जाइएगा। दुनिया वाले चाहे आपको कितना भी बोले कि इनऑर्गेनिक रटने का है, उनको समझने दीजिए, उनके मार्क्स नहीं आने वाले, अच्छी बात है, उनको उसी मिथ में रहने दीजिए, <laughs> बताइए भी मत। कहता ना कि अगर आप बेवकूफ़ों को अगर आप समझाते हैं तो वो आपको ना पलट के फिर गालियां देते हैं, समझदारों को समझाइए वो अप्रिशिएट करते हैं। तो इसीलिए समझदारों को सिर्फ समझाइए और बढ़ जाइए। All other react with both non oxidising and oxidising acids. जैसे समझा सकते हैं आप अपने अच्छे दोस्त हैं तो उनको तो समझाइए ही ज़रूर। तो अगर हम बातचीत करें all other react with both non oxidising and oxidising acids, तो ये बातें क्यों बोली जा रही है, क्योंकि देखो ऊपर में एक बड़ी अच्छी बात लिखी हुई है कि boron does not react with non oxidising acids. वैसे एसिड जो कि ऑक्सीडाइजिंग नहीं है, जैसे कि एच सी एल फेमस है इस बात के लिए कि वो ऑक्सीडाइजिंग नहीं होता है, एसिडिक कैरेक्टरिस्टिक तो देता है लेकिन एसिडिक होने के साथ साथ ऑक्सीडाइज नहीं करता। जैसे H two S O four oxidising हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। कॉन्ग H two S O four dehydrating है, कॉन्ग H two S O four acidic medium भी प्रोवाइड करता है, और जो dilute H two S O four है वो ऑक्सीडाइजिंग नहीं होता, कॉन्ग H two S O four oxidising हो सकता है। एच एन ओ थ्री बहुत फेमस है अपने ऑक्सीडाइजिंग नेचर की वजह से, लेकिन एक्सट्रीमली डाइल्यूट सिक्स परसेंट से नीचे वाला एच एन ओ थ्री वो ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर नहीं दिखा पाता। तो ऐसे ऑक्सीडाइजिंग एसिड्स की बातचीत अगर करें तो भाई oxidising acids non oxidising acids के साथ रिएक्शन नहीं होता बोरोन का। हाई टेम्परेचर पर जो बहुत ही ऑक्सीडाइजिंग एसिड्स है उनके साथ रिएक्शन हो जाता है। वही रिएक्शन यहां पर बताया जा रहा है कि कॉन्ग एच टू एस ओ फोर होगा या फिर कॉन्ग एच एन ओ थ्री होगा, हाई टेम्परेचर पर हॉट एंड कॉन्ग होगा तो बी टू ओ थ्री बन जाएगा, जो कि आपको सॉल्यूशन की वजह से एच थ्री बी ओ थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। रटने की तरफ नहीं जाना है। जो दूसरे स्पेसीज है ग्रुप के वो ऑक्सीडाइजिंग एंड नॉन ऑक्सीडाइजिंग सबके साथ रिएक्ट करते हैं, जैसे कि एल्यूमिनियम एच सी एल के साथ फ्यूम करता है, A L C L three बनाता है और एच टू बाहर निकलता है। एल्यूमिनियम और एच सी एल का रिएक्शन जो है वो इंटरेस्टिंग रिएक्शन है, और जैसे ही आप मतलब एच सी एल के कैन के पास में आप जैसे ही एल्यूमिनियम को लेकर के जाते हैं, आपको वो फ्यूमिंग कैरेक्टरिस्टिक, वो जो एच टू हाइड्रोजन गैस है वो रिलीज होते हुए दिखाई देगी। एल्यूमिनियम और एच सी एल का रिएक्शन तो इस मामले में भी फेमस है कि जो फ्लेम निकलता है, फ्लेम का कलर भी बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। तो अगर अंधेरे में देखें तो आपको फ्लेम का कलर जो है वो ब्लूइश टाइप का दिखाई देगा और बहुत इंटरेस्टिंग है। कई सारे वीडियोस भी इसकी पड़ी हुई है यूट्यूब पर। Aluminium also reacts with aqueous alkali and liberates hydrogen. Aluminium and zinc, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं कि एल्यूमिनियम एंड जिंक की ये प्रॉपर्टी बहुत फेमस है। किस बात के लिए फेमस है ये? Famous for reacting with Acid as well as base, reacting with acid as well as base. तो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्ट करते हैं और हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं, एल्यूमिनियम एंड जिंक। और देखो क्लास ट्वेल्थ वाले आप नहीं हो तो मैं बड़े प्यार प्यार से चल रहा हूँ, आराम आराम से बातों को रिपीट कर रहा हूँ बार बार। अभी वो क्लास इलेवंथ वाली कैरेक्टरिस्टिक पूरी तरह से गई नहीं है। क्लास ट्वेल्थ में जाएंगे तो अपने आप आपकी आपकी स्पीड वगैरह, आपकी सोचने समझने की शक्ति वगैरह जो सब अपने आप बढ़ जाएगी। वैसे तो आप यूट्यूब पर स्पीड बहुत तेजी से बढ़ा लेते हैं, टू एक्स वाला बटन दाब करके, वन पॉइंट फाइव एक्स वाला बटन दाब करके, है ना। ज़्यादातर लोग जो है रिकॉर्डेड देखना पसंद करते हैं। बेशरम सब ट्रिगर्ड इंसान की कोई वीडियो होगी तो वो टू एक्स पे नहीं देखेंगे, लेक्चर देखना टू एक्स पे, समय बचेगा। हाँ समय बचेगा। पहली बार में प्यार प्यार से पढ़ लिया करो, उसके बाद वन पॉइंट फाइव एक्स और टू एक्स कर लिया करो। Coming to another point, aluminium and gallium are rendered passive by H N O three by forming thin protective layer of A L two O three and G A two O three. जो पॉइंट ऊपर में लिखा हुआ है इसको मैं डबल स्टार मार्क कर दे रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है। पीछे इस पॉइंट को भी मार्क कर दे रहा हूं। बोरॉन के लिए इस पॉइंट को मैं सिंगल स्टार दे रहा हूं। एनसीईआरटी ने कोई बहुत जोर नहीं दिया इस पॉइंट पर, बट एक अच्छा पॉइंट है, ध्यान में रखना जरूरी है। वैसे इस पॉइंट को भी मैं एक ही स्टार दे रहा हूं बताने के लिए कि इतना कोई एनसीईआरटी ने बहुत ज्यादा कोई जोर नहीं दिया है। जोर देने का मतलब होता है कि रिपीट नहीं किया हुआ है या फिर उस पर कोई डिस्कशन फैलाया नहीं है या किसी और एंगल से उसको किसी और जगह पर टच नहीं किया है। तो ऐसा इसलिए लिख दे रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं जब मैं ऐसी बातें बोल रहा होता हूँ ना कि ये चीज़ एनसीईआरटी ने इतने जोर से नहीं दी है, और उसका एक दूसरा इशारा ये भी होता है कि JEE मेन ने उसको हाईलाइट नहीं किया अभी तक, या JEE मेन में जो है उस चीज़ को डायरेक्टली ऐसे उठा करके टच नहीं कर दिया गया है। बट वैसे वो अच्छी चीज़ है इसलिए क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं सोचना है कि JEE मेन के लिए मैं पढ़ रहा हूँ, मुझे एक अच्छी सोच वाला इंसान बनना है, एक अच्छी नॉलेज वाला इंसान बनना है, एक अच्छी पर्सनालिटी बननी है, JEE एडवांस भी करना है। तो JEE एडवांस करो ना करो, लेकिन नॉलेज तो अच्छी चाहिए हमें। जो भी इलेवेंथ ट्वेल्थ के बेसिस पर, जो भी इलेवेंथ ट्वेल्थ के लेवल पर जो भी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए वो अच्छी होनी चाहिए। तो that is why वो करना है, चाहे JEE मेन में पूछे या ना पूछे। These elements react with halogen to form trihalides except T L I three. तो टी एल आई थ्री हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टी एल आई थ्री हम क्यों एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये उसके लिए एक्सेप्ट लिखा गया because unstable due to inert pair effect, सही है, क्योंकि प्लस थ्री दिखाई दे रहा है आपने ऑक्सीडेशन स्टेट, और ये ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री वाला As compare to plus one के अनस्टेबल। तो सारे एलिमेंट्स इस तरह से हैलोजेंस के साथ रिएक्ट करके ई एक्स थ्री टाइप का कंपाउंड बनाएंगे, थैलियम का कंपाउंड स्टेबल नहीं रह पाएगा, बन करके भी टूट जाएगा। और ये सेम चीज आपको दिखाई देगी फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन सबके लिए होते हुए। ऐसा नहीं कि सिर्फ फ्लोरीन के साथ या क्लोरीन के साथ है, सबके साथ। लेकिन हाँ, T L plus three and I minus ये दोनों साथ में एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे। T L plus three good oxidising agent and साथ में आयोडाइड आई माइनस ये एक रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में भी काम आ जाता है, क्योंकि हैलोजेंस में सबसे कम ऑक्सीडाइजिंग कौन है, तो वो आयोडीन है, और हैलोजेंस में सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग कौन है, फ्लोरीन। तो जो सबसे कम ऑक्सीडाइजिंग है उसी के चांसेस है ना कि वो सबसे ज्यादा रिड्यूसिंग होगा। सबसे कम ऑक्सीडाइजिंग, तो जो सबसे कम ऑक्सीडाइजिंग है उसी के चांसेस है कि वो सबसे ज्यादा रिड्यूसिंग होगा, correct. Boron B C L three, B C L three तो सही है, B C L three, B F three, B B R three, ये सारे के सारे बोरोन के जो ट्राई हैलाइड्स है। अभी जेई 2023 में भी इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था कि कहां पर बैक बॉन्डिंग ज्यादा होती है, कहां पर लुईस एसिड कैरेक्टरिस्टिक कम और ज्यादा होता है। तो मैं स्पेशली यहां पर एक केएफसी बना करके क्वेश्चन के फॉर्मेट में यहां पर लिख दे रहा हूं कि अगर आपको ये बोरोन के हाइलाइट्स दिए गए ना, तो इन बोरोन के हाइलाइट्स में सबसे अच्छी बैक बॉन्डिंग आपको बी एफ थ्री के केस में दिखाई देने वाली है। रीजन बीइंग, देखो बैक बॉन्डिंग का पहले तो ये तुम्हें फंडा समझना पड़ेगा कि हम बैक बॉन्डिंग कौन से केस में पाते हैं। बोलो, बैक बॉन्डिंग हम कौन से केस में पाते हैं? तो बैक बॉन्डिंग हम तब पाते हैं जब कोई दो एटम आपस में अटैच्ड हो और एक के पास लोन पेयर प्रेजेंट हो, एक के पास वैकेंट ऑर्बिटल प्रेजेंट हो। अगर लोन पेयर प्रेजेंट है तो इलेक्ट्रॉन अपने हायर पोटेंशियल पर प्रेजेंट है, और वैकेंट ऑर्बिटल अगर आपको दिखाई दे रहा है तो वो लोअर पोटेंशियल है। तो इलेक्ट्रॉन हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल मूव करना चाहेगा, डीलोकलाइज होना चाहेगा। ये जो डीलोकलाइजेशन है, ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर का डोनेशन है, दैट इज बैक बॉन्डिंग। और अब क्या होने वाला है, इससे ए और बी के बीच में एक डबल बॉन्ड कैरेक्टर डेवलप होने वाला है। ये काइंड ऑफ आप देख रहे होंगे ना कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड के रूप में आ गया ये। अगर आप इसको कोवेलेंट बॉन्ड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड को पहले आप एक कोवेलेंट बॉन्ड के रूप में दिखा दें और जो डोनर है उस पर प्लस, जो एक्सेप्टर है उस पर माइनस दिखा दें।
साफ साफ दिख रहा है कि आपने इस बैक बॉन्डिंग की वजह से डबल बॉन्ड का कैरेक्टर डेवलप करा दिया। तो बैक बॉन्डिंग बेसिकली बॉन्ड के स्ट्रेंथ को बढ़ाने वाली है। अब बैक बॉन्डिंग यहां पर जो होगी वो 2p और 2p orbitals के बीच में होगी, जिस वजह से हम इस बैक बॉन्डिंग के नेचर को 2p पाई 2p पाई बोलने वाले हैं। 2p इसलिए, दो बार 2p इसलिए क्योंकि बोरोन के पास भी 2p orbital involve है, सेकंड पीरियड का एटम है, फ्लोरीन के पास भी है। यही चीज अगर बोरोन और क्लोरीन के बीच में बोलेंगे तो वो 2p and 3p वाली होगी। जो 3p के इलेक्ट्रॉन है वो 2p में जा रहे हैं। फिर अगर ब्रोमीन से इलेक्ट्रॉन बोरोन में गए तो 4p से इलेक्ट्रॉन 2p में जा रहे हैं, और अगर आयोडीन से गए तो टू फाइव पी से इलेक्ट्रॉन 2p में जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो बैक बॉन्डिंग के बाद जो पाई बॉन्ड का कैरेक्टर यहां पर डेवलप हो रहा है, double bond character, pi bond और double bond character, pi bond और डबल बॉन्ड कैरेक्टरिस्टिक ये जो डेवलप हो रहा है ना, ये किस वजह से हो रहा है? इसी वजह से हो रहा है क्योंकि आपने 2p और 5p को इन्वॉल्व किया हुआ है। तो हम जो ये पाई पाई लिखते हैं ना, उसको, उसका मीनिंग यही होता है कि आप एक्चुअली बताना क्या चाह रहे हो, वो जो extra double bond character develop हुआ है वो आप दिखाना चाह रहे हो। तो वो 2p pi 2p pi back bonding यानी कि पाई बॉन्ड जो बैक बॉन्डिंग के बाद बना उसका नेचर बताना चाह रहे हैं। तो सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन सा होगा? जो न्यूक्लियस के सबसे नजदीक बना है, that means 2p pi 2p pi. तो आप जैसे जैसे बी आई थ्री से बी एफ थ्री की तरफ जाते हैं वैसे वैसे जो बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ है वो बढ़ते चली जाती है। अब अगर बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो फायदा क्या होगा? बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ इंक्रीज कर रही है। बैक बॉन्डिंग की स्ट्रेंथ इंक्रीज करने से हुआ क्या? हुआ ये, बोरॉन को इलेक्ट्रॉन की कमी सबसे ज्यादा अगर कहीं पर इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन डोनेट किया गया बोरॉन को, तो वो ये वो जगह है जहां पर स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन रहे हैं, वहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी कर दी गई। जहां पर सबसे कमजोर बॉन्ड बना वहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी नहीं हो पाएगी। तो सबसे कमजोर बैक बॉन्डिंग यहां है, इलेक्ट्रॉन की भूख सबसे ज्यादा यहां पर है क्योंकि इलेक्ट्रॉन सही से मिला नहीं। जहां पर सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन मिला वहां पर इलेक्ट्रॉन की भूख सबसे कम है। तो जहां पर इलेक्ट्रॉन की भूख सबसे कम है उसे इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी उसकी सबसे कम होगी। तो अगर मैं पूछूं कि सारे ट्राई हैलाइड्स में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी किसकी होगी? बी आई थ्री। तो सबसे अच्छा लुईस एसिड जो कि इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स होते हैं, सबसे अच्छा लुईस एसिड कौन होगा? बी आई थ्री। यही क्वेश्चन 2023 में पूछा गया था। मैं इसे JEE मेन 2023 बना करके लिख दे रहा हूं। लुईस एसिड स्ट्रेंथ क्या होने वाला है लुईस एसिड स्ट्रेंथ में?
लुईस एसिड स्ट्रेंथ में ये ऑर्डर आने वाला है, B I three greater than B, B R three greater than B C L three greater than B F three, just because of back bonding. ठीक है, बिल्कुल। आप नीचे एक रिएक्शन देख रहे होंगे, एनसीईआरटी ने इस रिएक्शन को इतना इंपॉर्टेंस नहीं दी है, हमने दिया है थोड़ा समझाने के लिए। ये देखो, जितने भी ऐसे स्पेशीज होते हैं जहां पर फ्लोराइड एक्स्ट्रा प्रेजेंट होता है, जहां पर फ्लोरीन प्रेजेंट होता है, सभी फ्लोरिनेटिंग एजेंट होते हैं। और अभी यहां पर बी एफ थ्री जिसके अंदर स्ट्रॉन्ग बैक बॉन्डिंग होती है, वो बनने के चांसेस है रिएक्शन में। तो अगर बी टू ओ थ्री के साथ सी एफ टू को मिक्स किया गया है और हम माहौल बना रहे हैं एसिडिक, तो एसिडिक माहौल हमेशा ऑक्सीडेशन को प्रिफर करता है। और ऑक्सीडेशन आपको फील होगा जैसे कि ऑक्सीजन लगा, लगा तो है ऑलरेडी ऑक्सीजन, तो फिर अब ऑक्सीडेशन कौन सा, तो जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का एडिशन होता है वो भी तो ऑक्सीडेशन ही है। तो ऑक्सीजन को हटा करके फ्लोरीन यहां पर अटैच हो रहा है बी एफ थ्री, जो कि अपने स्ट्रॉन्ग बैक बॉन्डिंग की वजह से एक स्टेबल स्पेशीज है, उसके बनने के चांसेस है और वही ड्राइविंग फोर्स है रिएक्शन का। साथ ही साथ कैल्शियम सल्फेट का बनना और वाटर का एज अ लिविंग ग्रुप बाहर निकलना, वो भी ड्राइविंग फोर्स है। ये सारे स्पेशीज अपने आप में रिएक्शन को फॉरवर्ड की तरफ पुल कर रहे हैं, खींच रहे हैं। सारे स्टेबल स्पेशीज का फॉर्मेशन हो रहा है। मैं तो स्पेशली बी एफ थ्री की बातचीत कर रहा था कि देखो बैक बॉन्डिंग से वो भी रिलेट हो रहा है कि वो भी एक स्टेबल स्पेशीज है, उसके बनने की टेंडेंसी होगी रिएक्शन में। आप जब कभी भी किसी भी बोरोन के हैलाइड को वाटर में डालेंगे, कौन सा स्टेबल स्पेशीज है जो कि बोरोन का दिखाई देता है एक्वा सॉल्यूशन में? एच थ्री बी ओ थ्री, वही बनते हुए दिखाई देगा। रिएक्शन रटने की कहीं से कोई जरूरत नहीं है। किसी भी रिएक्शन को मैंने रटवाया नहीं है, हर जगह मैंने आपको लिंक बताने की कोशिश की। आप इलेवंथ के और ट्वेल्थ को ड्रॉपर, फर्क नहीं पड़ता, हर जगह आप चीज़ों को समझ समझ करके लिंक बना बना करके कर सकते हैं। तो अपने आप को तंग मत कीजिएगा, चीज़ों को ईजी बनाइए, ढूंढिए, रिसर्च कीजिए, चेक कीजिए कि कैसे बताया जा रहा है, कैसे समझाया जा रहा है, चीज़ों को कैसे आसान किया गया है, और फिर आप उसी तरीके को फॉलो कर लीजिए। यहां पर देखिएगा बी एफ थ्री और एन एच थ्री के बीच में रिएक्शन है, जिसमें बहुत ही फेमस कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि जब एन एच थ्री और बी एफ थ्री के बीच में रिएक्शन होता है तो किसके हाइब्रिडाइजेशन में कैसा चेंज होता है। तो देखिए यहां पर तीन बॉन्ड बने हुए हैं, तो हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है बोरोन का, और नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर की वजह से नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है। जब यहां से यहां कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया जाएगा, देखो कोऑर्डिनेट बॉन्ड और बैक बॉन्डिंग दोनों में डिफरेंस है। अभी ये एग्जैक्टली कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, पहले से कोई कोवेलेंट बॉन्ड नहीं था, लेकिन बैक बॉन्डिंग जब होती है तो पहले से कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होता है। सो, अगर अभी आप देखोगे तो बी एफ थ्री और एन एच थ्री के बीच में जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, उस कोऑर्डिनेट बॉन्ड को मैं जब कोवेलेंट में कन्वर्ट करूंगा तो जो डोनर है उस पर पॉजिटिव और जो एक्सेप्टर है उस पर निगेटिव लगाऊंगा, तो प्लस और माइनस आ गए।
अब इस प्लस माइनस की वजह से नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन चेंज नहीं हुआ। पहले इसके पास सिग्मा बॉन्ड और लोन पेयर दोनों को ऐड करके स्टेरिक नंबर कितना आ रहा था? फोर। अभी भी फोर ही है, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन अभी भी sp3 है। बट पहले इसके पास स्टेरिक नंबर कितना था? सिर्फ तीन सिग्मा बॉन्ड थे। अब हो गए तीन प्लस एक ये वाला भी चार, तो अब इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 से चेंज होकर के क्या बन गया? sp3। तो चूंकि ये बहुत रिपीटेटिव टाइप के क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुके हैं, तो मैंने साइड में इसको बना करके रख दिया। ऐसा मैंने जहां जहां पर अपनी खूबसूरत हैंडराइटिंग में चीजों को लिखा है, सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ओके, और बाकी ये वाला पॉइंट तो अभी जस्ट आपको पीछे सिखाई दिया था, बता ही दिया था। ये हमारा फेमस Al2Cl6 का स्ट्रक्चर है, डायमर है Al2Cl6 का। ये ध्यान रखना कि Al2Cl6 में स्पेशली पूछा जाता है कि जो ये वाला पार्ट है, ये जो ब्रिज बॉन्ड है, ये जो पार्ट है, ये थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाला बॉन्ड है या फिर थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन वाला बॉन्ड है। तो आप जरा सा स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करना कि हम कैसे पहचानते हैं थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन या थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन। अगर जो भी ब्रिजिंग एटम आपको स्ट्रक्चर में दिखाई दे, ब्रिजिंग एटम जैसे यहां पर क्लोरीन ब्रिजिंग एटम है, और अगर बी टू एस सिक्स होता है तो ब्रिजिंग एटम हाइड्रोजन होता है। ये ब्रिजिंग एटम है जो दो एल्यूमिनियम के बीच में ब्रिज का काम कर रहे हैं। तो आपको पता है कि जो ब्रिजिंग एटम यहां पर हमने देखा वो हैलोजन है और एक लोन पेयर वाला एटम है। जब जब लोन पेयर वाला एटम प्रेजेंट होगा वो हमेशा थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन वाला ब्रिज बॉन्ड बनाएगा। कैसे, ये तो अभी हम देखते हैं, बट पहले इस शॉर्टकट को ऑलवेज ध्यान में रखिए। थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाएगा, कैसे बनाएगा उसे ध्यान से देखना। क्लोरीन के पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सेवन। इसमें आप इसके सेवन इलेक्ट्रॉन को पहले दिखा दो और किसी एक एल्यूमिनियम के साथ इसके बॉन्ड को बनाने की कोशिश करो। बनाया हमने, एक साइड बॉन्ड बन गया, दूसरे साइड के एल्यूमिनियम को लेकर के आओ। हमें पता है कि हर बार जब भी हम एल्यूमिनियम लेकर के आएंगे तो एल्यूमिनियम अपने एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन को, ओवरऑल तो तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन को यूज कर रहा है वो, लेकिन एक साइड किसी एक क्लोरीन के लिए तो वो एक ही इलेक्ट्रॉन निकाल पाएगा ना। देखो इस साइड एक इलेक्ट्रॉन का यूज हुआ है, इस साइड एक इलेक्ट्रॉन का यूज हुआ। अगर यहां वो एक इलेक्ट्रॉन का यूज कर रहा है तो यहां तो वो अपने इलेक्ट्रॉन का यूज नहीं कर पाएगा, तो फिर यहां ये बॉन्ड कैसे बना? ये बॉन्ड इसलिए बना क्योंकि इस क्लोरीन ने डोनेट किया है अपने इलेक्ट्रॉन्स। तो वैसे ही अगर मैं इस एल्यूमिनियम की बातचीत करूं कि इसने तीन बॉन्ड्स ऑलरेडी बना लिए, तो अब जो चौथा बॉन्ड बनने वाला है वो तो इसी क्लोरीन के लोन पेयर के डोनेशन से बनेगा। वैसे ही नीचे भी एक क्लोरीन होगा, इस क्लोरीन को आपने एल्यूमिनियम के साथ पाया और अब आप इस क्लोरीन को पाएंगे इसे डोनेट करते हुए। जो भी ब्रिजिंग क्लोरीन एटम है वो एक लोन पेयर डोनेट करेगा एक एल्यूमिनियम को और एक बॉन्ड बनाएगा एक एल्यूमिनियम के साथ, और चीजें मामला कितना सही सेट हो रहा है। एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से इधर इस एल्यूमिनियम के साथ सिंगल बॉन्ड बना लिया और अपने एक लोन पेयर को डोनेट करके कोऑर्डिनेट बॉन्ड इस एल्यूमिनियम के साथ बना लिया। वैसे इस क्लोरीन ने सिंगल बॉन्ड बना लिया इधर वाले एल्यूमिनियम के साथ, एल्यूमिनियम के सिंगल इलेक्ट्रॉन से, और एल्यूमिनियम अपने तीनों इलेक्ट्रॉन्स को यूज भी कर पा रहा है बाकी के दोनों क्लोरीन के साथ बॉन्ड बनाने में। अपने ऑक्टेट के कंप्लीशन के लिए इसने यहां से कोऑर्डिनेट बॉन्ड मांग लिया, अपने ऑक्टेट के कंप्लीशन के लिए इसने यहां से कोऑर्डिनेट बॉन्ड मांग लिया। अब इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड की वजह से देखो, अगर मैं ये सर्च करने गया कि कितने इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मैं उन सारे इलेक्ट्रॉन्स को ना येलो से दिखाने की कोशिश करूंगा, तो ये बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इस पूरे इलाके को ध्यान से देखना जिसको मैंने ग्रीन कलर कर दिया है, यहां से यहां, ये पूरा बनाना बॉन्ड वाला पार्ट है, ब्रिज बॉन्ड वाला पार्ट है, जो कि बी टू एस सिक्स के केस में आप बनाना बॉन्ड के नाम से जान रहे होते हो। तो अभी इस वाले केस में ये दो इलेक्ट्रॉन तो यहां पर काउंट हो गए, फिर यहां अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ ये दोनों इलेक्ट्रॉन हैं जो एक्चुअली काउंटिंग में आ सकते हैं, देख रहे हैं। तो ओवरऑल दो और दो चार, टोटल चार इलेक्ट्रॉन्स आपको दिखाई दे रहे हैं, टोटल चार इलेक्ट्रॉन्स आपको दिखाई दे रहे हैं इस पूरे ब्रिज बॉन्ड में, जो एक्चुअली बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हैं कितने एटम? एक दो तीन, तो that is why कि ये थ्री सेंटर है, लेकिन चूंकि चार इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो ये थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन वाला ब्रिज बॉन्ड होगा। ठीक वैसे ही नीचे भी वही चीज होगी, थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन वाला पार्ट आपको नीचे भी दिखाई दे रहा है। थ्री सेंटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि तीन एटम तीन न्यूक्लियस इन्वॉल्व हैं, और फोर इलेक्ट्रॉन क्यों बोलते हैं? क्योंकि टोटल फोर इलेक्ट्रॉन ही इन्वॉल्व है। तो इसीलिए correct answer is what? Three centre four electron. And ये तब दिखाई देगा, तब दिखेगा जब ब्रिजिंग एटम लोन पेयर वाला नहीं होगा। जब तब दिखेगा जब ब्रिजिंग एटम लोन पेयर वाला नहीं होगा, लोन पेयर वाला नहीं होगा। ओके डन भाई, ठीक है। अभी हमने पीछे ये रिएक्शन होते हुए देखे थे, BF3 on hydrolysis क्या बनेगा भाई? बोरोन के प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट को ले लो, एक्वा सॉल्यूशन में डाल दो, क्या बनने वाला है?
H three B O three तो श्योर श्योर बनेगा, लेकिन बस एक बात में तुमसे गलती हो जाती, तुम इसे नहीं बनाते। तो इसे कैसे प्रिडिक्ट करेंगे भाई? बड़ा आसान है प्रिडिक्ट करना। देखो, हर वो स्पेसीज जहां ऑक्सीजन ज्यादा होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, हर वो स्पेसीज जहां हैलोजन ज्यादा होता है वो हैलोजनेटिंग एजेंट होता है। अब हैलोजन्स का पहला प्यार कौन होते हैं? मेटल। दूसरा प्यार कौन होते हैं? हाइड्रोजन। सारे इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम के साथ यही है ना, तो हैलोजन के साथ भी यही है। हैलोजन्स का पहला प्यार मेटल, दूसरा प्यार, दूसरा प्यार भी मेटल, तीसरा प्यार भी मेटल। ये मत कर देना, हाँ वो सही है वैसे, बट एक्चुअली बात करें कि पहले प्यार के बाद दूसरा प्यार कौन है, तो वो हाइड्रोजन है। तो अभी आपको दूसरा प्यार तो दिखाई दे रहा है ना। तो वैसे तो बोरोन के प्लस थ्री स्टेट के हिसाब से आपने H three B O three बना लिया, वो बनना ही बनना है। लेकिन जो बी एफ थ्री था उसका फ्लोरीन अपने दूसरे प्यार के साथ जाकर के एच एफ तो बनाएगा ना, और ये एच एफ जो, जो भी अनरिएक्टेड बी एफ थ्री होगा उसके साथ मिलकर के क्या बनाएगा, यही तो बनाएगा। सो दैट इज वाई दोनों ही बनने, एच एफ तो बनना ही है। जो फ्लोरीन है, अगर आपने एक्वा सॉल्यूशन में किसी भी फ्लोरिनेटिंग कंपाउंड को डाला, किसी भी फ्लोरीन वाले, इवन कि आपने जेनन के फ्लोराइड्स को डाल दिया, अब कोई भी फ्लोरिनेटिंग स्पेसीज उठाओ, वो एच एफ तो बनाना ही बनाना है, और वो एच एफ जो है फिर बचे हुए अनरिएक्टेड बी एफ थ्री के साथ रिएक्ट करके वो बना लेगा। ठीक है, बढ़ते। Group 13 element X reacts with chlorine gas to produce a compound XCl3। Group 13 का कंपाउंड जो कि BCl3 टाइप का कुछ बना रहा है, जरूरी नहीं है कि बोरोन हो, बट शक आपको पहले बोरोन पर ही करना है <laughs> क्योंकि अक्सर उसी के रिएक्शन ही। मैंने क्या बोला था आपको कि इस पूरे चैप्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो बोरोन वाला ही है। तो आपने वही कोशिश करनी है कि आपका शक, आपकी निगाहें जो है, आपका दिमाग जो है वो वही जाए कि अच्छा बोरोन का ही कुछ बन रहा होगा। XCl3 is electron deficient and easily reacts with NH3 to form XCl3 NH3 adduct. However, XCl3 does not dimerize. अब यहां पर एक बहुत ही प्यारे से फंडे का यूज किया गया। देखिए AlCl3 हमने नोट किया ना अभी पीछे कि AlCl3 इस ये ऑक्टेट कंप्लीशन के लिए डायमराइज करेगा, ऑक्टेट कंप्लीशन के लिए क्या करेगा, डायमराइज करेगा, है ना। तो ऑक्टेट कंप्लीशन के लिए डायमराइज करेगा, Al2Cl6 बनाएगा, 3 सेंटर 4 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाएगा, डायमराइज करेगा। बट बोरोन के जो हैलाइड्स हैं यहां बैक बॉन्डिंग होती है, सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग होती है। यहां सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग नहीं है, ये ध्यान रखना, ये मैं बाजू में लिख रहा हूं। क्यों नहीं है? AlCl3, AlBr3, AlI3, यहां सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग नहीं है क्योंकि कोई भी सेकंड पीरियड का एटम नहीं है। जब तक सेकंड पीरियड का एटलीस्ट एक एटम नहीं हो, बैक बॉन्डिंग सिग्निफिकेंट नहीं होती। ये बात पता नहीं होती बैक बॉन्डिंग से रिलेटेड लोगों को, एंड यहां पर बड़े बुरे फंसते हैं। तो केयर करना कि यहां बोरोन के ट्राइलाइड्स में यहां बैक बॉन्डिंग सिग्निफिकेंट है। अब सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग की वजह से इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी कम हो जाती है, सिग्निफिकेंट होती है, जिससे, जिससे इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी होती है। वैसे पूरी तरह से तो नहीं होती है पूरी, बट स्टिल रिलेटिवली तो ज्यादा ही होती है। तो इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी हो जाती है। तो डायमराइज करने का नेचर ना नहीं होता इनका, डायमराइज इसीलिए नहीं करना चाहते, डायमराइज करना नहीं चाहते। क्यों? जरूरत ही नहीं पड़ती है, बैक बॉन्डिंग है ना। यहां बैक बॉन्डिंग नहीं है सिग्निफिकेंट। क्यों नहीं है सिग्निफिकेंट? तो बैक बॉन्डिंग सिग्निफिकेंट होने के लिए at least one atom should be from second period. Back bonding significant होने के लिए एटलीस्ट एक सेकेंड पीरियड से होगा। At least one atom should be from second period. इस चीज को मैं एक बार और रेड मार्क करके लिख दे रहा हूं। बैक बॉन्डिंग तभी सिग्निफिकेंट होगी जब एटलीस्ट वन एटम कहां से होगा? सेकेंड पीरियड से, सेकेंड पीरियड से होगा। एटलीस्ट एक एटम सेकेंड पीरियड से होना चाहिए एटलीस्ट। तो बैक बॉन्डिंग तभी सिग्निफिकेंट जबकि एटलीस्ट एक एटम सेकेंड पीरियड से हो। अगर नहीं है सेकेंड पीरियड से तो बैक बॉन्डिंग सिग्निफिकेंट नहीं है, इलेक्ट्रॉन की कमी पूरी नहीं हो रही है। अब वो इलेक्ट्रॉन की कमी कैसे पूरी करेगा? डायमराइज करके, ट्राइमराइज करके। तो डायमराइज कर लेता है, ये डायमराइज नहीं करेंगे। और यही बात यहां पर लिखी हुई थी कि ये डायमराइज नहीं करता है, तो आंसर बोरोन हो जाएगा।
राइट। ऐसे चेक करना था भाई कि बोरोन ही होने वाला है, एल्यूमिनियम नहीं होने वाला है। आगे, given below are two statements, one is labelled as assertion A and the other is labelled as reason R. तो यहां पर असर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन है, हमारे बोर्ड्स वगैरह में भी देखने को मिलते हैं ऐसे question. Assertion, boron is unable to form B F six three minus. Boron second period का एटम है, याद रखना है कि सेकंड पीरियड के एटम के लिए चार से ज्यादा बॉन्ड बनाना इंपॉसिबल है। सेकंड पीरियड के एटम चार से ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकते, ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकते। क्यों भाई? ऑर्बिटल ही नहीं है। टू एस में एक ऑर्बिटल एंड टू पी में मैक्सिमम कितने ऑर्बिटल? तीन, तो कहां से बॉन्ड बना लेगा वो? और नहीं बना सकते। Size of B is very small. अब देखो बोरोन का साइज तो बहुत स्मॉल है सेकंड पीरियड के एटम के होने की वजह से, लेकिन जरा ये बता दो कि क्या साइज स्मॉल होने की वजह से हम ये बोले कि B F six three minus नहीं बन सकता? हमें ना जाकर बताना पड़ेगा कि ऑर्बिटल्स नहीं है छह बॉन्ड बनाने के लिए। छोटे साइज की वजह से तो बहुत कुछ होता है, लेकिन छोटा साइज कई बार रिलेटिव टर्म भी होता है। तो जब तक आप एग्जैक्टली बता नहीं रहे कि वहां पर वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, क्योंकि अगर आप हाइब्रिडाइजेशन ढूंढने गए तो वो S P three D two hybridization हो जाएगा, तो डी ऑर्बिटल तो एक्टिव नहीं है ना वहां पर। सो that is why सिर्फ और सिर्फ स्मॉल बोलने से बात नहीं बनेगी, ठीक है। नेक्स्ट बोरक्स पर आते हैं। बोरक्स के सारे रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, बट बड़े ट्रिकी तरीके से आप सारे रिएक्शंस दिमाग में रख सकते हैं, कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है। आप सबसे पहले आ, बोरक्स, पहले आप यहां पर कंपाउंड्स ऑफ बोरोन में ऑर्थोबोरिक एसिड यानी कि एच थ्री बी ओ थ्री के प्रिपरेशन का डिस्कशन कर रहे हैं, तो आप बोरक्स का कोई भी कंपाउंड उठाइए और उसको उठा करके ना आप अक्वा सॉल्यूशन में डालिए। अभी जब आप N A two B four O seven को डालते हैं ना वाटर में, तो एक्चुअली ये बनाता है N A O H plus H three B O three. अब अगर मुझे सिर्फ एच थ्री बी ओ थ्री चाहिए, एन ए ओ एच नहीं चाहिए, तो मैं उस सॉल्यूशन में क्या करूंगा, एच सी एल मिक्स कर दूंगा, जिससे कि ये क्या हो जाएगा, न्यूट्रलाइज हो जाएगा। सो that is why आप यहां पर देख रहे हो जो बोरक्स है उसको वाटर में सिंपली डालोगे तो एन ए एच और एच थ्री बी ओ थ्री मिलेगा, लेकिन अगर आपने एच सी एल डाल दिया तो वो एन ए एच क्या हो जाता है, न्यूट्रलाइज हो जाता है, न्यूट्रलाइज हो गया, राइट, एन ए सी एल बन गया। हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड वहां पर दिख रहा है H three B O three. N A C L को थोड़ी ना आप इंपॉर्टेंट मानते हैं। <laughs> बी टू एस सिक्स, इसे आपने हाइड्रोलाइज किया, एच थ्री बी ओ थ्री बन गया। आपने बोरोन के हैलाइड्स को हाइड्रोलाइज किया, एच थ्री बी ओ थ्री बन गया।
ये सारे वो रिएक्शन है जहां पर के मेनली आप H three B O three पर फोकस्ड हो, H three B O three बना रहे हो। बोरिक एसिड का अपना जो सॉलिड स्टेट का स्ट्रक्चर है बड़ा इंटरेस्टिंग है इस मामले में कि आपको एक साइक्लोहेक्सेन टाइप का स्ट्रक्चर दिखाई देता है, बट उसमें एक्चुअली आठ एटम्स होते हैं और दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स आपको दिखाई देते हैं। तो किसी एक यूनिट में, किसी एक यूनिट की अगर बातचीत करें तो इन वन यूनिट क्या क्या चीजें दिखाई देती वो यहां पर मैं समराइज कर दे रहा हूं। साइक्लोहेक्सेन टाइप का है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड दिख रहे हैं, दो बोरोन एटम दिखाई दे रहे हैं, दो हाइड्रोजन एटम दिखाई दे रहे हैं, चार ऑक्सीजन एटम दिखाई दे रहे हैं। ये ध्यान में रखना। बोरिक एसिड का सॉलिड स्टेट साइक्लोहेक्सेन टाइप का दिखेगा, बट आठ एटम होंगे, दो हाइड्रोजन एटम, दो बोरोन एटम, चार ऑक्सीजन एटम दिखाई देंगे। अगर आपने बोरिक एसिड को ज्यादा हाइड्रोलाइज किया तो आपको B O H four minus दिख सकता है। अगर आपने बेस में डाला तो B O H four minus तो पक्का मिलेगा। रीजन बीइंग कि आप जब B O H whole three बनाते हैं तो बोरोन जब भी तीन बॉन्ड बनाता है हमेशा उसके पास एक वैकेंट ऑर्बिटल रह जाता है, पी सब शेल का एक ऑर्बिटल वैकेंट है। और एनी टाइम अगर आप कोई भी डोनर लगाएंगे एच टू ओ जैसा भी, तो ये एच टू ओ के ऑक्सीजन को as a Lewis acid accept करेगा, लुईस बेस के रूप में उसे एक्ट करवाएगा और B O H whole four minus बनाने की कैपेबिलिटी रखेगा। अगर ये बेस होता ओ एच माइनस तब तो ये चीज और भी आसानी से फॉरवर्ड की तरफ जाती। जो H plus बाहर निकला वाटर से वो एच थ्री प्लस बना लेगा दूसरे वाटर मॉलिक्यूल के साथ मिक्स होकर के, राइट। आप नीचे में देख रहे होगे कि इसी बोरिक एसिड से रिलेटेड एक बड़ी मज़ेदार सा एक रिएक्शन इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ दिखाया गया है। तो acidity of H three B O three is due to high stability of the conjugate base chelate complex. यहाँ पर इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ आप देख रहे होगे कि स्पेशली जो OH वाला पार्ट है उसके साथ कॉम्प्लेक्स बनाते हुए दिखाया गया है। जो ऑक्सीजन वाला पार्ट है वो as a ligand, as a base electron donor के रूप में बोरोन के वैकेंट ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करते हुए दिखाया जा रहा है यहाँ पर। तो जैसे वाटर के OH को डोनेट करते हुए आपने पाया ऑक्सीजन, वैसे ही इथाइलिन ग्लाइकोल का जो OH वाला पार्ट है वो डोनेट कर रहा है, दो OH वाला पार्ट है तो दोनों ही डोनेट कर रहा है और दोनों साइड से डोनेट कर रहे हैं। अब इसकी वजह से ऑब्वियसली हमें ये भी पता है कि कुछ कंडेंसेशन टाइप का भी होना है, क्योंकि अगर आपने दोनों साइड से OH वाले पार्ट लाए, पहले से बोरोन के पास OH था तो एक लिमिट है, बोरोन चार बॉन्ड तक ही जा सकता है, सेकेंड पीरियड का आइटम है तो। तो ऑब्वियसली पैरेलली मुझको ये भी सोचना है कि हाँ ऑक्सीजन कुछ बाहर भी रिलीज होने वाले हैं। अगर आप ऐसे अगर हिसाब किताब करें तो आपको यहाँ पर ये साफ साफ दिख ही जाएगा कि अगर H three B O three है और आपने दो इथाइलिन ग्लाइकोल के मॉलिक्यूल लिए तो total number of oxygen atom minus करेंगे, वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकाल करके आपको तो चार ही ऑक्सीजन एटम दिखाने बोरोन के साथ। तो अगर आपको बैलेंस करना होगा तो जो भी ऑक्सीजन एटम आपको एक्स्ट्रा दिखाई दे सबके सब वाटर मॉलिक्यूल के रूप में बाहर निकल रहे होंगे कंडेंस होकर के पक्का। इसी चीज को यहाँ पर दिखाने की कोशिश की जा रही है। रिएक्शन का ड्राइविंग फोर्स क्या है? वैसे ही जैसे कि आपने देखा एच टू ओ का, जैसे बोरिक एसिड के साथ लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन है, वैसे ये भी लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन है और नहीं कुछ। फिर कैटेकॉल के साथ भी रिएक्शन वही लुईस एसिड बेस वाला है, वैसे ही कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। बोरोन के चार बॉन्ड बनेंगे, जो भी पार्ट होगा OH वाला एक्स्ट्रा जो भी ऑक्सीजन एटम होंगे वो कंडेंस होकर के H2O बना करके बाहर निकल जाएंगे। सैलिसाइलिक एसिड के साथ भी वैसे ही रिएक्शन है। तो सेम ही पैटर्न ऑफ रिएक्शन है लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन के बेसिस पर। हाँ, एक बात है कि जहां पर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म पॉसिबल है वहां पर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म हो जाएगी। अभी आप इलेवेंथ में तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म को इतना कैच नहीं कर पा रहे हैं, बट ये मैंने नोट्स की शक्ल में छोड़ दिया है। आप जब ट्वेल्थ में जाएंगे तो सेम यही पीडीएफ आपको बहुत अच्छे से काम आएगी and this is kind of one of the best notes जो आपको p block के मिलने वाले हैं। आगे हीटिंग इफेक्ट की बात करें तो बोरिक एसिड से कौन सा स्पेशीज है जो कि हीटिंग करने पर बाहर की तरफ भागेगा? ऑब्वियसली वो स्पेशीज जो कि बड़ी आसानी से बड़ी तेजी से वॉलेटिलिटी, जहां पर जिस स्पेशीज की वॉलेटिलिटी ज़्यादा है, जो बाहर निकलते हुए अक्सर हीटिंग पर जो स्पेशीज दिखाई देते हैं वो अच्छे लिविंग ग्रुप होते हैं या ज़्यादा वॉलेटाइल स्पेशीज होते हैं, जैसे कि H two O, N H three, N two, C O two, S O two, S O three. तो एच टू ओ है जो बाहर निकलेगा और उससे मेटाबोरिक एसिड बनेगा। हर वो स्पेशीज जो मेटाबोरिक एसिड बना सकता है वही ऑर्थो प्रीफिक्स के साथ उसको बुलाया जाता है। ऑर्थो एसिड है that means वो मेटा बनाने की औकात रखता है। तो मेटाबोरिक एसिड अगर फर्दर आप यहां से एच टू ओ निकालेंगे तो उसके लिए आपको बैलेंस करके दो मोल उठाने पड़ेंगे और इसमें से आप एच टू ओ निकालेंगे तो तब जाकर के आपको बी टू ओ थ्री बनते हुए दिखाई देगा। वैसे आप बी टू ओ थ्री तो बना ही देंगे क्योंकि आपको ऑलरेडी एक ट्रिक बता दी है कि अगर वाटर नहीं है, आप वाटर का एक्सपल्जन कर रहे हो, फिर कोई स्टेबल स्पेशीज बना रहे हो तो वो तो बी टू ओ थ्री ही बनना है। फिर यहां पर एक रिएक्शन है जिसमें दिखाया जा रहा है कि एक स्पेशीज है जो रिएक्ट कर रहा है नाइट्रोजन के साथ और वेरी हार्ड सब्सटेंस है। यही से समझ में आ गया कि इसके बोरोन नाइट्राइड होने के चांसेस हैं। अब बोरोन नाइट्राइड मतलब बोरोन है ना, तो उसी के केस में हमें पता है मेल्टिंग पॉइंट, हार्डनेस वगैरह ज्यादा होती है। अब नाइट्राइड है और अगर ये रिएक्ट करने गया एच टू ओ के साथ तो ऑब्वियसली ये एन एच थ्री बना रहा होगा और बोरोन अपने प्लस थ्री स्टेट के साथ ऑब्वियसली क्या बनाएगा, H three B O three बनाएगा। सही है, जरा चेक कीजिए। तो क्या एच एन ओ थ्री बनने के चांसेस हैं? Acid plus pungent smelling gas. तो एसिड कौन सा है ये पूछा जा रहा है। तो एच एन ओ थ्री ये तो तब बनेगा जबकि आप ना एन टू ओ फाइव को एच टू ओ में डालेंगे तब।
जो एनहाइड्राइड है एच एन ओ थ्री का वो एन टू ओ फाइव है, that is not boron nitride. Boron nitride में तो नाइट्राइड है, तो नाइट्राइड हमेशा हाइड्रोजन जो एन पे माइनस थ्री है वो हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेगा, जो बोरोन पर प्लस थ्री है वो ओ एच वाला पार्ट एक्सेप्ट करेगा वाटर से और एच थ्री बी ओ थ्री बनाएगा, राइट। तो आपको कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही समझ समझ करके प्यार प्यार से कर सकते हैं सारा काम। फिर से असर्शन है boron acid is, boric acid is a weak acid, बिल्कुल बोरिक एसिड वीक एसिड है। जितने भी स्ट्रॉन्ग एसिड्स हैं वो स्ट्रॉन्ग एसिड में देखो सेवन स्ट्रॉन्ग एसिड्स इनऑर्गेनिक के कौन कौन से, H C L, H B R, H I, H N O three, H two S O four, H C L O four, और छः स्ट्रॉन्ग एसिड बोला ना, अच्छा सात बोल दिया, छः स्ट्रॉन्ग एसिड ध्यान में रखना। उसके बाद एच सी एल ओ फोर के अलावा आप बाकी भी दूसरे ले सकते हैं, बट ये छः हैं जो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड्स के रूप में। आप अभी आपने एसिडिटी का ज्ञान नहीं लिया इलेवेंथ में, तो ट्वेल्थ में जीओसी जो, या फिर आपने इलेवेंथ के जीओसी में आपने देखे ही होंगे लेक्चर में, मैंने ये सब डिस्कस किया है कि सारे इनऑर्गेनिक एसिड जो हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं। मैं यहाँ पर एक बार लिख भी दे रहा हूँ अगर चीज़ें दिमाग में नहीं चल रही हैं तो। सिक्स स्ट्रॉन्ग एसिड्स जो सबसे ज़्यादा एसिडिटी में आते हैं वो इनऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं। ऑर्गेनिक एसिड्स अक्सर वीक होते हैं क्योंकि कार्बन चेन जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं बनने देती, आसानी से हाइड्रोजन को रिलीज नहीं होने देती। तो स्ट्रॉन्ग एसिड जो है छः, उसमें H I, H B R, H C L decreasing order में, हैलोजन एसिड्स, फिर H N O three, H two S O four, सबसे ज़्यादा एसिडिक है एच सी एल ओ फोर, जिसकी पी के वैल्यू माइनस टेन होती है, minus nine, minus eight, minus seven, और ये माइनस टू, माइनस वन के अराउंड होते हैं ये दोनों। तो सबसे स्ट्रॉन्ग, फिर ये स्ट्रॉन्ग, सबसे कमजोर ये दोनों। उनमें भी एच टू एस ओ फोर और एच एन ओ थ्री को मिक्स करेंगे तो H two S O four acid के रूप में बिहेव करेगा। ओके, तो बोरिक एसिड वैसे भी बोरोन का है और बोरिक एसिड अपना H प्लस कभी रिलीज नहीं करता, वाटर का H प्लस रिलीज करता है। लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन करेगा, पहले वाटर को कैच करेगा। आपने देखा था ना पीछे यहाँ पर क्या हो रहा था, देखो यहाँ पर क्या हो रहा था, वाटर, देखो ना तो इसने अपना ये वाला H प्लस रिलीज किया, अपने सारे H प्लस को पकड़ के रखा हुआ है इसने, H2O को जोड़ा लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन से और H2O का H प्लस रिलीज किया। यहां जो H2O, यहां जो H प्लस है वो H2O का H प्लस है, वो H2O का H प्लस है, वो एच थ्री बी ओ थ्री का H प्लस नहीं है जो बाहर रिलीज हुआ है, वो H2O का है। H2O से OH को रख लिया और H प्लस को रिलीज करवा दिया। तो बोरिक एसिड बहुत ही पॉलिटिकल एसिड है, अपना कुछ नहीं खर्च करता है, खर्च करवा लेता है वाटर का।
और बिहेव ऐसे करता है जैसे कि वो एसिड है। तो बोरिक एसिड वीक एसिड है, करेक्ट है। Boric acid is not able to release H plus on its own, it receives OH minus ion from water, releases H plus. Same वही बात लिख दी गई है, तो option A will be correct answer, ठीक है। Now this is structure of borax. Borax के रिएक्शन अभी आप देख ही रहोगे कि बोरोन वाला पार्ट जो है काफी लंबा चला है। इनफैक्ट के पूरे बोरोन के ग्रुप में बोरोन की ही बातचीत मेनली हो रही होती है, बाकियों को मौका ही नहीं मिलता ज़्यादा कुछ शो ऑफ करने का या डिस्कस करने का। कार्बन वाले ग्रुप में जाएं तो कुछ खास बातें नहीं, मोटी मोटी बातें हो रही हो रही होती हैं और रिएक्शन कुछ खास है नहीं। तो जितने रिएक्शंस आपने पूरे के पूरे p block में, class 11 के p block में पढ़ने हैं, वो बेसिकली बोरोन के ही पढ़ने हैं। और ये सब चीज़ें बहुत अच्छी हैं, मतलब ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है, बट आप जब एनसीईआरटी देखेंगे या फिर आप दूसरों के मुंह से सुनेंगे तो बहुत कुछ पढ़ना है। उन्होंने कभी खुद नहीं पढ़ा हुआ है, लेकिन अफवाहें फैलाने में वो बहुत आगे होते हैं। बहुत पढ़ना है, बहुत पढ़ना है। हाँ तो पढ़ना है तो सच में पढ़ना है, पढ़ना तो पड़ेगा। आप चाहते भी हैं कि बहुत अच्छे कॉलेज में जाएं, अच्छे एग्ज़ाम को पास करें, टशन दिखाएं लोगों के सामने एकदम। आप चाहते भी हैं प्राउड फील करना, तो प्राउड फील करने वाली चीज़ें इतनी आसानी से तो नहीं आती ना, पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन मिथ के साथ नहीं, सच्चाई के साथ। सच्चाई ये है कि समझदारी से पढ़े तो चीज़ें बहुत जल्दी हो जाती हैं इनऑर्गेनिक में, टू the point, और जो ज़रूरी चीज़ें हैं उन पर फोकस्ड रहें। तो आप सोचो ना, आप बहुत लंबी लंबी क्लासेस कर सकते हो, लेकिन यही दो ढाई तीन घंटे में आपको रियलाइज हो जाता है कि चीज़ें आसान हैं। Formula N A two B four O seven dot ten H two O, ये बोरक्स का फॉर्मूला है, लेकिन actually N A two B four O seven dot ten H two O इतना आसान नहीं होता। एक्चुअली इसके अंदर जो कॉम्प्लेक्स वाला पार्ट है, एट एच टू ओ मॉलिक्यूल को पहले आप बाहर निकाल लें टेन में से, जो पार्ट बच गया वो एक्चुअली कटायन और एनायन के फॉर्म में ऐसे डिवाइडेड होता है। बेसिकली बोरक्स के अंदर B four O five O H whole four two minus वाला पार्ट होता है, जो कि दो एन ए प्लस के साथ, दो एन ए प्लस के साथ ऐसे आयनिकली बॉन्डेड होता है, ठीक है, हाँ ऐसे। अब जरा देखो, इस बी फोर ओ फाइव में ओ एच फोर क्यों दिखाया गया है? क्योंकि चार बोरोन के साथ चार ओ एच जुड़े रहते हैं, तो चार बोरोन के साथ चार ओ एच जुड़े हुए और सारे बोरोन आपस में भी जुड़े हुए हैं, तो चार ऑक्सीजन भी वहां खर्च हो गए। एक ऑक्सीजन एक्स्ट्रा दो बोरोन को जोड़ रहा होता है, जिस वजह से यह पांचवा बीओबी बॉन्ड दिखाई देता है। चार बीओबी बॉन्ड तो थे ही, पांचवा बीओबी बॉन्ड भी दिखाई देता है। जो पांचवा बीओबी बॉन्ड दिखाई देता है वो पांचवा बीओबी बॉन्ड जो है वो एक्चुअली ये ओ फाइव बना रहा है। चार बोरोन, पांच O five, then O H, जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो हर चार बोरोन के ऊपर है। सो दैट इज वाई ये फॉर्मूला जस्टिफाई हो जाता है। अब दो निगेटिव को जस्टिफाई करना है तो हर जगह बोरोन ने तीन तीन बॉन्ड बनाए हुए हैं तो वहां पर एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, लेकिन जैसे ही चार बॉन्ड बनाएगा बोरोन उस पर एक्स्ट्रा निगेटिव चार्ज आएगा, क्योंकि वो चौथा बॉन्ड बनेगा ही एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन से। तो चूंकि चार बॉन्ड और चार बॉन्ड है तो यहाँ पर दो एक्स्ट्रा निगेटिव हैं, दो निगेटिव को बैलेंस करने के लिए दो सोडियम है। दैट्स इट, स्ट्रक्चर हो गया डन। इसमें पूछा जाए तो बीओबी बॉन्ड पांच है, दो बोरोन sp3 है, दो बोरोन sp2 है, तीन बॉन्ड्स वाले जो है वो sp2 हो जाएंगे, चार बॉन्ड वाले sp3 हो जाएंगे। अगर बोरक्स के रिएक्शन की बात करें तो कोई भी बोरोन का कंपाउंड हो वाटर में डालिए एच थ्री बी ओ थ्री तो बनेगा, अब सोडियम है तो साथ में NaOH बन जाएगा। ये जो सॉल्यूशन होता है ये बफर के रूप में भी यूज किया जाता है, बोरक्स का बफर। अगर आप हीटिंग करेंगे तो पहले वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बाहर निकलेगा, जो N A two B four O seven वाला पार्ट है बाद में वो मेटाबोरेट बनाएगा और बी टू ओ थ्री बनाएगा। मेटाबोरेट के साथ जो है वो बोरक्स बीट टेस्ट किया जाता है, उसकी भी लिस्ट मैंने आगे बना दी है। अगर आप N A two B four O seven में स्पेशली NaOH डालेंगे तो मेटाबोरेट ज़्यादा दिखाई देगा, जो बोरिक एसिड भी होता है वो मेटाबोरेट में कन्वर्ट हो जाता है बेस की वजह से। रिएक्शन ऐसे ही होने वाला है, आप करके देख लो। सारे के सारे एसिडिक हाइड्रोजन को हटाने का काम कौन करेगा, NaOH, तो फिर मेटाबोरेट ही बन जाएगा। ये दोनों रिएक्शन एनसीईआरटी में है, ये वाला एनसीईआरटी ने इतना फोकस नहीं किया है। अब बी टू ओ थ्री की बात करें स्पेशली तो mostly colour colours of beads are asked in the oxidising flame. अच्छा, यहां पर मैं स्पेशली बता दूं कि ये ना बोरक्स बीड टेस्ट का जो लिस्ट बनाया हुआ है उसमें हम बी ओ टू माइनस की बात करें तो बेटर होगा। N A B O two के साथ ये बोरक्स बीड टेस्ट होता है जिसमें कि बेसिकली NaBO2 और बी टू ओ थ्री दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो मैं इसे ना लिख दूं यहाँ पर कि NaBO2 और बी टू ओ थ्री दोनों हैं, तो वही बी ओ टू माइनस वाला पार्ट जो है आपको बेसिकली दिखाई दे रहा है यहाँ पर सारे अलग अलग स्पेसीज के साथ मेटाबोरेट बनाते हुए। तो मेटाबोरेट जब बन रहा है तो आपको लग रहा होगा कि ढेर सारे कलर है, मुझको याद रखने होंगे, लेकिन सारे कलर वही कॉमन टाइप के हैं। क्रोमियम का वही ग्रीन कलर सबसे कॉमन है, मैंगनीज का वही वायलेट कलर के एम फोर के रूप में जो आप जानते हैं वही कॉमन कलर्स दिखाई दे रहे हैं। कोबाल्ट का ब्लू और पिंक दिखाई देता है, और निकल की बात करें तो वो थोड़ा सा डिफरेंट है आपके लिए। निकल के कलर्स थोड़े से आपको वेरिएबल दिखाई देंगे दूसरे सॉल्ट के रूप में, बट वैसे क्रोमियम, मैग्नीज, कोबाल्ट वगैरह तंग नहीं करेंगे। कॉपर भी तंग नहीं करने वाला, वही ब्लू कलर जो आपको फेमस उसके कलर्स दिखाई देते हैं वही सब कलर्स है, कुछ बहुत अलग कलर नहीं है। जो ज़्यादा पूछे जाते हैं, जो ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम वाले ज़्यादा पूछे जाते हैं, उन्हीं को हमने यहाँ पर रखा है। वैसे जब एग्जाम पास आ जाए तो एनसीईआरटी लैब मैनुअल से ज़रूर एक दो बार पढ़ लेना चाहिए बोरक्स बीट टेस्ट, क्योंकि वो इस बार भी पूछा गया है। हालांकि इस बार तो आप इसी लिस्ट से उठा करके आंसर कर सकते हैं, बट फिर भी लैब मैनुअल वाला पार्ट पहले एक बार पढ़ लेना चाहिए। अच्छा, when borax is dissolved in water, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? हमने अभी जस्ट पीछे देखा था, बोरक्स को डिसॉल्व करेंगे वाटर में तो बी ओ एच होल थ्री तो बन ही जाएगा, लेकिन B O H whole three के साथ साथ अगर एक्स्ट्रा वाटर है तो B O H whole four minus भी दिखाई देगा, राइट। पीछे देखा था जस्ट हमने, एच प्लस रिलीज कर देता है वाटर से। When borax is heated with cobalt oxide and platinum loop, blue color bead formed is largely due to, तो कोबाल्ट का मेटाबोरेट बन जाएगा, पीछे देखा था जस्ट बी ओ टू वाला पार्ट है जो कि मेटाबोरेट और वही बोरक्स बीड टेस्ट में मेनली कंपाउंड बनाने के काम आता है। बी ओ टू माइनस है ना, तो वो बी ओ टू माइनस जो है वो इलेक्ट्रॉन डोनर के रूप में सारे जितने भी लुईस एसिड्स हैं, जो, जो भी मेटल, हेवी मेटल्स जो भी होते हैं, डी ब्लॉक के मेटल्स होते हैं, वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, पॉजिटिव चार्ज है तो ऑलरेडी वो लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन बड़ा स्ट्रॉन्ग होगा। फिर आगे अगर बोरोन हाइड्राइड्स की बातचीत करें, बी टू एस सिक्स की बातचीत करें, यहां पर एक तरह से आप समझो कि हमारे पूरे p block का जो रिएक्शन वाला पार्ट है वो एक तरह से मोटा मोटा 90% खत्म हो जाएगा। जो कार्बन वाला पार्ट है उसमें कुछ कुछ रिएक्शन है जो जानने हैं। अब बी टू एस सिक्स वगैरह कैसे बनाते हैं, तो आप देख रहे हो कि बोरोन का हाईलाइट, हैलाइड लिया है और हाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाया है। तो अगर क्लास ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक आपको पता होती तो चीजें बहुत ईजी हो जाती हैं, अभी भी ईजी है, बट क्लास ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक पढ़ने के बाद तो ये चीज़ बहुत हलवा लगेगी। हलवा अभी भी है, मैं हलवा बना दे रहा हूँ, मैं रिलेट इसलिए करवा रहा हूँ कि क्लास ट्वेल्थ पढ़ने के बाद एक बार जब आप रिवाइज करोगे तो मेरी इस बात को याद रखना कि अच्छा उसके बाद बहुत इजीली समझ में आता है, तो चीज़ें और भी आसान ही होती है क्लास ट्वेल्थ में जाकर के। L I L H four ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कहलाता है, और जितने भी हाइड्राइड नाम के स्पेशीज है सबके अंदर एच माइनस स्पेशीज प्रेजेंट होता है, यही एक्चुअली हाइड्राइड होता है। ये स्पेशीज अनस्टेबल है और ये आसानी से इलेक्ट्रॉन बोरोन को देने की कोशिश करेगा। इनफैक्ट जब ये बोरोन के वैकेंट ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन देने जाएगा तो इलेक्ट्रॉन लेने का काम एक्चुअली कौन कर लेगा? <laughs> ये कर लेगा। तो बेसिकली यहां पर बड़ी अच्छी सी प्यारी सी पॉलिटिक्स होगी। फ्लोरीन क्या बोलेगा कि बोरोन तुम हाइड्रोजन के साथ हो जाओ, मुझे तो, मेरा तो सबसे पहला प्यार मेटल से, मेरा पहला प्यार तो मेटल होता है, दूसरा प्यार हाइड्रोजन है, बट अगर इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है तो ना तो मैं मेटल से बातें करूंगा ना हाइड्रोजन से बातें करूंगा। मेटल से भी पहला प्यार मेरा इसलिए है क्योंकि मेटल से इलेक्ट्रॉन आसानी से मिलता है। जब मुझे फ्री इलेक्ट्रॉन मिल ही रहा है ये वाला, तो मैं क्यों सोचूं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, वो फ्री इलेक्ट्रॉन मुझे दे दो, तुम हाइड्रोजन के साथ हो जाओ। तो फ्लोरीन बाहर निकल गया प्यार से, एंड ऑब्वियसली अगर ब्रोइन, अ, फ्लोरीन बाहर निकला है तो एफ माइनस के रूप में रहने के बजाय वो अपने न्यूट्रल स्टेट को पसंद करेगा, एच एफ के रूप में बाहर निकल जाएगा। तो कहानी ऐसी है कि भाई जो फ्लोरीन है उसको रिप्लेस करने का काम किसने किया? हाइड्राइड ने। और जो बी एच थ्री है, ये बी एच थ्री चूंकि बोरोन को सिक्स इलेक्ट्रॉन स्पेसीज बनाता है तो वो बी एच थ्री अपने आपको डाइमराइज करके बी टू एच सिक्स में कन्वर्ट कर लेता है। अब जितने भी हाइड्राइड थे वो तो चले गए इसके पास, बोरोन के पास। जो एक्स्ट्रा हाइड्रोजन होता वो एच एफ बना लेता, लेकिन एक्स्ट्रा हाइड्रोजन नहीं है तो ऑब्वियसली फ्लोरीन का जो सहारा होगा न्यूट्रलाइजेशन के लिए वो कौन होने वाला है? जितने भी मेटल्स आपको दिखाई दे रहे हैं वही। तो एल I F और एल एफ थ्री क्यों बनते हुए दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि भाई कोई हाइड्रोजन बचा नहीं तो फ्लोरीन को कौन सहारा देगा? मेटल्स ही देंगे। पहला प्यार भी मेटल्स होते हैं, लेकिन एक्चुअली पहला प्यार की, पहले प्यार की सच्चाई आज पता चली कि एक्चुअली फ्लोरीन जो है वो पहले प्यार जो चिल्लाता रहता है कि पहला प्यार जो मेरा मेटल है, मेटल है, एक्चुअली पहला प्यार मेटल नहीं, मेटल के इलेक्ट्रॉन से प्यार होता है उसको, है ना। कपटी, कपटी मतलब देख रहे हैं प्यार के पीछे राज कुछ और है। तो B two S six, L I F, L F three ये प्रोड्यूस क्यों हुए? सारे हाइड्रोजन जो है वो बोरोन के पास चले गए। फ्लोरी, फ्लोरीन ने बोरोन को बहला फुसला लिया कि भाई मैं तो चला, तू हाइड्रोजन के साथ चला जा, जो इलेक्ट्रॉन है मैं रखूंगा। इलेक्ट्रॉन ले लिया और सारे के सारे मेटल्स जो है अब उसको न्यूट्रलाइज कर रहे हैं, तो एल I F और एल एफ थ्री बन रहा है। इसीलिए कुछ इसी तरह की कहानी आप आगे भी बनते हुए देखेंगे। N A B H four भी वैसा ही एक हाइड्राइड है, और ये जो हाइड्राइड है, ये हाइड्राइड जब रिलीज होगा तो यहां पर बोरोन के पास आप देखना जितने भी बी एच थ्री होते हैं वो सारे के सारे एच माइनस के साथ कंबाइन करके क्या बनाते हैं, बी एच फोर माइनस। आप अगर इस बी एच फोर माइनस के साथ एन ए प्लस को देख रहे हैं तो जब तक एन ए प्लस है, बी एच फोर माइनस है, कोई भी रिएक्टिव स्पेसीज नहीं है, तब तक तो ये स्टेबल है। लेकिन जैसे कोई रिएक्टिव स्पेसीज आया, अब इस रिएक्टिव स्पेसीज के तरफ इस दूसरे रिएक्टिव स्पेसीज का झुकाव होगा। बी एच फोर माइनस में जो रिएक्टिव पार्ट है वो है कौन सा, एच माइनस है। तो आयोडीन एक ऐसा स्पेसीज है जो कि हैलोजन है, इलेक्ट्रॉन ले सकता है, और हाइड्राइड जो अनस्टेबल है और इलेक्ट्रॉन देना ही चाहता है एनी टाइम कि भाई मेरे से इलेक्ट्रॉन ले लो, मैं बहुत अनस्टेबल स्टेट में। आपको पता है एच माइनस का जो साइज है वो सी एल माइनस से भी बड़ा होता है, काफी अनस्टेबल स्पेसीज है। जब मौका मिलेगा तब हाइड्राइड इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश करता है सामने वाले स्पेसीज को। अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट, बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, तो बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट तो बड़ी आसानी से किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, दे दिया इलेक्ट्रॉन, एन ए आई बना दिया। जो भी हाइड्रोजन बच गया वो एच टू के रूप में निकला, और अदरवाइज जो बी एच थ्री बचा था वो अपने आप को डाइमराइज करके किस में कन्वर्ट कर लेगा, बी टू एच सिक्स में। तो जैसे ही आपने N A B H four type के जो भी रिड्यूसिंग एजेंट है उनको किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्शन करवाया, बी टू एच सिक्स बनकर तैयार। इलेक्ट्रॉन निकाल दे बस यहां से, जो भी H minus था जब ये अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा यही बनाएगा ना। और एक से ज्यादा जैसे ही हाइड्रोजन एटम होंगे वो क्या बना लेंगे, H2 बना लेंगे। ये सारे इलेक्ट्रॉन किसके पास चले गए, हैलोजन के पास चले गए। हैलोजन ने क्या बना लिया, आई माइनस। उस आई माइनस को बैलेंस किसने कर दिया, जो Na plus था। सारी चीजें सेट हो गई। तो आप खुद ही से प्रिडिक्ट कर सकते हैं इसी तरह से सोच सोच करके। फिर से देखिए B F three N H, पीछे एक रिएक्शन देखा था जिसमें एन एच नहीं था, L I L H four था। एन एच भी हाइड्राइड है, फिर से वही कहानी चलेगी, H minus जाएगा, इलेक्ट्रॉन देने जाएगा बोरोन के वैकेंट ऑर्बिटल में, फ्लोरीन ले लेगा, फ्लोरीन F minus बनाएगा और Na plus के साथ न्यूट्रलाइज हो जाएगा। बोरोन को बहला फुसला के क्या दे देंगे, हाइड्रोजन, और वो बी एच थ्री क्या करेगा, खुद को डायमराइज करके क्या बना लेगा, बी टू एच सिक्स। वही आप देख रहे हैं बनते हुए, B two H six and N F, खत्म। ये कहानी है, समझ गए। Diborane is a colorless, highly toxic gas with a boiling point of 180 Kelvin. Diborane catches fire spontaneously upon exposure to air. Boron का हाइड्राइड है, बी टू एच सिक्स से हाइड्रोजन भरे पड़े हैं। जहां कहीं पर भी ऑक्सीजन ज्यादा होता है जिस किसी भी कंपाउंड में, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। जहां पर हाइड्रोजन ज्यादा होंगे वो रिड्यूसिंग एजेंट होगा, हाइड्रोजन प्रोड्यूसिंग स्पीशीज होगा, और हाइड्रोजन बड़ी आसानी से ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो ऑब्वियसली काफ़ी एक्सोथर्मिक प्रोसेस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी हाइड्राइड का जब रिएक्शन होगा मॉइस्चर के साथ, किसी भी एक्स्ट्रा हाइड्रोजन कंटेनिंग जैसे कि बोरोन हाइड्राइड है, बी टू एच सिक्स है, अगर ये कंबशन में जाता है तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज करेगा। एक तो बी टू ओ थ्री जैसा स्टेबल स्पेसीज बन रहा है और साथ में हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन है, तो दोनों ही चीज़ें बहुत ही फेवरेबल है, बहुत ही स्पॉन्टेनियस होगा। दैट इज वाई कि बी टू एच सिक्स को हम एज अ रॉकेट फ्यूल भी यूज़ करते हैं। फिर बी टू एच सिक्स के सारे जितने भी रिएक्शन जीरो से लेकर के ऊपर तक एडवांस तक हो सकते हैं, एक साथ लिस्ट आउट कर दिए हैं। आप देख रहे होंगे ऑक्सीडेशन है तो बी टू ओ थ्री है, वाटर है तो बी ओ एच होल थ्री है, बेस है तो बोरेट है, सोडियम बोरेट है। नाइट्रोजन के जितने भी कंपाउंड होंगे उनके साथ जो है वो एसिड बेस का कॉम्प्लेक्स बनाएगा। एन एच थ्री अगर एक्सेस हुआ तो कॉम्प्लेक्स बनाने का तरीका थोड़ा चेंज हो जाता है। अगर एनसीईआरटी के हिसाब से चलें तो एन एच थ्री जब एक्सेस होगा और हीटिंग भी हाई होगी तो हमें बोरोनाइट्राइड बनते हुए दिखाई देगा। अगर वन इज टू टू वाला रेशियो देंगे तो इनऑर्गेनिक बेंजीन बनते हुए दिखाई देगा। इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, स्पेशली मैं जहाँ जहाँ पर मार्क कर रहा हूँ वो आपने कई सारी चीज़ें तो देख ली, अब ये तो इंपॉर्टेंट है ही है और इजी भी है, और ये दोनों जो है वो इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बोरोनाइट्राइड और इनऑर्गेनिक बेंजीन बनाए, तो इतना तो ज़रूर कर लेना, बाकी को आप छोड़ भी दो तो कोई बात नहीं है। हैलोजेंस के साथ रिएक्शन कराएंगे तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं बी सी एल थ्री वगैरह बनते हुए।
एंड, uh, A L C L three वगैरह के साथ रिएक्शन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल मैंने लिख दिया है कि भाई देखो अगर आप A L C L three वगैरह के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो आपको हाइड्रोजन गैस वगैरह रिलीज करते हुए दिखाई देगी, बट आप जहां जहां मैंने स्टार मार्क नहीं किया आप उनको चिल वे में छोड़ सकते हैं। और ये सब या तो वो बहुत कॉमन है या फिर इंपॉर्टेंट नहीं है। कार्बन मोनोक्साइड वगैरह जो है वो ऐसे स्पेसीज है जहां पर के ऑक्सीजन है और लोन पेयर प्रेजेंट है, तो Lewis base, Lewis acid base complex बनने वाला है। तो ऐसे सारी जगह पे लुईस एसिड बेस कॉम्प्लेक्स आप जैसे आपने एन एच थ्री और नाइट्रोजन के जितने भी कंपाउंड थे उनके साथ देखा ना लुईस एसिड बेस कॉम्प्लेक्स बनते हुए, वैसे जितने भी ऑक्सीजन वाले हैं उन सबके साथ आप लुईस एसिड बेस कॉम्प्लेक्स वगैरह बनते हुए देख रहे हैं। या जैसे सी एच थ्री ओ एच है, सॉल्वेंट का भी काम करता है, जैसे एच टू ओ काम करता है, तो जैसे आप एच टू ओ में डालते हैं और B O H whole three बनते हुए देखते हैं, वैसे यहां पर आपने इथेनॉल के साथ, मिथेनॉल के साथ क्या देखना है, आपने ये चीज बनते हुए देखना है, एल्कोक्सी वाला पार्ट आकर के जुड़ते हुए देखना है, जैसे ओ एच वाला पार्ट वाटर से आकर के जुड़ता है। बट ये सारी चीजें अभी इलेवेंथ के हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्वेल्थ में अपने आप ये सारी चीजें जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आ रही होंगी तो वो चीजें अपने आप दिमाग में चली जाएंगी, ज्यादा टेंशन नहीं लेना। टेंशन किनका लेना, जिनको स्टार मार्क कर दिया उनका तो वो तो छो-, छोड़े से तीन चार है बस हलवा। बट एक साथ क्यों लिख दिया, क्योंकि अब ये सारी उम्र के लिए आपका यही नोट्स हो गया, आपको किसी और जगह आपको कुछ भी जाकर के देखने की जरूरत नहीं है, जेईई मेन हो चाहे जेईई एडवांस हो, चुपचाप इसी नोट्स को यूज करना है हमेशा हमेशा के लिए बस। फिर बी टू एस सिक्स का स्ट्रक्चर बहुत फेमस है, तो आते हैं बी टू एस सिक्स के स्ट्रक्चर का डिस्कशन करते हैं। हालांकि मैंने इसका मोटा मोटा डिस्कशन पहले ए एल टू सी एल सिक्स के टाइम पर ही कर दिया कि एक्चुअली बी टू एस सिक्स वाले स्ट्रक्चर में हमें three centre two electron bonds दिखाई देते हैं, क्योंकि यहां पर कोई भी ब्रिजिंग एटम लोन पेयर वाला नहीं है। तो यहां पर कितने three centre two electron bonds हैं, एक ऊपर एक नीचे। कितने हाइड्रोजन एटम है जो कि सेम प्लेन में है, चार, उनको हम मार्क कर लेते हैं येलो से, ढाड़ा ढाड़ा ढाड़ा, सारे कॉर्नर वाले और सेम प्लेन वाले। तो सेम प्लेन की बातचीत करें तो चार बी एच बॉन्ड्स हैं जो सेम प्लेन में पाए जाते हैं और दो हैं जो कि आपको परपेंडिकुलर प्लेन में पाए जा रहे हैं, और वही है थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले, थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले। Okay, next, boron atom in diborane is sp3 hybridized, बिल्कुल। बिहेवियर कैसा होगा, चार सिग्मा बॉन्ड के जैसा, तो sp3 hybridized होगा। Two bridged hydrogen atoms are in a plane perpendicular to the rest of the molecule, सही है, बनाना बॉन्ड वाले, ब्रिज बॉन्ड वाले। Terminal BH bonds are the shorter than bridged bonds, भाई ये वाले बॉन्ड्स तो बड़े ही होंगे ना, तीन न्यूक्लियस हैं, दो इलेक्ट्रॉन हैं, ज्यादा बड़े होंगे, बट तीन न्यूक्लियस की वजह से ज्यादा स्ट्रांग होंगे। ये नॉर्मल बॉन्ड्स नहीं है, नॉर्मल बॉन्ड्स में क्या होता है, बॉन्ड लेंथ बड़ा तो बॉन्ड कमजोर, बट ये नॉर्मल बॉन्ड है ही नहीं, ये बनाना बॉन्ड है, ब्रिज बॉन्ड है, तीन तीन एटम्स हैं उस बॉन्ड में, तो तीन एटम्स की वजह से, तीन न्यूक्लियस की वजह से ज्यादा स्ट्रांग है। नॉर्मल बॉन्ड नहीं, नॉर्मल बॉन्ड में क्या होता है, बॉन्ड लेंथ बड़ा तो बॉन्ड की स्ट्रेंथ कम, ये नॉर्मल बॉन्ड नहीं है, ब्रिज बॉन्ड है। ब्रिज बॉन्ड में बॉन्ड लेंथ बड़ी होने के बावजूद वो स्ट्रांग बॉन्ड होगा क्योंकि वहां पर न्यूक्लियस ज्यादा है।
The bridge hydrogen is connected with two boron atoms, three center two electron bonds, also known as banana bond. Two bridge atoms, two bridge hydrogen atoms are in a different environment from the other four. सही है, सेम टाइप की बातें बार बार हो रही हैं। आगे आते हैं, रिएक्शन पूछे गए तो हाइड्राइड निकलेगा और क्या बना लेगा, B S three, B S three क्या बना लेगा, बी टू एस सिक्स। हलवा पूरी कचौड़ी, इतना आसान। In diborane the two H B H angles are nearly, अभी जस्ट पीछे देखा था, देखो कुछ एंगल्स तो बहुत अजीब हैं, है ना, कुछ एंगल्स तो बहुत अजीब है। देखो two B H H B H angles की बातचीत की गई है। कुछ एंगल्स बहुत अजीब क्यों हैं, क्योंकि जरूरत से ज्यादा ही उठा उठा करके दे दिए गए हैं, अजीब से एंगल्स दे दिए गए हैं। अजीब से का मतलब 150 180 ऐसे बॉन्ड एंगल तो नहीं होते भाई, 180 तो मतलब स्टेट वो लीनियर हो जाएगा, तो ऐसा तो कुछ देखा नहीं हमने, लीनियर तो हो ही नहीं सकता अगर हम बात कर रहे हैं बी टू एच सिक्स के। अब उसके बाद दो ही एंगल बचे हैं, सिक्सटी वन ट्वेंटी वाले और ये नाइनटी सेवन वन ट्वेंटी वाले, जिसमें 60 हाईली अनस्टेबल कंडीशन होगी, जो कि पी फोर वगैरह में होता है, जिसकी वजह से वो हाईली रिएक्टिव होते हैं। तो वो चीज़ वैसी कोई अनयूजुअल चीज़ तो हमने स्ट्रक्चर में देखी नहीं, नहीं तो हम पहले ही पढ़ लेते उसको, इतनी हाईली अनयूजुअल चीज़ होती जैसे ब्रिज बॉन्ड टाइप का, तो वो हम ज़रूर पक्का टच करते। मोटी मोटी ठीक ठाक चीज़ें चल रही थी, जिस वजह से हमने ज़्यादा टेंशन नहीं ली, है ना। बट 97 भी अपने आप में भैया यूनिक बॉन्ड एंगल है, ऐसा नहीं है। बट 60 इज समथिंग के भाई वो हाईली अनस्टेबल कंडीशंस होती है, जैसे व्हाइट फास्फोरस पता है आपको कि हाईली रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप ना एलिमिनेट करके बड़ी आसानी से कर सकते हैं। जहां तक मुझको याद है ये क्वेश्चन जो आपके जेईई मेन वाला ही है, प्रीवियस ईयर वाला है। फिर ये जो पीछे आपको बताया था उसको समराइज कर दिया है, बी टू एस सिक्स का एक्सेस एन एच थ्री के साथ सिंपल कॉम्प्लेक्स हो जाता है। अगर one B two S six two N S three one S two two वाला होगा तो फिर वो इनऑर्गेनिक बेंजीन बन जाएगा, और अगर एक्सेस एन एच थ्री होगा हाई टेम्परेचर पे तो बोरोन नाइट्राइड बन जाएगा, ऐसे कर लो। फिर एक रिएक्शन वाला क्वेश्चन है जिसमें कि ट्रू फॉल्स पूछा गया है। तो अगर रिएक्शन वाला क्वेश्चन है और आपसे पूछा गया कि ट्रू फॉल्स बताओ, तो अपने ज्ञान का यूज करते हुए काम कर लीजिए। S three B O three heat करेंगे, H B O two H two निकल जाएगा, फर्दर हीटिंग करेंगे तो बी टू ओ थ्री। पहला वाला तो ट्रू है, तो वैसे ऑप्शन को छाट दीजिए जो कि ट्रू नहीं है। ऑप्शन निकलते जा रहे हैं। बोरेक्स को वाटर में डालेंगे तो H three B O three N O N O H दोनों बनेगा। साफ दिख रहा है कि हम इसके बारे में थोड़ा सोच सकते हैं, भाई एन ए ओ एच और H three B O three दोनों दिखाया है, और अगर हमने एच सी एल डाल दिया तो साफ दिख रहा है कि उस एन ए ओ एच को न्यूट्रलाइज कर दिया है, करेक्ट। तो ऐसे ऑप्शन ढूंढने की कोशिश करते हैं जहां पर इन सब चीजों को कैच किया गया है, इन सब चीजों में कुछ कुछ जो भी गलतियां उनको पकड़ने की कोशिश करते हैं। मुझे तो लगता है कि दो जो मैंने अभी पढ़े हैं आपने उसी से कैच कर लिया, आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत है नहीं, राइट। जरा देखिएगा ये वाला और दूसरा वाला, ये जो ट्रू और ट्रू का कॉम्बिनेशन आपको दो ही जगह दिखाई दे रहा है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। इससे आपको ये दोनों ऑप्शन निकल गए, इसको तो पहले ही निकाल दिया था हमने, ये भी निकल गया। अब अब इसके बाद कोलेमेनाइट क्या होता है, तो C A two B six O eleven होता है। अब कोई भी ऐसा कंपाउंड जहां पर के बोरोन प्रेजेंट हो अगर मैं उसको सॉल्यूशन में डालूंगा तो या तो एच थ्री बी ओ थ्री बनेगा या फिर एच थ्री बी ओ थ्री का डेरिवेटिव बनेगा। अब है तो ये कैल्शियम का कंपाउंड और साथ में आपने बेस डाला हुआ है, तो एक जगह याद है एच थ्री बी ओ थ्री का रिएक्शन बेस के साथ करा करके बोरेट बनाया था, जिससे समझ में आ गया कि वही आंसर होगा। यहां बस गड़बड़ क्या किया है कि बोरक्स और एच टू ओ दोनों रहता है ना, तो हमें पता होता है कि सारा का सारा वाटर कंज्यूम हो जाता है, तो अननेसेसरी वाटर को बाहर में दिखाना सही बात है नहीं। और ऐसा हमारे पास ऑप्शन बनाया हुआ है और चारों के चारों को उसने ट्रू नहीं दिखाया है, तो मैं कहीं ना कहीं तो गलती ढूंढूंगा ना। तो बाकी तो सब सही है, लेकिन इस वाले में एक गलती दिख रही है जिसको कि हम कैरी ऑन क्यों करें, तो इस वजह से ऑप्शन को एलिमिनेट करना समझदारी है, और ऑप्शन दिया भी नहीं वैसा तो। Borazine, also known as inorganic benzene, can be prepared by the reaction of the three equivalents of X with six equivalents of Y. तो अभी जस्ट पीछे हमने देखा था थ्री सिक्स यानी कि वन इस टू टू वाला, तो कौन कौन सा कंपाउंड था वो बी टू एस सिक्स और एन एच थ्री था, जिसको कि आप बना सकते हैं ऐसे थ्री इस टू सिक्स, मतलब उस तरह से रिएक्शन हो रहा है, बट वो फाइनली शॉर्टकट तो उसका वन इस टू टू वाला है, राइट। अब आते हैं ग्रुप फोर्टीन वाले पे, तो मेन काम तो हमारा वैसे हो चुका है, बट यार स्टिल पढ़ना तो है ही है, अच्छी चीज़ें तो देखनी है। रिएक्शन वाला पार्ट हो गया है, आ, आपको इतना ही करना होता है मेनली रिएक्शंस में, तो खुश हो जाइए। वापस हम जब ग्रुप फोर्टीन स्टार्ट करेंगे तो उसी तरह से जैसे हमने ग्रुप थर्टीन में क्या किया था, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को मार्क आउट किया था, वैसे ही मार्क करना है यहाँ पर। तो अगर हम मार्क करना शुरू करें तो पहले हम चलेंगे एटॉमिक रेडियस, और एटॉमिक रेडियस में कुछ अगर अजीब दिखाई दे रहा है तो उसको वॉच करते हैं, देखते हैं कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हल्का सा देख रहे हैं डी ऑर्बिटल का कॉन्ट्रैक्शन, वहां पर गैलियम और एल्यूमिनियम में डिफरेंस क्रिएट करता था, गैलियम का नीचे हो जाता था, यहाँ पर नीचे तो नहीं हुआ लेकिन सिग्निफिकेंट चेंज भी नहीं हुआ है। यहाँ सिग्निफिकेंट चेंज है या नहीं है, तो डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग काम कर रही है यहाँ पर, लेकिन वैसा नहीं हुआ कुछ कि वो नीचे चला गया। हो सकता है कि इसी चीज को एल्यूमिनियम गैलियम से हटा करके इन पे फोकस करवा करके पूछा जाए, तो यहां पर भी है डी ऑर्बिटल का इफेक्ट पुअर शील्डिंग का, बट वैसा उतना खतरनाक नहीं है जैसा वहां है गैलियम वाले केस में। फिर यहां पर भी एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग का असर दिख रहा है, कोई सिग्निफिकेंट गैप नहीं है, तो एफ ऑर्बिटल का पुअर कॉन्ट्रैक्शन, पुअर शील्डिंग है वहां पर भी। बट एक चीज तो है कि अजीब नहीं हुआ जैसे गैलियम एल्यूमिनियम में होता है कि गैलियम का कमी हो गया, यहां पर एटलीस्ट कुछ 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 बढ़ तो रहा है, तो ट्रेंड ब्रेक नहीं हुआ। कॉन्सेप्चुअली तो वही सब चीजें हो रही है, डी ऑर्बिटल और एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग। आयनाइजेशन एनर्जी पे कोई असर? हाँ बिल्कुल असर है ना, देखो तो जरा सा है क्या असर। Down the group value decrease कर रही है, वहां पर वैल्यू इंक्रीज की थी ना, उस हिसाब से तो यहां पर कुछ खास डिफरेंस नहीं है, वहां मतलब है ही नहीं, लगातार वैल्यू डिक्रीज ही कर रही है। तो चूंकि वहां पर जो डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग थी वो ज्यादा इफेक्टिव थी और ज्यादा बड़ा डिफरेंस दिखाई दे रहा था, उस वजह से आयनाइजेशन एनर्जी पर इफेक्ट आया था। यहां पर डिफरेंस नहीं है वैसा, तो आयनाइजेशन एनर्जी पर भी वैसा इफेक्ट नहीं है। बट एक बात तो है, वैल्यू लगातार डिक्रीज की फिर इंक्रीज कर गई है, यानी कि एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग जो है वो रिलेटिवली डी ऑर्बिटल वाले से ज्यादा दिख रही है। दैट इज वाई कि जो हमने देखा कि वैल्यू डिक्रीज करनी चाहिए थी, करनी चाहिए थी, करनी चाहिए थी, आ गड़बड़ इंक्रीज की है, यानी कि एफ ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग ने जलवा दिखाया है। और ये चीज इनफैक्ट इंपॉर्टेंट है, एस एन एंड पीबी में आयनाइजेशन एनर्जी का डिफरेंस जो है वो पूछा भी जाता है। जब पूछा जाता है तो लीजिए आप वैसे ही बताएंगे भी, ठीक है, वैसे बताएंगे भी ना, बताएंगे बिल्कुल। इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, अगर बातचीत करें इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की तो सोचना नहीं है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाला कुछ खास पॉइंट नहीं है यहाँ पर। वहां थोड़ा सा था कॉन्ट्रैक्शन के साथ रिलेट हुआ था, यहाँ पर तो लगातार वैल्यू डिक्रीज करके कांस्टेंट टाइप की हो गई है। और यही सब वजह है कि इलेक्ट्रोनिगेटिविटी से रिलेट करके चीज़ें ज़्यादा पूछते नहीं है, क्योंकि कुछ खास ऐसा कुछ एब्रप्ट सी चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। बट वहाँ मैंने खास कर दिखा दिया कि वहाँ पर डिप होता है, फिर उसके बाद लगातार वैल्यू आगे बढ़ते हुए दिखाई देती है कॉन्ट्रैक्शन की वजह से, तो वहाँ थोड़ा केयर कर लेना, बाकी सब जगह चिल कर सकते हो तुम। डेंसिटी में वैल्यू लगातार डिक्रीज करते हुए दिख रही थी, लेकिन इंक्रीज की कहाँ पर, जर्मेनियम वाले केस में, मतलब यहाँ पर शुरू में जो सिलिकॉन वाला केस है वहां पर ये इसको मैं मार्क कर दे रहा हूँ, सबसे कम डेंसिटी यहीं पर दिखाई देगी तुम्हें। और यही है जो कि बहुत ही अनयूजुअल जो चीज़ बनी वो आपसे पूछी जा सकती है, या फिर ऑर्डर तो पूछ सकते हैं, बट अनयूजुअल चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और मैंने जैसे बताया कि स्टेप बाय स्टेप चला करो, अगर तुमको ये मोटी मोटी चीज़ें ध्यान में रहने लगी तो तुमको खुद ही इंटरेस्ट आएगा और समय के साथ तुम फिर ऑर्डर वगैरह भी ध्यान में रखने लगोगे। आगे बढ़े तो लेड की डेंसिटी दिखाई दे रही है 11.34, जैसा मैंने बताया था कि देखो मरकरी की डेंसिटी के साथ अक्सर कंपेयर करते हैं इनकी डेंसिटी को, तो सबसे ज्यादा डेंसिटी पूरे के पूरे ग्रुप में किसकी दिखाई देगी, लेड की, सबसे कम किसकी दिखाई देगी, सिलिकॉन की। मेल्टिंग पॉइंट की बातचीत करें तो carbon just like boron behave कर रहा है, और अगर सबसे कम वैल्यू की बातचीत करें तो टिन की वैल्यू सबसे कम दिखाई दे रही है मेल्टिंग पॉइंट में। बॉइलिंग पॉइंट में जाएं तो सबसे कम वैल्यू पीबी की दिखाई दे रही है। टिन एंड पीबी ये दोनों अपने मेल्टिंग पॉइंट में क्लोज थे, बट स्टिल पीबी ज्यादा था, बट बॉइलिंग पॉइंट की बात आई तो पीबी की वैल्यू सबसे कम है। तो एक बार फिर से चलता है, डेंसिटी में सबसे कम कौन है, टिन, ज्यादा कौन है, लेड। मेल्टिंग पॉइंट में सबसे ज्यादा कौन है, कार्बन, सबसे कम कौन है, टिन। और अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो सबसे कम कौन दिखाई दे रहा है, लेड, राइट। डन, इतने से तो बात बन गई अपनी। नॉन मेटल के रूप में आपको कार्बन और सिलिकॉन दिखाई देंगे, इनफैक्ट के थोड़ा मेटलॉइड वाले कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और उसके बाद फिर आपको एसएन और पीबी दिखाई देगा। कॉन्फ़िगरेशन वगैरह तो हम रटते नहीं, पता ही आपको कि हम डाउन द ग्रुप जाते हैं और उसी पैटर्न पर कॉन्फ़िगरेशन लिख डालते हैं। फिर अगर बात करें ऑर्डर ऑफ रेडियाई की, तो ऑर्डर ऑफ रेडियाई जो पीछे हमने देखा तो उसको अरेंज कर दिया है, उसका ग्राफ बना दिए हैं। सेम वही सब सारी चीज़ें उसी टाइप से जो जैसा कि बोरोन में किया था। ये सब चीज़ें दोबारा लिखने का टेबल समरी है, और ये सब चीज़ें दोबारा लिखने का दो तरीका, एक तो एनसीईआरटी ने यही सब काम किया हुआ है, हमारा तरीका दोबारा से इसको दिखाने का यही है पर्पस हमारा कि आपको चीज़ें रिवाइज ज़्यादा हो जाएं, ज़्यादा स्ट्राइक करें, ज़्यादा अच्छे से ध्यान में रहें, चाहे वो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी हो, चाहे वो ऑक्सीडेशन स्टेट हो, हर चीज़ का वही डिस्कशन है। डाउन द ग्रुप जाएंगे तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट है, और जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो अनस्टेबल हो जाएगा। जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला है सबसे अनस्टेबल कंडीशन, जहां पर सबसे ज़्यादा लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है डाउन द ग्रुप जाने पर पीबी वाले केस में, सबसे अनस्टेबल जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो कहां दिखाई देगा, लेड वाले केस में।
तो आप देख रहे होंगे मोटी मोटी चीजें वहां पर हमने बहुत मेहनत की, तो यहां पर चीजें बहुत आसान हो गई है। किसी एक जगह आप अच्छे से मेहनत कर दें तो आप उसके फल जो है दूसरे जगह काट रहे होते हैं, खा रहे होते हैं। सबसे ज्यादा अनस्टेबल, सबसे ज्यादा अनस्टेबल, ठीक है, बढ़िया। फिर फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो सभी सॉलिड होते हैं, सबके हाईलाइट जो है वो हाइड्रोलिसिस में जाते हैं। वैकेंट ऑर्बिटल कार्बन को छोड़ के बाकी सब में वैकेंट ऑर्बिटल, तो सभी हाइड्रोलिसिस में आसानी से चले जाते हैं। Lead does not show catenation. MP and BP of group 14 elements are much higher than those of the corresponding elements of the group 13. Melting point, boiling point जो है वो रिलेटिवली ग्रुप 13 से ज्यादा है, जो वैल्यूज में दिख भी रहा है। बट मेल्टिंग पॉइंट में सबसे ज्यादा कौन था, सबसे कम कौन था? मेल्टिंग पॉइंट में कार्बन सबसे ज्यादा, सबसे कम टिन है, और बॉइलिंग पॉइंट में सबसे कम आपको लेड दिखाई दिया था। अब यहां पर, अ, डिस्कस किया जा रहा है बॉन्ड एंथैल्पी का डिस्कशन चल रहा है। तो बॉन्ड एंथैल्पी का डिस्कशन बड़ी आसानी से हो सकता है, आप, अ, चेक कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं किस बेसिस पर। तो आपको याद आ रहा है कुछ, बॉन्ड एंथैल्पी, बॉन्ड एनर्जी है, तो बॉन्ड एनर्जी कब ज़्यादा होती है? जब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं। बॉन्ड जब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं दैट मीन्स के बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा है, और जो बॉन्ड की जो लेंथ होगी वो छोटी होगी। तो छोटी बॉन्ड लेंथ से आप कंपेयर करने की कोशिश करें, देखिए तो छोटा बॉन्ड किसके साथ होने के चांस है, जो सेकंड पीरियड का एटम होगा उसी के साथ है। तो एस यानी कि 348 किसके साथ जाना चाहिए, कार्बन के साथ जाना चाहिए। बी यानी कि सिलिकॉन सिलिकॉन इसके लिए, उसके बाद जो लोअर वैल्यू है वो जाएगी। फिर जर्मेनियम जर्मेनियम के लिए कौन सी वैल्यू जाएगी, जो उसके बाद जो लोअर वैल्यू है। तो आप जैसे जैसे डाउन द ग्रुप जा रहे हैं वैसे वैसे बॉन्ड एंथैल्पी लगातार कम होती चली जाएगी। इतनी तो करना है, खास है नहीं। तो ऐसी हलवा चीज़ें जो आपको देखने को ज़्यादा मिलेंगी JEE mains टाइप से, एग्जैक्टली यही सब चीज़ें दिखाई देंगी। बट इतनी हलवा चीज़ें भी आपसे नहीं हो पाती क्योंकि आप ना दूसरी दूसरी चीज़ें ज़्यादा कर रहे होते हो, जो वेस्ट है वो ज़्यादा कर रहे होते हो और जो सही चीज़ें हैं वो नहीं कर रहे होते हो। गलत बात। Okay, the correct order of the catenation is, तो catenation down the group decrease करेगा, कार्बन के केस में सबसे ज्यादा, बाकी नीचे जैसे जैसे जाते हैं वैसे वैसे कैटेनेशन की प्रॉपर्टी कम हो रही होती है, साइज भी बढ़ रहा होता है, बॉन्ड की स्ट्रेंथ भी आपने अभी पीछे देखा कम हो रहा होता है। अच्छा, ये सब चीजों को मैंने क्वेश्चन के थ्रू रखने की कोशिश की क्योंकि बोरियत कम आती है। आप देख रहे हो जितना हमने एफर्ट मारे वहां पे बोरोन वाले ग्रुप में, यहाँ पर उतने कम मारने पड़ रहे हैं, सारी चीजें टनाटन हो गई। इतना इतना टाइम तो वहां पर बहुत टाइम लगा था चीजों को डिस्कस करने में। तो यही होता है, आप अपने तरफ से एफर्ट डालो, उसके बाद देखो चीजें आसान होती है समय के साथ। अच्छा, ऑक्साइड वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, थर्टीन ग्रुप में भी ये सब चीजें आपसे डिस्कस की थी बहुत, और वहां पर मैंने बोला था देखो अगर आप यहां पहुंचोगे ना तो आपको एम्फोटेरिक ऑक्साइड ना चार चार दिखाई देंगे। देखो वैसे इसके अंदर भी डोमिनेंट एम्फोटेरिक कैरेक्टरिस्टिक होता है, जी ओ, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला ना ज्यादा एसिडिक होता है, मैंने लिख दिया है <coughs> संभल करके। जीओ का डिस्कशन कम होता है बट उसके अंदर भी एम्फोटेरिक नेचर है। वैसे एनसीईआरटी ने पीबीओ, एसएनओ पीबीओ और एसएनओ2 पीबीओ2 इनका डिस्कशन ज्यादा किया हुआ है कि ये होते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। और वहां पर 13 में हमने दो को देखा था, कौन से दो देखे थे भाई? तो हमने देखा था वहां पर A L two O three and G O two O three को। इनफैक्ट अगर सारे एम्फोटेरिक ऑक्साइड की लिस्ट बनाएं तो इस फॉर्मूले के और भी हैं, जैसे ए एस टू ओ थ्री भी है नाइट्रोजन वाले ग्रुप से, एस बी टू ओ थ्री भी है, सी आर टू ओ थ्री है, अभी आपको यहाँ पर ही मुझे लगता है कि 9 हो गए, वी टू ओ फाइव है फेमस। ये 10 तो हमेशा ध्यान में रखो, मुझे लगता है कि B O Z N O रह गए हैं तो वो भी लिख देते हैं, इसी टाइप के फॉर्मूले वाले हैं S N O P B O type के, B O Z N O, ये भी एम्फोटेरिक ऑक्साइड है। मुझे लगता है कि 2 4 6 8 12, 12 एम्फोटेरिक ऑक्साइड की लिस्ट यहां पर आपके लिए हाजिर कर दी है। तो एक बार तालियां हो जाएं चैट बॉक्स में। एम्फोटेरिक ऑक्साइड की इसी लिस्ट से तो इसको अपने नोट्स में शामिल कर लीजिए। वैसे आपका नोट्स तो यही है जो कि मैं बना करके दे रहा हूँ। ओ भाई साहब हैंग कर गया क्या? आवाज़ आ रही है? एक बार चैट बॉक्स में बताना। मुझे लग रहा है मेरी वीडियो रुक गई है तो मैं एक बार दोबारा ना, आवाज़ आ रही है ना, बस वीडियो हैंग कर गई है। अभी ठीक है? आई होप दैट कि अभी ठीक हो गया होगा। मैं एक बार वॉच भी कर लूँ। तुम लोगों ने लाइक्स वगैरह जो आजकल बहुत कंजूसी कर दी है लाइक्स वगैरह डालने में, थोड़ा जो है लाइट्स लाइक्स वगैरह जल्दी से खींच लो और थोड़ा तो मुझे भी पॉजिटिविटी दे दो। ओके अभी ठीक है? रिया स्ट्रेंजर श्रीपद एक बार बता देना मुझे फटाफट, अभी सब सही है, है ना? Thank you so much, thank you so much. आ जाते हैं, अगर सब सही हो गया तो हाँ मैं भी चलते हुए दिखाई दे रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक बात बताओ, जितने लोगों ने अभी तक शुरू से आखिर तक अभी तक वीडियो देखी है पूरी की पूरी, मेरी नज़र में देखो इतनी ही देर में आपका ना वो 11th क्लास वाला डर तो p block का ख़त्म हो जाता है। ऐसे ही टू द पॉइंट चीज़ों को पढ़ो, कुछ भी ज़रूरत नहीं है कि तुम अननेसेसरीली बहुत ज़्यादा चीज़ें करो JEE mains के लिए।
कोई ज़रूरत नहीं है। तुम इलेवंथ के हो, ट्वेल्थ के हो, सभी ये लेक्चर लगा सकते हैं, ड्रॉपर हो कोई भी हो। मैं बताने की हमेशा कोशिश करता हूँ कि इनऑर्गेनिक को बदनाम ज़्यादा करते हैं, मिथ ज़्यादा है, जबकि है सबसे स्कोरिंग सबसे आसान। तुम खुद ही ऐसे सोचो ना कि जो जिनको अच्छी रैंक बनानी होती है वो कैसे कर लेते हैं। कहीं ना कहीं तो डिफरेंस है ना एटीट्यूड में, कहीं ना कहीं तो करके देखने में डिफरेंस है, करके देखो तो पता चलेगा कितना टफ है कितना आसान है। Carbon, silicon and germanium are affected by water. हालांकि ये सब पॉइंट्स कोई डायरेक्टली JEE मेन इंटरेस्टेड नहीं होता पूछने में, बट मैं हाईलाइट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एनसीईआरटी ओरिएंटेड हो चुका है ना पहले से। जो भी JEE मेन है वो हमें दिख चुका है इतने दिनों में, काफ़ी ज़्यादा JEE मेन ओरिएंटेड हो चुका है। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा मुझको दिख रहा है कि स्क्रीन भी थोड़ी नौटंकी कर रही है, तो मैं कोई नहीं वाइट से ही काम चलाऊंगा, क्योंकि अगर मैं इसको ऑफ करने गया तो चीज़ें हैंग कर सकती हैं। <laughs> एक बार पहले भी हो चुका है एंड I think that के स्क्रीन गर्म हो गई है शायद इस वजह से। तो lead is not affected by water due to the formation of protective oxide film. ये लेड के साथ ये चीज़ दिखाई दे रही है। उधर याद है आपको सेम चीज़ हमने देखी थी L two O three G A two O three वाले केस में कि वहाँ पर ऑक्साइड की फिल्म जनरेट हो जाती है तो वो भी जो है फर्दर रिएक्ट नहीं करते हैं। Carbon, silicon and germanium are affected by water. Tin decomposes steam into tin oxide. देखो हमें पता है कि ये स्पेसीज जो है वो जो मेटलॉइड्स हैं जो हमारे जो चिप्स में होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक चिप्स में, वो वाटर से इफेक्टेड होते हैं। चीज़ें रिलेट करना आसान है, मतलब लेड वाला पार्ट जो है वो इफेक्टेड कम होता है और लेड पॉइजनिंग जो है बड़ी आसानी से होती है, लेड जो है वो डिजॉल्व भी कम होता है। कॉम्प्लेक्स वगैरह वैसे बना सकते हैं लेड के कैटायन का, but lead is not affected by water due to the formation of protective oxide film. Tin decomposes steam, steam वाला पार्ट स्पेशली एनसीईआरटी में बताया हुआ है। तो ये जो पार्ट है इस पार्ट को मैं कैसे रिलेट करूंगा, मैं ऐसे रिलेट करूंगा, टिन वाले पार्ट को हम जानते हैं, हमने ऑर्गेनिक में भी देखा हुआ है और डिफरेंट डिफरेंट जगह पर देखा हुआ है कि टिन अपने प्लस फोर स्टेट में चला जाता है। एस एन से S N C L two, S N C L two से S N C L four, हमने स्टीफेंस रिडक्शन वगैरह में देखा हुआ है कि बड़े आसानी से खुद को ऑक्सीडाइज करके रिडक्शन का रिडक्शन अंजाम दे देता है। तो यहाँ पर भी एस एन को हम देख रहे हैं बड़ी आसानी से ऑक्सीडाइज होते हुए और एच टू को निकालते हुए। तो अगर कभी ये पूछा जाए कि हाँ स्टीम को कौन बड़ी आसानी से डिकम्पोज कर देता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है, तो that will be tin. Okay, ठीक है। इस पूरे ग्रुप में डायहैलाइड्स की जो स्टेबिलिटी है वो लेड के केस में सबसे ज्यादा होगी, इनर्ट पेयर इफेक्ट। जो टेट्राहैलाइड्स है उसमें सबसे अनस्टेबल लेड वाला होगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट। एंड सबसे ज्यादा पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी वही होगा, लेड का प्लस फोर। पूरे ग्रुप में देखो PbO2 के बारे में स्पेशली यहां पर एक कमेंट कर रहा हूं मैं कि PbO2 के केस में हमें पता है कि PbO2 क्या है, PbO2 amphoteric oxide है, बट है बहुत ही powerful oxidiser, amphoteric oxide but powerful oxidiser, inert pair effect की वजह से प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है।
ठीक है, okay. These elements form two types of halides, MX2 and MX4. Most of the MX4 are covalent. ये ध्यान रखना कि कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक की बातचीत की जाएगी तो हम MX4 को ज्यादा कोवेलेंट पाएंगे। ठीक है, MX4 greater than MX2। Okay, MX4 greater than MX2 क्यों? कोवेलेंट कैरेक्टर MX4 type के जो भी सॉल्ट्स होंगे उनका क्यों ज्यादा होगा? अरे बड़ा आसान सा फैजन्स रूल लगाएंगे। PbCl4 के अंदर कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा क्यों है? क्योंकि भाई Pb plus four है, ऑक्सीडाइजिंग एक्शन भी Pb plus four का ज्यादा है, लेकिन वो oxidising action that is attributed to, uh, inert pair effect. लेकिन अब अगर हम बात करेंगे कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक की तो वो इनर्ट पेयर इफेक्ट से नहीं लगाएंगे हम, वो हम किससे जोड़ेंगे बोलो? वो हम जोड़ने वाले हैं फैजन्स रूल से। फैजन्स रूल के हिसाब से हमें पता है कि ज्यादा पॉजिटिव चार्ज तो छोटा कैटायन, और अगर छोटा कैटायन तो वहां पर कोवेलेंट कैरेक्टरिस्टिक ज्यादा हो जाएगी। Covalent characteristic is directly proportional to the high amount of positive charge density या सिंपली पॉजिटिव चार्ज या फिर स्मॉलर साइज, है ना। स्मॉलर साइज लिखा है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, साइज सिर्फ लिखेंगे तो उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ये समझ लेना कमजोर दिल वालों, कांड मत कर देना इसमें। ओके, यहां पर तुम्हें दिखाया जा रहा होगा सिलिकॉन की हाइड्रोलिसिस का, बाकियों के केस में तो नहीं है इतनी हाइड्रोलिसिस, लेकिन SiCl4 के केस में सिलिकॉन के पास वैकेंट ऑर्बिटल भी है, पॉजिटिव चार्ज भी है, ये हाइड्रोलिसिस में जाता है। तो SiCl4 की हाइड्रोलिसिस क्यों इतनी फेमस है? क्योंकि इसका यूज भी है। जो आप सिलिसिक एसिड बनते हुए देख रहे हैं ना, इसके कंडेंसेशन से डिफरेंट डिफरेंट सिलिकॉन्स भी बन करके तैयार होते हैं, तो दैट इज वाई हम इसमें ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो except CCl4, other tetrachlorides are easily hydrolyzed by water because the central atom can accommodate the lone pair of electrons. CCl4 को भी हाइड्रोलाइज कर सकते हैं रिगरस कंडीशन में, बॉन्ड्स ब्रेक करके, कार्बन क्लोरीन बॉन्ड ब्रेक करके। ऐसे नहीं कर सकते कि कार्बन क्लोरीन बॉन्ड को ब्रेक किए बिना हाइड्रोलिसिस स्टार्ट कर दी, वैसे नहीं होता है, क्योंकि है नहीं ना एक्टिव डी ऑर्बिटल। तो इसके बोलने का वो मतलब है। अब जेईई मेन लेवल पे तो इन सब बातों की इंपॉर्टेंस नहीं है, एडवांस लेवल पे होती है कि अगर मैं करवाने गया तो कैसे हो सकता है, तो कार्बन क्लोरीन बॉन्ड को तोड़ करके, ना के जैसे यहां पर हो रहा है वैसे नहीं हो सकता। यहां पर तो हाइड्रोलिसिस स्टार्ट होगी, फिर क्लोरीन को बाहर निकाला गया है, यहां नहीं हो सकता वैसे, यहां पर जगह नहीं है CCl4 में, दैट इज वाई वो लाइन लिखी गई है। और देखो ये जो हाइड्रोलिसिस है ये बड़ी आसानी से हम ऑर्गेनिक वाले पॉइंट ऑफ व्यू से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। हालांकि आप में से ज़्यादातर लोग, ये लेक्चर तो इलेवेंथ का है, तो इलेवेंथ वाले जो लोग हैं वो तो इस चीज़ को थोड़ा सा मुश्किल से कैच करेंगे, बट स्टिल मैं इसलिए लिख दे रहा हूँ क्योंकि जब ट्वेल्थ में आप इसी नोट्स को पलटेंगे, और मैंने बोल दिया शुरू से आखिर तक जेईई मेन हो जेईई एडवांस हो, इसी नोट्स को फॉलो करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको, इसी पर फोकस रहना है, इसी पर काम करना है। ओहो हो हो हो, आंसर्स देख लिया आपने आगे क्वेश्चंस क्या। ओके, तो SiCl4 में अगर आप सिलिकॉन पर अटैक करवाते हैं इस न्यूक्लियोफाइल का, तो हमेशा पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम यही काम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ में। न्यूक्लियोफाइल का अटैक करेंगे और एक लिविंग ग्रुप बाहर निकलेगा। लिविंग ग्रुप अक्सर वो स्पेसीज होते हैं जो कि अकेले में अपने न्यूट्रल स्टेट में या अपने एनायनिक स्टेट में या कैटायनिक स्टेट में स्टेबल स्पेसीज होते हैं। जैसे कि हैलाइड है, स्ट्रॉन्ग एसिड का एनायन है, तो जीओसी से आपको पता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड के एनायन जो है स्टेबल होते हैं। तो आप यही देख रहे हैं, लिविंग ग्रुप का रिप्लेसमेंट देख रहे हैं। एक Cl हटेगा तो एक H2O का OH लगेगा और सेम चीज जो है तीनों क्लोरीन के लिए रिपीट होगी। तो रिपीट अगर होगी हाइड्रोलिसिस तो सेम चीज बार बार अगर रिपीट होगी तो वही काम बार बार होगा। तो आपको चार बार Cl replace होते हुए दिखाई देगा, SiOH whole four, ठीक है। ऐसे फिर इस पर क्वेश्चन है हलवा टाइप का, बना लेते हैं इसको। Silicon halides can be prepared by heating with silicon और silicon carbide with appropriate halogen. तो सिलिकॉन के हैलाइड्स बनाए जा सकते हैं बाय हीटिंग विद सिलिकॉन और silicon carbide with appropriate halogen. Halogen के साथ रिएक्शन करवा करके। Carbon halides are not hydrolysed under normal conditions. अच्छा ये तो आपको आसान काम कर दिए, करके दे दिया यार, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, है ना। सिलिकॉन हैलाइड्स आर, तो ये वाला तो आप फटाफट निकालेंगे, पीछे पड़ा था आपने, not hydrolysed under normal condition because they have no d orbitals. Active d orbital ज़्यादा अच्छा लैंग्वेज होता है बट कोई यूज़ नहीं करता उसको, मैं ज़्यादा यूज़ करता हूँ। Silicon halides are readily hydrolysed by water to give silicic acid, अब ये आपने देखा था। तो मुझे लगता है कि आप इन्हीं दोनों के बेसिस पे लास्ट के दो स्टेटमेंट ट्रू हैं उस बेसिस पे सारा ऑप्शन ही आप निकाल सकते हैं। ऊपर वाले पे आप दिमाग नहीं भी लगाएंगे फिर भी बन जाएगा आपसे। अक्सर ही इस चीज़ को समझना, आपके जितने भी क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें कुछ नए टाइप का या एनसीईआरटी से हट करके या कुछ अलग टाइप की चीज़ें पूछेंगे ना, ऑप्शन से वो एलिमिनेट हो जाता है। ये चीज़ आप 95% क्वेश्चन में देखेंगे। 5% तो वैसे भी कौन सा में बना करके जो है वो तीन सौ, तीन सौ मार्क्स लाने हैं, हमें तो पता है कि वो 150 से 200 लाने में भी जो है बैंड बच जाती है। तो फिर रियलिस्टिक ज़्यादा रहे तो अच्छी बात है। एसिडिक, बेसिक और एम्फोट्रिक। एम्फोट्रिक में देखो आप सब तो पहचानते हो, न्यूट्रल वाले को मैंने एक जगह नहीं लिखा है तो वो लिख दे रहा हूं, H2O, ये तो सबसे पहले दिमाग में आता होगा। नाइट्रोजन के दो हैं, N2 and NO, and carbon का कार्बन मोनोक्साइड। बाकी आपको SiO2, CO2 ये दिखाई दे रहा है acidic, PbO2, Al2O3 amphoteric, और उसके अलावा कोई और एम्फोट्रिक नहीं दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो आपसे पूछा क्या गया था, सबको डिवाइड कर दो एसिडिक, बेसिक और एम्फोट्रिक में, तो CO neutral सही है, फिर Al2O3 amphoteric, PbO2 amphoteric, SiO2, CO2 acidic, BO2 3 भी क्या बनाता है, H3BO3 बनाएगा। जिस किसी भी <clears throat> ऑक्साइड को तुम वाटर में डालते हो और एसिड बनता है तो वो एसिडिक ऑक्साइड होता है। ये डाउन द ग्रुप जाने पर हमें पता है कि मेटालिक कैरेक्टर बढ़ता है तो सबसे नीचे का जो एलिमेंट होगा वो बेसिक ही बनाएगा।
बात करते हैं कार्बन की, तो जैसे बोरोन के केस में हम देख रहे थे कि मेल्टिंग पॉइंट वगैरह ज्यादा था, कार्बन के केस में भी देखा है तो एनोमलस बिहेवियर यहां पर भी होगा, कार्बन कैटेनेशन ज्यादा दिखाई दे सक दिखाई देगा। जितने भी सेकंड पीरियड के एटम्स है वो एनोमलस में क्यों काउंट किए जाते हैं, क्योंकि वो सेकंड पीरियड के एटम हैं और साइज छोटा होता है उनका, और काफी सारी चीजें वो बाकियों से डिफरेंट कर सकते हैं। <coughs> तो चाहे हम एस ब्लॉक की बात करें, p block की बात करें, हर जगह ना सेकंड पीरियड के ही एटम के साथ तुम क्यों ऐसा देखते हो एनोमलस टैग लगते हुए, क्योंकि भाई सेकंड पीरियड के आगे, सेकंड पीरियड से थर्ड पीरियड में ना जाते ही साइज का बड़ा जंप आता है। इतना बड़ा jump third period fourth period में नहीं आएगा। जो डेटा पीछे देखा आपने टेबल वगैरह में, साइज का सबसे बड़ा जंप कहां पर आता है, सेकंड और थर्ड के बीच में आता है। तो सेकंड और थर्ड के बीच में ही आएगा हमेशा, इतना फोर्थ और फिफ्थ में नहीं आता। सेकंड से थर्ड पीरियड में जाने से साइज की डोमिनेंसी बढ़ती है। ये जो पॉइंट है, ये जो कॉन्सेप्ट है, इसे मैं हर जगह पूरी इनऑर्गेनिक में भी यूज करता हूं और ऑर्गेनिक में भी यूज करता हूं। साइज की डोमिनेंसी बढ़ती है जैसे ही आप थर्ड पीरियड में जाते हैं, साइज की डोमिनेंसी बढ़ जाती है थर्ड पीरियड से। केयर करेंगे, थर्ड पीरियड से साइज की डोमिनेंसी बढ़ जाती है। ओके, हाँ जी, तो थर्ड थर्ड पीरियड से साइज की डोमिनेंसी बढ़ जाती है। सेकंड पीरियड तक तो साइज छोटा ही है ना, सेकंड पीरियड तक कोई भी वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, वैकेंट एक्टिव डी ऑर्बिटल्स नहीं है। अगर वैकेंट एक्टिव डी ऑर्बिटल्स नहीं है तो मामला बिल्कुल अलग होगा सेकंड पीरियड के एटम के साथ। वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स भी बना सकते हैं छोटे साइज की वजह से, न्यूक्लियस के नजदीक है उनके ऑर्बिटल्स, पी ऑर्बिटल्स वगैरह का ज्यादा यूज करते हैं, अच्छी बैक बॉन्डिंग वगैरह यूज कर सकते हैं, two p pi two pi वगैरह देख रहे थे बोरोन के साथ। तो यही सब रीजन है जिसकी वजह से ये मल्टीपल बॉन्ड्स भी क्यों बना सकते हैं, इसलिए बना सकते हैं मल्टीपल बॉन्ड्स क्योंकि छोटे एटम्स हैं, इनके ऑर्बिटल्स ज्यादा क्लोज है न्यूक्लियस के, तो मल्टीपल बॉन्ड्स जो है वो स्ट्रांग होंगे। जब स्ट्रांग होंगे तब तो वो बनाएगा, वीक होंगे तो बना करके क्या होगा, कुछ नहीं होने वाला। एलोट्रोप्स ऑफ कार्बन एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है और इसी के साथ ही चैप्टर खत्म होगा, तो ध्यान से सुन ले फिर, ओके बाय। तो डायमंड का केस सबसे पहले उठाते हैं हम लोग। एक तो डायमंड के केस में ये मैं क्यों दिखा रहा हूं, क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में जो बॉन्ड की लेंथ है 154 पिकोमीटर, इस पर क्वेश्चन आ चुका है। कंपेयर करने देते हैं डायमंड ग्रेफाइट में, कंपेयर करो फुलरीन के साथ कंपेयर करने देते हैं कि बॉन्ड लेंथ कहां पर ज्यादा कहां पर कम है। तो केयर करेंगे, 154 है, आप दूसरी जगह भी अभी दिखाएंगे तो उनको भी वॉच करेंगे, उनको भी देखेंगे कि कहां पर ज्यादा कहां पर कम है, सो that जब क्वेश्चन आए तो आप फटाफट उसको बना सके। आप देख रहे होंगे डायमंड के केस में टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर ना इनकम्प्रेसिबल टाइप का होता है, that is why कि डायमंड जो है हार्ड सब्सटेंस के रूप में जाना जाता है, आप कंप्रेस करना चाहेंगे नहीं होगा ये। वहीं अगर ग्रेफाइट की बात करेंगे तो वहां पर लेयर्ड स्ट्रक्चर है, आप जब उसे कंप्रेस करेंगे तो लेयर जो है वो एक दूसरे के ऊपर स्लिप कर जाती है, that is why कि एक ड्राई लुब्रिकेंट के रूप में भी उसको यूज किया जाता है।
sp3 hybridization tetrahedral geometry है, 3D structure with strong covalent bonding, diamond is a hardest substance on the earth, तो डायमंड जो है वो हार्डेस्ट सब्सटेंस होगा अर्थ पर। और जो थोड़ा इधर क्या हो रहा है ना, आपको अब कैमरे में मैं दिखा नहीं सकता, लेकिन ये जो है ना, ये ये जो है वो लुका छिपी इधर उधर घूमने का काम कर रही होती है माला। और डायमंड का जो हार्ड स्ट्रक्चर है वो है एग्जैक्टली किसकी वजह से, इस इनकम्प्रेसिबल और इस जो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है उसकी वजह से, जिसको कि आप कंप्रेस नहीं कर सकते। बाकी आप देख लीजिए, एकदम खुश हो जाइए, मन खुश कर लीजिए अपना। <laughs> ये स्पेशली क्लास इलेवेंथ वालों के लिए एकदम स्पेशल लगाया है, थोड़ा एकदम खुश हो जाए देख करके। हाँ मज़ा आता है ऐसे चकमक चकमक देख करके एकदम फोटो। तो यूजेस क्या है भाई ज्वेलरी मेकिंग में, for sharpening of hard tools, manufacturing of tungsten filaments for electric light bulbs, जो भी कटिंग शटिंग है उसके लिए। एंड अब बात करते हैं ग्रेफाइट की। तो इसमें ग्रेफाइट में और uh, इसमें आप देख रहे हैं ना, पहले तो यहाँ पर ना कार्बन चार बॉन्ड बना रहा है। अब आप हैं, आपका ध्यान इन सब पे ज़्यादा है, तो पक्का आप यहाँ ध्यान कम देंगे। <laughs> तो यहाँ ध्यान दिलाना ज़रूरी है कि देखिए एक कार्बन तीन बॉन्ड बनाते हुए दिखाई दे रहा है, तो चौथा इलेक्ट्रॉन कहाँ गया है? वो चौथा इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज हो रहा होता है, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा होता है, डीलोकलाइजेशन में होता है, जिस वजह से यहाँ पर कंडक्टिविटी आती है ग्रेफाइट के अंदर। और इसीलिए ग्रेफाइट को हम एक इनर्ट इलेक्ट्रोड के रूप में, कंडक्टर के रूप में यूज करते हैं कि ये रिएक्ट तो कम करेगा लेकिन कंडक्टिविटी अच्छी दे देगा, बाकी पैसे बचाएगा। तो इनर्ट इलेक्ट्रोड के रूप में अक्सर जो यूज कर रहे होते हैं ग्रेफाइट को, हालाँकि किसी ऐसे इलेक्ट्रोलिसिस में जहां पर का ऑक्सीडेशन होगा वहां पर ऑक्सीडेशन में चला जाता है ये, जैसे कि हॉल हेरोल्ट प्रोसेस में। तो two dimensional layered structure, sp2 hybridised है, फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और इसीलिए कंडक्ट करता है electricity. Weak van der Waals forces से ये लेयर्स एक दूसरे से जुड़े होते हैं। यहाँ जो बॉन्ड लेंथ है वो 154 वाला नहीं है, जैसे पीछे आपने वहां पर देखा था आपने डायमंड में, यहाँ पे 141.5 है और लेयर्स के बीच में 340 है। ये मत समझना कि ये बॉन्ड लेंथ है, ये लेयर्स के बीच में गैप है। बॉन्ड लेंथ छोटा होता है, गैप बड़ा होता है। हालाँकि गैप भी बहुत ऐसा गंदा वाला नहीं है, बहुत बड़ा है, लेकिन इसका तो डबल से ज्यादा है। फिर ग्रेफाइट को हम इलेक्ट्रोड मटेरियल के रूप में यूज करते हैं, जैसा कि दिखाने की कोशिश की है पेंसिल वेंसिल लगा करके कि इससे भी आप इलेक्ट्रोलिसिस को देखते हैं। Used as a dry lubricant in machines, machines में ड्राई लुब्रिकेंट के रूप में यूज किया जाता है। ड्राई जहां पर कि आप मॉइस्चर वगैरह, मॉइस्चरस या फिर उस तरह की स्पेशीज नहीं यूज कर सकते। फिर बात करते हैं बकमिंस्टर फुलेरीन की। देखो वैसे fullerene and Buckminster fullerene different होते हैं। Buckminster fullerene is specially C sixty, but अगर फुलेरीन्स की बातचीत करेंगे ना सिंपली, तो फुलेरीन्स जो है वो सी सिक्सटी से लेकर थ्री फिफ्टी प्लस एटम्स वाले होते हैं। फुलेरीन, पूरी फुलेरीन फैमिली में सिक्सटी कार्बन एटम से लेकर के थ्री फिफ्टी प्लस, ये एनसीईआरटी की लाइन लिखी हुई है, इतने एटम्स हो सकते हैं, थ्री फिफ्टी या उससे ज्यादा भी।
बट जब लोगों के सामने फुलेरिन बोलते हैं तो वो बकमिंस्टर फुलेरिन ही मान लेते हैं। ना ना ना, fullerene is a family, Buckminster fullerene is a special member of the that special family. Cage like molecule having football like structure C sixty के बारे में 20 और 12 याद रखना। 6 मेंबर रिंग ज्यादा होती है, 5 मेंबर रिंग कम होती है। 5 मेंबर रिंग चारों तरफ से पैक्ड होती है 6 मेंबर रिंग से। आप देख रहे होंगे 5 मेंबर रिंग 6 मेंबर रिंग को ही उसकी बाउंड्री पर 6 मेंबर रिंग लगी हुई है, यानी कि 5 member ring is connected to only 6 member rings and 6 member ring is connected to 5 and 6 both. 20, 20 6 member ring होते हैं, five, sorry, 12 5 member rings होती है। सारे sp2 hybridised होते हैं। क्यों भाई? वैसे ही बात, इलेक्ट्रॉन्स यहां पर जैसे वहां पर आपने ग्रेफाइट में देखा था डिलोकलाइज होते हुए, वैसे यहां पर है। Due to one delocalized electron of each carbon atom it has aromatic character भी है, एरोमेटिसिटी, पार्शियल एरोमेटिक कैरेक्टर भी है, और बाकी कंडक्टिविटी तो आपको है ही पता। आइए, which is not the property of diamond, it is insoluble in all solvents, it is oxidized with a mixture of K2Cr2O7 H2SO4, strong oxidizing agent, being hard acid is used as an abrasive for sharpening hard tools, famous property. Delta H F naught value of diamond is 1.9, zero होना चाहिए ना, ज्यादा स्टेबल है ना, हार्ड है तो। बस यहीं पे गलती हो जाती है। बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं, ज्यादा स्टेबल है अगर हार्ड है तो, और इसलिए delta H F naught zero होगा, यही गलत है। नहीं, सही है, ग्रेफाइट थर्मोडायनेमिकली स्टेबल है। देखो हार्ड होने से थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी नहीं आती, वो तो हम कंबशन वगैरह करा करके देखते हैं, उससे समझ में आता है कि किसके अंदर एनर्जी कम थी, वो कंबशन में एनर्जी कम रिलीज करेगा, और जिसके अंदर एनर्जी कम थी वो ज्यादा स्टेबल है, समझे। तो प्रॉपर्टी डायमंड की कौन नहीं है, जनरली सॉल्वेंट में सॉल्युबल नहीं होता है, and it is oxidised with a mixture of K two C R two seven H two S O four. भाई, diamond is not oxidised easily by K two C R two seven. And ये पैराग्राफ इसलिए कट करके लगा दिया है क्योंकि आपको ध्यान रहे कि delta H F naught graphite का हम लेते हैं जीरो, क्योंकि वो उसके पास एनर्जी कम होती है, वो स्टेबल ज़्यादा है। डायमंड के पास एनर्जी रिलेटिवली ज़्यादा है तो कंबशन में वो ज़्यादा रिलीज करता है। Given the order of density, diamond, graphite, fullerene, choose the correct order of the CC bond length. ये हमने पीछे देख लिया है और अभी जस्ट हमने देखा था तो उसमें डायमंड का लेंथ सबसे ज़्यादा था और ग्रेफाइट का सबसे कम था, राइट। सबके लिए मैंने इंसर्ट की कटिंग भी लगा दी है, अगर आपको डर लगे तो आप रिवाइज कर लिया कीजिए। 154 देखिए डायमंड में है, 143.5 किस में है, 143.5 एंड 138.3। तो आप लेंगे 143 वाले को, कंपेयर करेंगे फुलेरीन वाले के 143 से, इसके 141.5 वाले को। कंसिडर आप प्रोटोटिपिकल फुलेरीन सी सिक्सटी। प्रोटोटिपिकल समझते हैं ना, कोई एक मॉडल उठा लिया हमने, ए बराबर नंबर ऑफ 5 मेंबर रिंग, तो ए क्या होगा 12, बी बराबर नंबर ऑफ 6 मेंबर रिंग क्या होगा 20, एंड सी बराबर नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स। ये आपको काउंट करना है। उसके बाद आपको three A minus two B plus C की वैल्यू निकालनी है। तो आपको ना number of pi bond C sixty में कितने मिलते हैं, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स की बात करें मतलब, ओवरऑल आपको ये समझना है कि इसकी तो वैल्यू निकालनी है आपको, अरे तो करना ही क्या है, बस वैल्यू सबकी लिखनी है, खटाखट खटाखट काम कर देना है, वैल्यू कैलकुलेट कर देनी, बॉन्ड्स कैलकुलेट करने हैं आपको, सिक्स मेंबर और फाइव मेंबर तो पहले से पता था, तो एक वैल्यू पूछ दी गई three minus two B plus C. फिर कार्बन मोनोक्साइड वगैरह की प्रिपरेशन कौन ही पूछता है, एकदम हलवा माना जाता है, बट स्टिल एक बार इसलिए देखेंगे बिकॉज के इलेवेंथ क्लास है, तो एक बार तो ढंग से पढ़ेंगे भाई, कोई हलवा से हलवा चीज होगी, एक बार तो ढंग से पढ़ेंगे ना। तो ये सारे रिएक्शन बड़े हलवा टाइप के, आप पीछे याद करो ना, बोरोन वाले में कितनी सारी चीजें पढ़ी थी, कितने मैकेनिज्म पढ़े थे, यहाँ पर नहीं है ऐसा कुछ। कार्बन ऑक्सीजन कार्बन मोनोक्साइड बनाता है, फॉर्मिक एसिड को तोड़ दो तो एच टू निकालेंगे तो क्या बचेगा, कार्बन मोनोक्साइड बचेगा। बस एक बात का ध्यान रखना कि जनरली हम इस रिएक्शन का यील्ड बढ़ाने के लिए डिहाइड्रेशन और हाई टेम्परेचर का यूज करते हैं। और अगर आपने कार्बन कोक को स्टीम के साथ रिएक्ट कराया तो वाटर गैस बनता है, वाटर गैस मिक्सचर है कार्बन मोनोक्साइड और एच टू का। फिर प्रोड्यूसर गैस कब बनेगा, जबकि आप कार्बन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, कार्बन को एयर के साथ ऑक्सीडाइज करते हैं, स्टीम से नहीं, एयर के साथ, तो जो कार्बन मोनोक्साइड और N2 का मिक्सचर है वो प्रोड्यूसर गैस है। कार्बन मोनोक्साइड जहरीली गैस है, वैसे तो न्यूट्रल है, कुछ लोग सोचते हैं न्यूट्रल है तो जहरीली नहीं होगी, जहरीली है तो न्यूट्रल गैस है, अरे दोनों चीज अलग है भाई। अगर वाटर में डाल करके उस ऑक्साइड को ना तो हमें कोई एसिडिक, ना तो कोई हमें एसिडिक सॉल्यूशन मिल रहा है, ना तो कोई बेसिक सॉल्यूशन मिल रहा है, तो वो न्यूट्रल ऑक्साइड है, है ना। तो कलरलेस टेस्टलेस, टेस्ट वेस्ट तो नहीं करना है। Colourless tasteless and insoluble in water, burns with blue flame, frame नहीं है, फ्लेम है, फ्लेम है, फ्रेम नहीं है। It's a powerful reducing agent and reduces almost all metal oxides used in metallurgy. Metallurgy में बड़ा यूज करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड को अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में, और ये सब मेटलर्जी में खास करके जो आयरन की स्मेल्टिंग है, जो हमारा ब्लास्ट फर्नेस का रिएक्शन, उसके इंपॉर्टेंट रिएक्शन में से एक है। और कार्बन मोनोऑक्साइड CO2 में कन्वर्ट होता है, कोक के थ्रू कार्बन मोनोऑक्साइड का जो फॉर्मेशन है वो हाई टेम्परेचर में बहुत फेवरेबल होता है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड का CO2 में कन्वर्जन ये नॉर्मल टेम्परेचर पे काफी फेवरेबल होता है। It is a poisonous nature इसलिए क्योंकि ये 300 गुना ज्यादा स्टेबल कॉम्प्लेक्स बना सकता है। कार्बन मोनोऑक्साइड एक आप पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड है, यानी कि बहुत ही अच्छे लुईस बेस के रूप में किसी भी मेटल के कटायन के साथ, डी ब्लॉक के मेटल के कटायन के साथ कंबाइन कर सकता है, और वो हीमोग्लोबिन के साथ भी वैसे ही एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग 300 टाइम्स ज्यादा स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाता है as compare to oxygen. Oxygen भी एक अच्छे डोनर के रूप में काम आता है हीमोग्लोबिन में, हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करता है और कॉम्प्लेक्स बनाता है, बट जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो ज्यादा स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो अगर कार्बन मोनोऑक्साइड आपने जरूरत से ज्यादा इनहेल किया तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड ऑक्सीजन की जगह ले लेगा बॉडी में, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी बॉडी की, तो स्वाहा, काम तमाम। बाकी टुच्चे रिएक्शंस क्या ही देखेंगे आप, कार्बन का CO2 में कन्वर्जन और CH4 का ऑक्सीडेशन जो कि बेसिक सा हाइड्रोकार्बन का कंबशन है, राइट।
फिर ये रिएक्शन जिसमें कि कार्बन डाइऑक्साइड बना है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। किसी भी कार्बोनेट को आप अगर एसिडिफाई करेंगे, बाइकार्बोनेट को एसिडिफाई करेंगे तो CO2 gas मिल जाएगी। जो जो लाइम वाटर मिल्की वगैरह के जो रिएक्शन है वो CO2 के थ्रू आपने देखे हुए हैं कई बार। अगर आप ग्लूकोज वगैरह को आप इस तरह से यीस्ट के साथ रिएक्ट कराते हैं तो इथेनॉल फेवरेट कंपाउंड आपका और CO2 बाहर निकलता है। मैं ये सारे रिएक्शन दिखा जरूर दे रहा हूँ, है तो सारे के सारे हलवा, पूछे नहीं जाते हैं, काम के नहीं है, क्योंकि इसी टाइप के सारे चीज़ें दूसरी जगह भी आपने देखी हुई होती हैं या फिर आप देख ही लेते हैं, कुछ खास इश्यूज नहीं बनते। कार्बोनेट्स वगैरह का की हीटिंग है तो आप जितने भी अल्कलाइन अर्थ मेटल हैं उनकी हीटिंग करके आप CO2 निकाल लेते हैं। जो अल्कली मेटल्स हैं उनको हीट करने से CO2 नहीं निकलता, उनके जो कार्बोनेट्स होते हैं वो मेल्ट कर जाते हैं, तो इसलिए सेकंड ग्रुप वाले यूज़ करने हैं। CO2 की बात करें तो solid CO2 dry ice, खुद मेरे ही एक्सपेरिमेंट आपने बहुत सारे देखे होंगे। Turns lime water and baryta water milky आपका फेवरेट रिएक्शन, जो बचपन से कोई रिएक्शन अगर पढ़ा है तो यही सब रिएक्शन है। ग्रीन हाउस इफेक्ट ये हमने एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में देखा है और मुझे लगता है कि एलेवेंथ क्लास के एनवायरमेंटल तो आपको शायद करवा दिए ना, मुझे तो याद आ रहा है कि करवा दिए, शायद नहीं होगा तो आगे हो जाएगा, क्योंकि एनवायरमेंटल मैंने कई बार इधर पढ़ाया है तो शायद JEE mains वाला मुझको याद आ रहा होगा, बट मुझको लग रहा है कि ऐसे करवा दिया है आपका एनवायरमेंटल, तो हाँ शायद कर लिया हमने। CO2 H2O ये क्लोरोफिल वाला वो रिएक्शन जो कि छठे सातवीं में आजकल पढ़ लेते हैं, पाँचवीं में ना, छठी में कब पढ़ लेते हैं, शायद जब से साइंस स्टार्ट होता है तो सबसे पहले यही सब रिएक्शन पढ़ते हैं। तो एसिडिक नेचर पता है मैं कि CO2 एक एसिडिक ऑक्साइड है तो एसिडिक नेचर शो करेगा। और अब बात कर लेते हैं SiO2 की, इसके बाद काम तमाम है। तो SiO2 के स्ट्रक्चर को ना दरअसल देखो, यहां पर से यहां पर मैं लिंक करूंगा बोरिक एसिड वाले स्ट्रक्चर के साथ। याद है उसमें साइक्लोहेक्सेन वाला पार्ट था, आठ एटम थे, दो हाइड्रोजन बॉन्ड थे, दो हाइड्रोजन दो ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन दो हाइड्रोजन दो बोरोन थे, दो हाइड्रोजन बॉन्ड थे। SiO2 वाले में ना आपको दिखाई दे रहा होगा एट मेंबर रिंग है, लग रहा है देखने से स्क्वायर टाइप का, चार कॉर्नर पर चार Si हैं और चार ऑक्सीजन एटम है, तो एट मेंबर रिंग होती है, चार Si और चार ऑक्सीजन होते हैं। थ्री डी नेटवर्क होता है, थ्री डी नेटवर्क सॉलिड है, इनके मेल्टिंग पॉइंट वगैरह बहुत हाई होते हैं। ये रिएक्शंस एक जगह मैंने समराइज कर दिया है, यही रिएक्शन, इस रिएक्शन में से दो तीन रिएक्शन बार बार रिपीटेडली पूछे गए हैं, जो कि मैं ऐसे सर्किल कर दे रहा हूं। ये दोनों सबसे ज्यादा पूछे गए हैं, आगे भी कुछ पूछे जाने के चांसेस है तो यही है। वैसे देखो गेस करना कितना आसान है, SiO2 और फ्लोरीन का रिएक्शन है, तो मेटालिक प्रॉपर्टी जहां पर दिखाई देगी फ्लोरीन वहीं भागेगा, ऑक्सीजन को रिप्लेस करेगा, बोलेगा हट मुझको दे इलेक्ट्रॉन, तो वो सिलिकॉन के साथ SiF4 बना लेगा, ऑक्सीजन को बाहर निकाल देगा। वही अगर आपने SiO2 को कार्बन के साथ रिएक्शन कराया तो कार्बन सिलिकॉन के साथ भी जाएगा और ऑक्सीजन को भी खाएगा। HF के साथ रिएक्शन कराया तो फ्लोरीन फिर से वही काम करेगा जो ऊपर किया था, फिर से SiF4 बनाएगा। हाँ बस यही है कि यहां पे ऑक्सीजन अब H2O बन करके निकलेगा क्योंकि यहां पर हाइड्रोजन था। अगर आपने फर्दर एक्स्ट्रा HF डाला SiF4 में तो वो हाइड्रोफ्लोरोसिलिसाइक एसिड बनाएगा। SiF6 क्यों बन रहा है? क्योंकि सिलिकॉन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो वो बना सकता है S I F six. B F six नहीं बन सकता जो हमने पढ़ा था वहां पर, क्योंकि उसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है। बाकी देखो ये एसिडिक ऑक्साइड जैसा सी ओ टू के साथ N A H C O three बनता है, वैसे ही आप सी हटा के एस आई लगा दो, N A two C I O, N A two C O three बनता है, सोडियम कार्बोनेट बाइकार्बोनेट बनता है, बाइकार्बोनेट एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा सी ओ टू के साथ फिर क्या बना लेता है, कार्बोनेट बना लेता है। वही चीज आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ वही कैल्शियम का सिलिकेट बन जाएगा, जैसे सी ओ टू के साथ सी ए सी ओ थ्री बनता है। सिलिकॉन्स, ये फाइनली लास्ट टॉपिक हमारा, जिससे के क्वेश्चन आ चुके हैं जेईई मेन 22 में भी, 23 में भी, और एक ही टाइप के क्वेश्चन बार बार रिपीट कर रहे होते हैं, तो महा हलवा टॉपिक है, प्यार से अच्छे से देख लो, काम तमाम किया जाए। आप देख रहे होगे यहाँ पर एक एल्काइल हैलाइड है, इस एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन है। अभी, अभी ना पेन चलेगा नहीं क्योंकि स्क्रीन स्टक है, बट आपको समझ में आसानी से आ जाएगा। लेट मी ट्राई दैट, मैं ये वाला यूज कर लेता हूँ मैं, सो दैट के मार्किंग करने में तो आसानी हो एटलीस्ट, है ना। ठीक है, तो जरा देखना आप, ये जो रिएक्शन आप देख रहे हो ना C H three C L का और एस आई का रिएक्शन हो कैसे रहा है, रटने की जरूरत नहीं है, अच्छे से प्यार से समझ सकते हैं आप इसे। सिलिकॉन थर्ड पीरियड का एटम और वैकेंट ऑर्बिटल भरे पड़े हुए, आप देख रहे होंगे S I C L two बनते हुए। तो बेसिकली ये C H three C L का क्लोरीन आप देख रहे होंगे सिलिकॉन के साथ बॉन्डेड होते हुए, और उसके पीछे रीजन है क्लोरीन के लोन पेयर, सिलिकॉन का वैकेंट ऑर्बिटल, जो इस स्पेसीज को जन्म दे रहा है। इस स्पेसीज को हम लिख सकते हैं ना, अगर ये मिथाइल नहीं होता, कोई और एल्काइल ग्रुप होता तो हम इसे R two S I C L two लिखते। जनरली ये रिएक्शन सपोर्टेड होता है कॉपर पाउडर के सरफेस पर। Copper powder as a catalyst 570 kelvin के आसपास ये रिएक्शन करवा रहा होता है। तो अब जब आपने ये बना लिया ना डायक्लोरो डायमिथाइल साइलेन, साइलेन क्यों बोला, जैसे अल्केन होता है ना कार्बन का, वैसे ये साइलेन है, सिलिकॉन वाला समझ जाइए अल्केन है ये। <laughs> तो साइलेन जो है इसमें चार सी एच थ्री नहीं है, डायक्लोरो यानी कि दो क्लोरीन भी है, और यही दो क्लोरीन जो है एज अ लिविंग ग्रुप काम करेंगे, जो एच टू ओ रिप्लेस करेगा इन दोनों क्लोरीन को, और दो ओ एच लगेंगे। अब ये जो स्पेशीज बना ये अपने ही जैसे स्पेशीज के साथ कंडेंसेशन में जा सकता है। कंडेंसेशन वो रिएक्शंस होते हैं जहां पर के छोटे molecule H two O, N H three वगैरह रिलीज होते हैं। तो इसी के जैसे दूसरे जो मॉलिक्यूल्स होंगे S I O H, C H three O H, C H three, तो ये ओ एच वाला पार्ट इस वाले ओ एच के साथ कंडेंसेशन में जाएगा, एच टू ओ रिलीज करेगा। यहां से एक एच, दो एच और एक ऑक्सीजन हटा लो तो एक ऑक्सीजन दो सिलिकॉन के बीच में आ जाएगा, दिख रहा है इस तरह से।
तो जब कभी भी आप ना आप सिलिकॉन पढ़ रहे होते हो तो बेसिकली आप इस यूनिट का रिपीटेशन पाते हो। जब आप इसी यूनिट का रिपीटेशन पाते हो तो आप बोलते हो आपने कौन सा पॉलीमर बना दिया, सिलिकॉन। जब आप कंडेंसेशन करोगे तो एक आर, दो आर, सिलिकॉन क्या बनाएंगे formula, R two S I, और ये ऑक्सीजन, एक एच टू निकालने के बाद एक ऑक्सीजन बच गया, तो are to S I O जो पार्ट बचा ना, इसी का रिपीटेशन आपको मिलने वाला है और एक पॉलीमर बनने वाला है जिसको हम बोलेंगे R two S I O silicon. इतना ही है बस। अब ये जो सिलिकॉन्स होते हैं, इन सिलिकॉन्स पर, इन सिलिकॉन के पास जो कार्बन चेन है, इन सिलिकॉन के पास जो कार्बन चेन बचा है, जो ऑक्सीजन है, उनके प्रेजेंस की वजह से ऑक्सीडेशन आसान नहीं होता। ये स्पेशीज जल्दी किसी ऑक्सीडाइजर के इफेक्ट में नहीं आते हैं। टू कंट्रोल चेन लेंथ, हाँ ये चीज डायरेक्टली पूछी गई है और 2024 वगैरह के लिए भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि इस क्वेश्चन की फ्रीक्वेंसी कम रहती है बट पूछी गई है। And this is kind of एक, एक टॉपिक के रूप में एनसीईआरटी में प्रेजेंट है जो कि डायरेक्टली पूछा जाता है। मतलब आप समझो एक टॉपिक के रूप में दिया गया और उससे क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली नहीं आए हैं तो थोड़ा रिस्क मान सकते हैं। फ्रिक्वेंटली आने वाले और फ्रिक्वेंटली नहीं आने वाले, आप तो बोलेंगे कि यही दोनों तो टॉपिक होते हैं, एक तो फ्रिक्वेंटली आते हैं, फ्रिक्वेंटली नहीं आते। <laughs> सही बात भी है। देखो फ्रिक्वेंटली जो आते रहते हैं क्वेश्चन, रिपीटेशन जिनका ज़्यादा होता है उससे हम उनके हम पी वाई क्यूज वगैरह बना बना करके रिपीटेशन कर करके हम ज़्यादा फेमिलियर हो जाते हैं। जिनके कम आते हैं वो रिस्की तो हैं, लेकिन ये सब रिस्की नहीं है मेरे नज़र में। कम आते हैं बट स्कोरिंग है, तो आप ऐसे समझो कि कुछ ऐसे हैं जो कि कम आते हैं बट स्कोरिंग नहीं है, उनको कवर अप कर पाना आसान नहीं है, रिपीटेशन आसान नहीं है, बोरिंग है या कनेक्शन उनके आसान नहीं बनते हैं। ये ऐसे हैं जो कि समझ में भी आ जाते हैं, ध्यान में भी रह जाते हैं। अब देखो ना, इसमें ये पॉइंट पूछा है कि टू कंट्रोल चेन लेंथ क्या करना चाहिए, तो आपने अगर दोनों साइड से OH रखा तो दोनों साइड से कंडेंसेशन होगा, बट इस स्पीशीज के साथ मैंने एक नया स्पीशीज मिक्स किया जिसमें अगर मैं इस Cl को हटाऊं तो यहां पर एक ही OH आएगा, दूसरे साइड OH नहीं आ सकता। तो इस स्पीशीज के प्रेजेंस में इस स्पीशीज का जो कंडेंसेशन है वो इस साइड ब्लॉक हो जाएगा, तो इस साइड चेन लेंथ नहीं बढ़ेगी, सिर्फ इस साइड बढ़ेगी। तो अगर चेन लेंथ कंट्रोल करना है तो हम इस R three S I C L वाले साइलेन को डिसॉल्व करते हैं, मिक्स करते हैं, तो एक साइड से चेन ब्लॉक हो जाती है, सिर्फ दूसरे साइड से ही पॉलीमराइजेशन हो सकता है। कितना आसान। तो ये पूछा जाता है कि बताओ कि कौन से स्पेशीज जो हैं वो आ, कौन कौन से कौन से स्पेशीज को हम मिक्स करेंगे सो that के चेन लेंथ को कंट्रोल कर सके, तो that is R three S I C L, direct answer. अब लास्ट में ये जो सेक्शन है यार, ये कोई जेईई मेन वाला सेक्शन नहीं है, ये एडवांस वाला सेक्शन है, बट मैंने रख इसलिए दिया क्योंकि एक बार तो आप देख लो जिंदगी में, और क्योंकि ये नोट्स आपके जेईई मेन एडवांस सबके लिए है, तो इसको देख लो कि कैसे कैसे यहाँ पर करना क्या होता है। एक तो तुम्हें ध्यान रखना होता है नाम का, दूसरा तुम्हें ध्यान रखना होता है कि कैसे कैसे शेयरिंग हुई है एटम्स की। तो पहले तुम्हें यह समझना चाहिए कि ये जो ड्राइंग बनाई है वो ड्राइंग बनाई कैसे, दिख कैसे रहा है ये ड्राइंग। तो इस ड्राइंग को ऐसे समझना कि आप जब कभी भी सिलिकेट की बातचीत करते हैं ना, तो बेसिकली हम डिस्कशन अभी पीछे आपने SiO2 देखा था ना, तो वो तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड था, लेकिन अगर सिलिकेट की बातचीत करेंगे तो सिलिकेट की बातचीत करने का मतलब कि सिलिकॉन के साथ चार ओ माइनस जुड़े होंगे, और अब यही चार ऑक्सीजन जो है वो अपने ही जैसे स्पेशीज के साथ डाइमराइजेशन, टाइप ट्राइमराइजेशन और पॉलीमराइजेशन में जाने वाले हैं। तो अगर मैंने SiO4 के दो यूनिट्स को कंडेंस करवाया, पहले तो ये प्रेजेंटेशन समझना, जब ऐसे ब्लैक डॉट डालते हैं आपको व्हाइट सर्किल भी दिखाई दे रहा है और ब्लैक डॉट भी दिखाई दे रहा है। जहां पर ब्लैक डॉट है इस तरह से सर्किल करके ब्लैक डॉट डालते हैं ना, उसका मतलब होता है कि ये जो सर्किल है वो तो ऑक्सीजन को रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन बीच में जो डॉट है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सिलिकॉन को। सिलिकॉन के ऊपर एक ऑक्सीजन जुड़ा है, वो ये सर्किल रिप्रेजेंट कर रहा है, बाजू में भी एक ऑक्सीजन जुड़ा है, फिर इधर भी एक ऑक्सीजन जुड़ा है और इधर भी एक ऑक्सीजन जुड़ा है, तो एक दो तीन चार ऑक्सीजन जुड़े हैं। बीच में जो डॉट है वो सिलिकॉन है, उसके साथ कितने ऑक्सीजन जुड़े हैं, चार, टेट्राहेड्रली। तो अगर आप ऊपर से देख रहे हैं तो ये सिलिकॉन और ये ऑक्सीजन ना मर्ज करते हुए, ऊपर से मर्ज करते हुए दिखाई देंगे, दैट इज वाई के प्रेजेंटेशन ऐसा है। तो ये जो यूनिट है अपने आप में SiO4 वाला है, ये यूनिट अपने आप में SiO4 वाला, लेकिन दोनों कंडेंस होकर के अब Si2, दो सिलिकॉन है ना, Si2 और कितने ऑक्सीजन है, सात, एक दो तीन चार पांच छह सात, Si2O7। और Si2O7 जो आपको दिखाई दे रहा है, ये Si2O7 वाला फॉर्मूला अगर आ गया तो दैट मीन्स कि ये पायरोसिलिकेट, दो सिलिकॉन वाला, एक ऑक्सीजन हटा दिया, वो एक ऑक्सीजन जो है वो बीच में दोनों के लिए कॉमन हो गया। तो बेसिकली एक ऑक्सीजन की शेयरिंग हो रही है दो SiO4 unit के अंदर। जो चेन सिलिकेट है उसमें इसी तरह का जो शेयरिंग है वो रिपीट हो रहा होता है। अगर आप देखें तो रिपीटेशन को यहां लिख दिया गया है, one oxygen atom is shared, सही है, एक ऑक्सीजन एटम दो यूनिट्स में शेयर्ड है। जब दो ऑक्सीजन एटम शेयर होता है तो चेन सिलिकेट बनता है। इसी शेयरिंग का ध्यान रखना है बस। वैसे तो जेईई एडवांस के लेवल पर यह चीज पुराने जमाने में काफी डेप्थ में पूछी जाती थी, अब आजकल बंद हो गया है। सो दैट इज वाई इसकी इंपॉर्टेंस खत्म सी हो गई है। जो शीट सिलिकेट है इसमें तीन ऑक्सीजन एटम शेयर्ड होते हैं, और अगर चारों के चारों शेयर्ड हो गए तो वो पूरा थ्री डी स्ट्रक्चर बनकर के तैयार हो जाता है, थ्री डी सिलिकेट तैयार होता है, मतलब कि पूरे थ्री डायमेंशन में। जब तक आप तीन एटम की शेयरिंग की बात कर रहे हैं तो प्लेनर स्ट्रक्चर वैलिड है होगा, लेकिन चारों अगर शेयर्ड होगा तो आपने टेट्राहेड्रली आपने शेयरिंग कर दी तो पूरे थ्री डी स्पेस में सिलिकेट बनके तैयार होगा।
That silicate will be three D silicate. Examples वगैरह पे नहीं जा रहे हैं क्योंकि एनसीईआरटी का टॉपिक है नहीं, और आज के टाइम पर तो आपको पता है, जैसे मैंने दो बातें बोली कि एनसीईआरटी अलाइंड हो चुका है, जेईई एडवांस भी, और सिलिकेट्स वगैरह कब से बंद हो चुके हैं। तो कुछ भी पूछेंगे तो सिर्फ और सिर्फ शेयरिंग ही पूछेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं पूछेंगे। बाकी तो ये एडवांस के लेक्चर अपने हैं ही हैं, वहाँ पर और डेप्थ में भी चीज़ें एडअप करेंगे ही। तो थ्री डी जो एल्यूमिनोसिलिकेट है उनके एग्जाम्पल्स में कुछ चीज़ें ऐड की हैं, स्पेशली जो आपके पूरे सिलेबस में जियोलाइट्स हैं जो हार्ड वाटर के टॉपिक में आते हैं, सरफेस केमिस्ट्री में आते हैं, उनको उठा करके यहाँ पर लिख दिया है सो that कि आपको ध्यान रहे कि three D silicate, three D aluminosilicate जो होते हैं वो जियोलाइट्स होते हैं। वैकेंट स्पेसेस होते हैं पीछे, ये आप देख रहे हैं ना वैकेंट स्पेसेस जो है, इन वैकेंट स्पेसेस में हम कटायंस को C A plus two, M G plus two वगैरह को ट्रैप कर सकते हैं। तो जियोलाइट्स हार्ड वाटर को क्यों सॉफ्ट वाटर में चेंज कर सकते हैं? क्योंकि वो बीच में जो बड़े स्पेसेस है उसमें कटायंस को ट्रैप कर सकते हैं, हार्ड वाटर को सॉफ्टवेयर में, सॉफ्ट वाटर में चेंज कर सकते हैं। और कैटलिस्ट के रूप में भी यूज किया जाता है पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में, क्योंकि यही जो पार्ट्स हैं यहाँ पर एड्जॉर्प्शन हो सकता है और अल्कोहल्स को हम गैसोलीन में, पेट्रोल्स वगैरह में कन्वर्ट कर सकते हैं। स्पेशली जो थ्री डी सिलिकेट में जेड एस एम फाइव होता है वो ये काम कर सकता है, आइसोमराइजेशन भी कर सकता है जेड एस एम फाइव। लास्ट में एक दो क्वेश्चन है सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चन जो कि ऑलरेडी आ चुका है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो मैंने ऐसे ही एक अच्छा सा क्वेश्चन रख दिया है। पूछा गया preparation of organosilicates from S I C L four involves substitution in the first step. S I C L four plus X R M G C L, इससे प्रोडक्ट बनाया गया, value of X to obtain chain terminating and chain multiplication. Chain multiplication मतलब चेन बढ़ रही होगी, चेन टर्मिनेटिंग मतलब कि चेन रुक जाएगी। आप सॉल्व कीजिए, मैं थोड़ा सा स्क्रीन को ओके करने के लिए देखता हूं कि मिथुन भैया अपने हैं या नहीं। रवि सर है नहीं, कॉल कर लिया जाए, अगर आते हैं तो ठीक है, नहीं तो यहीं पर हमें बाबाई टाटा करना पड़ेगा। समझ रहे हैं मिथुन भाई आप है या नहीं है?
जब तक भी तुम सर फ़ोन उठाते हैं तब तक हम डिस्कशन कर लेते हैं। अगर स्क्रीन ठीक हो गई तो ठीक है, क्योंकि ना ठीक हो नहीं रही है, मैं कलर भी चेंज नहीं कर पा रहा हूँ उतनी देर से, पता है तुम्हें, बट क्लोज करके तुम्हें पीडीएफ भी देनी है ना, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए कोई नहीं, लगता है कि चले गए हैं तो कोई नहीं, आइए चेक करते हैं, डिस्कस करते हैं। देखिए तो आपने वैल्यू निकाली, अगर आपने सॉल्व किया तो आपने सही सॉल्व किया। थ्री एंड टू, कैसे थ्री एंड टू भाई? देखो यही स्ट्रक्चर आप बनाते हो, R two S I O two, chain terminating के लिए R three S I C L use करने वाले हो, तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या दिया गया था, uh, आपने चाहिए होता है R three S I C L, right. तो आर थ्री के लिए आपको यहाँ पर एक्स की वैल्यू थ्री पुट करनी है, ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं था। जैसे ही R three S I C L वाला दिमाग में आया नहीं कि वही ऑप्शन आ जाएगा, ज़्यादा कुछ करना ही नहीं आपको। तो यहाँ पर दी एंड करते हैं, क्योंकि आपको फिर पीडीएफ भेजनी है, थोड़ी सी इस पर भी एफर्ट डालने पड़ेंगे मुझको। और बाकी आपको पता है Vedantu JEE वाले अपने टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़े रहना, पीडीएफ वहाँ पर भी आती है और आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाता है। बाकी I hope that कि आप p block का ये बी स्टार में जितने भी नए स्टूडेंट हैं उनकी हेल्प कर देना और बता देना कि this session for class eleventh is just awesome. Zero से लेकर के एंड तक बस एक बार देख जाओ। क्लास इलेवेंथ p block में कोई इशू नहीं आएगा। हाँ, इसके बाद फिर सॉल्विंग वगैरह कर लेना, बट ये तुम्हारा जो बेस है यहाँ से तैयार हो जाता है, सोचने समझने की शक्ति आ जाती है, तो इसी से पॉजिटिविटी आ जाएगी, कोई डर नहीं रहेगा। ये ढाई घंटे के सेशन को तुम वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख लेना, तो वो सवा घंटे में ही हो जाएगा, सवा घंटे में हो जाएगा, डेढ़ घंटे में हो जाएगा। बट हाँ, नो डाउट के साथ में चीज़ें पेन पेपर लेकर के बैठना, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो I hope that, uh, आप इस लेक्चर का भरपूर फ़ायदा उठाएंगे और आप आग लगाएंगे। अपनी तरफ से बाय बाय, टेक केयर करते हैं। एंड सॉरी, स्क्रीन जो है वो खफा है, थोड़ी हीटेड हो जाती है, सुबह से क्लासेस हो रही होती है ना, हीटेड हो जाती है, तो बस कहानी जो इनकी लग जाती है, है ना। बाय, टेक केयर, ढेर सारा प्यार और ढेर सारी दुआएं। दिस इज योर दोस्त signing off for today, take care, bye. Share कर देना एंड लिख देना कमेंट्स में, सो that के नए लोग जो है वो आपके ही कमेंट्स है ना, वो अपने आप को गाइड कर पाते हैं, ठीक है। तो please help others, take care, bye. Riya, Himanshu, Shripad, ढेर सारा।